हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं CA Final SFM में डेरिवेटिव चैप्टर का रिवीजन। ये जो रिवीजन होगा ये न्यू कोर्स और ओल्ड कोर्स दोनों स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है। न्यू कोर्स में डेरिवेटिव नाम से ही आपको चैप्टर मिल जाएगा, उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से अपन रिवीजन कर रहे हैं। ओल्ड कोर्स में यही चैप्टर इंडियन कैपिटल मार्केट के नाम से है। ओल्ड कोर्स में क्या है, उस चैप्टर के अंदर जो हम आज रिवाइज करने वाले हैं वो सारे कंसेप्ट तो हैं ही, इसके अलावा इंटरेस्ट रिलेटेड जितने भी डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, जैसे कि इंटरेस्ट रेट ऑप्शंस हुए आपके, स्वैप हुआ, interest rate future, F R A, ये सभी इंडियन कैपिटल मार्केट चैप्टर के अंदर है, जो कि न्यू कोर्स में एक सेपरेट चैप्टर बना दिया गया है इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। उस चैप्टर को जब रिवाइज करेंगे तो वो कंसेप्ट भी आपके रिवाइज हो जाएंगे। तो चलिए इस चैप्टर का रिवीजन स्टार्ट करते हैं। इस रिवीजन में अपन जितने भी कंसेप्ट फार्मूलाज हैं इस चैप्टर के सारे रिवाइज करने वाले हैं। तो सबसे पहले अपन समझते हैं कि डेरिवेटिव का मतलब क्या है। देखो, डेरिवेटिव एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक एग्रीमेंट होता है जिसमें दो पार्टीज इन्वॉल्व होती है, एक बायर होता है, एक सेलर, सेलर होता है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे रिलायंस का शेयर खरीदना है, लेकिन आज नहीं, तीन महीने बाद। तो मैं एक पार्टी के पास जाता हूँ और उसे बोलता हूँ कि तीन महीने बाद मुझे रिलायंस का शेयर आपसे खरीदना है, आप मुझे प्राइस बता दो, किस प्राइस पे आप मुझे दोगे। सामने वाले ने बोला ठीक है, तुम हज़ार रुपये में तीन महीने बाद मुझसे रिलायंस का शेयर खरीद लेना। तो मैंने सामने वाले के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया, किस चीज़ का, रिलायंस का शेयर मैं आपसे खरीदूंगा तीन महीने बाद हज़ार रुपये में। तो ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या क्या फीचर्स है, दो पार्टीज इन्वॉल्व है, एक बायर है और एक सेलर है। वो बेचेगा, मैं खरीदूंगा। क्या एक अंडरलाइंग असेट, अंडरलाइंग असेट मतलब जिस चीज़ के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया गया, किस चीज़ के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया गया है यहाँ पे, रिलायंस के शेयर के लिए, जो कि खरीदी या बेची जाएगी। तो मैं खरीदूंगा रिलायंस का शेयर, सामने वाला बेचेगा। एक फ्यूचर सर्टेन डेट पर, फ्यूचर सर्टेन डेट कैसे है, थ्री मंथ्स बाद। मैंने बोला आज से लेकर एग्जैक्टली जो भी तीन मंथ्स की डेट आएगी उस दिन मैं आपसे खरीद लूंगा। और एक सर्टेन फ्यूचर प्राइस पर, फ्यूचर प्राइस हमने आज ही डिसाइड कर ली हज़ार रुपये में। तो ये एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। यानी डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ एक कागज का टुकड़ा होता है, इसके अलावा ये कुछ भी नहीं है। एक कागज पे कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है, वही आपका डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। यहाँ पर अब अंडरलाइंग असेट क्या है, अंडरलाइंग असेट कुछ भी हो सकती है, जिस भी असेट के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया गया हो, जिसे भी खरीदने या बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया गया हो, वही अंडरलाइंग असेट है। ये क्या क्या हो सकती हैं, जनरली ये सिक्योरिटीज होती हैं, शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स, कमोडिटीज भी हो सकती हैं जैसे वीट, बाजरा, राइस। इसके बाद फॉरेन करेंसी, फॉरेक्स चैप्टर में आप समझते हो फॉरेन करेंसी के डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स अपन वहाँ पे करते हैं। Then stock index, market index जो होता है, निफ्टी, सेंसेक्स, ये भी हो सकते हैं। और इंटरेस्ट रेट भी हो सकती है अंडरलाइंग असेट। इंटरेस्ट रेट के भी डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जो कि हम interest rate risk management chapter में देखेंगे। इसके बाद डेरिवेटिव जो कॉन्ट्रैक्ट होता है इसकी खुद से कोई वैल्यू नहीं होती है। जो कागज़ का टुकड़ा है, इस कागज़ के टुकड़े की कोई वैल्यू नहीं है, इस कागज़ के टुकड़े की खुद से कोई भी वैल्यू नहीं है, इसकी वैल्यू डिपेंड करती है इसकी अंडरलाइंग असेट पे। यानी ये रिलायंस का शेयर, मैंने आज रिलायंस के शेयर पे कॉन्ट्रैक्ट किया कि हज़ार रुपये में मैं तीन महीने बाद आपसे रिलायंस का शेयर खरीद लूँगा, ये मैंने सामने वाले से कॉन्ट्रैक्ट किया। अभी फॉर एग्जाम्पल एक महीने बाद रिलायंस के शेयर की प्राइस मार्केट में ग्यारह सौ हो जाती है, सिंपल सी बात है। यानी अब मैं अगर ये अज्यूम करूं कि तीन महीने बाद जब ये मैच्योर होगा उस दिन भी अगर रिलायंस के शेयर की प्राइस ग्यारह सौ रहती है तो मुझे तो फायदा होगा ना, क्योंकि मैं हज़ार रुपये में खरीद लूँगा, क्योंकि मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, सामने वाले को मुझे बेचना पड़ेगा, और मैं मार्केट में जाके ग्यारह सौ रुपये में रिलायंस का शेयर बेच दूंगा, सौ रुपये का मैं फ़ायदा कमा लूँगा।
ऐसे ही अगर इसकी प्राइस बारह सौ रुपये हो जाती है तो सिंपल सी बात है, मैं बारह सौ में मार्केट में बेचूंगा और हज़ार रुपये में यहाँ से खरीदूंगा, दो सौ रुपये का मुझे प्रॉफिट होगा। तो जैसे जैसे असेट की प्राइस यहाँ पे बढ़ रही है, जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया उसके नेचर, उस नेचर के अकॉर्डिंग मैंने बाय करने का कॉन्ट्रैक्ट किया ना, जैसे जैसे प्राइस बढ़ रही है मेरे को फ़ायदा ज़्यादा होता जा रहा है। तो इस केस में इस डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू क्या है, बढ़ती जा रही है। मतलब अब मान लो मेरा एक फ्रेंड है, उसने मुझे बोला कि यार तूने तो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तेरे को तो समझदार है, तेरे को तो ये सब चीज़ों की नॉलेज है, मुझे कोई नॉलेज नहीं है, तू तो और भी कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा, तू मुझे दे दे, बेच दे तेरा कॉन्ट्रैक्ट। तो एक महीने बाद जब इसकी प्राइस ग्यारह सौ हुई ना, वो मेरे पास आया, मैंने बोला देख हज़ार रुपये की चीज़ मैं, हाँ ग्यारह सौ रुपये की चीज़ मैं हज़ार रुपये में खरीद सकता हूँ, मार्केट में ग्यारह सौ में बेच दूंगा, सौ रुपये का मुझे फ़ायदा होगा। तो अब एक काम कर, तू मेरा दोस्त रह गया, तू मुझे सत्तर रुपये दे दे, तू मुझे इस कॉन्ट्रैक्ट के सत्तर रुपये दे दे, फिर भी तेरे को तीस रुपये का तो फ़ायदा ही है, क्योंकि तू हज़ार में खरीद सकेगा और ग्यारह सौ में बेच सकेगा, सौ रुपये का तुझे फ़ायदा होगा, सत्तर तूने मुझे दिए, तीस रुपये तेरे बच गए। वो बोला नहीं यार महंगा है, कोई बात नहीं। मैंने बोला कोई बात नहीं, लेकिन एक महीने बाद जब इस कॉन्ट्रैक्ट, जब मार्केट में रिलायंस के शेयर की बारह सौ रुपये प्राइस हो गई, तो वो मेरे पास वापस आया। उसने मुझे बोला यार ये इसकी तो प्राइस बढ़ती जा रही है, तेरे तो फ़ायदा होता जा रहा है, एक काम कर यार तू बेच ही दे, एक काम कर तू सत्तर रुपये मांग रहा था, सत्तर रुपये ले और ये मुझे दे दे। मैंने बोला नहीं अब सत्तर में नहीं बेचूंगा। अब क्या है, इस कॉन्ट्रैक्ट से मैं हज़ार रुपये में खरीद सकता हूँ, मार्केट में प्राइस कितनी है बारह सौ, मैं बारह हज़ार में खरीद के बारह सौ में बेच के दो सौ का प्रॉफिट कमा सकता हूँ। अब तुझे एक सौ सत्तर रुपये देने पड़ेंगे। समझ में आया? तो इसकी प्राइस कैसे बढ़ती जा रही है, अंडरलाइंग असेट के बेसिस पर इसकी प्राइस डिपेंड करती है अंडरलाइंग असेट। अब इसी जगह मान लो पंद्रह दिन बाद रिलायंस के शेयर की मार्केट में प्राइस हो जाती है नौ सौ रुपये, वो दोस्त आएगा क्या, वो घर से फ़ोन करेगा, मुझे सांत्वना देगा, यार कोई नहीं, होता रहता है स्टॉक मार्केट में, एक दिन तू भी तरक्की कर लेगा, ठीक है। वो आएगा नहीं खरीदने, क्यों? क्योंकि अब मैं हज़ार रुपये में खरीदूंगा और मार्केट में नौ सौ में बेचूंगा, सौ रुपये के नुकसान में हूँ, यानी इस कागज़ के कॉन्ट्रैक्ट की कोई भी वैल्यू नहीं है, बेकार है अभी। तो इसकी वैल्यू पूरी की पूरी अंडरलाइंग असेट पे डिपेंड करती है। अब देखो इसके बाद डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स के किस किस तरीके के होते हैं। फॉरवर्ड, फ्यूचर, ऑप्शन, मेजरली ये तीन तरीके के आपके डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं। फॉरवर्ड, फ्यूचर, ऑप्शन, फिर स्वैप, कैप, फ्लोर, कॉलर, ये सब भी है, ठीक है। स्वैप, कैप, फ्लोर, कॉलर, ये सब क्या है, ये हम interest rate risk management chapter में देखेंगे। अभी देखो फॉरवर्ड, फ्यूचर और ऑप्शन, तीन तरीके के मेजरली अपने डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, दो पार्टीज होती हैं, जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया था। ओवर द काउंटर, दो लोग बैठे हैं, एक इधर बैठे हैं, एक इधर, और दोनों ने आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। मैंने बोला मैं आपसे खरीदूंगा हज़ार रुपये में तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर, तो सामने वाले को मुझे बेचना पड़ेगा। ये है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या है, सेम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जैसा ही होता है, पर यहाँ पर जो दो लोग होते हैं वो किसी एक इंटरमीडिएरी के पास चले जाते हैं। इंटरमीडिएरी कौन हो जाता है, स्टॉक एक्सचेंज। यानी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होता है, forward contract over the counter होता है। स्टॉक एक्सचेंज रेगुलेट करता है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है। और ऑप्शन क्या होता है, ऑप्शन में चॉइस मिल जाती है। जैसे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट मैंने किया रिलायंस का शेयर हज़ार रुपए में तीन महीने बाद खरीदने का, तो तीन महीने बाद मार्केट में चाहे कुछ भी प्राइस हो, रिलायंस का शेयर सौ रुपये में मिल रहा हो, फिर भी मुझे हज़ार में खरीदना पड़ेगा। मतलब दोनों पार्टीज के पास ऑब्लिगेशन होती है, एक के पास खरीदने की, एक के पास बेचने की, और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में भी। लेकिन ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, एक पार्टी के पास चॉइस होती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने सोचा यार रिलायंस का शेयर खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूँ तीन महीने बाद हज़ार रुपये में, ठीक है।
मैंने कॉन्ट्रैक्ट करने की सोची, लेकिन अब मैं फॉरवर्ड या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना चाहता। मुझे लग रहा है यार प्राइस तो बढ़ेगी, लेकिन अगर गलती से प्राइस गिर गई तो भी फिर मुझे हज़ार में खरीदना पड़ेगा, उस केस में नुकसान हो जाएगा। तो मैंने बोला सामने वाले को, यार आप एक काम करो ना, तीन महीने बाद मैं चाहूँ तो आपसे हज़ार रुपये में रिलायंस का शेयर खरीद सकता हूँ, अगर मेरी इच्छा है तो, अदरवाइज मैं नहीं खरीदूंगा। मतलब मेरा मन हुआ तो खरीदूंगा, मेरा मन नहीं हुआ तो मैं नहीं खरीदूंगा। यानी तीन महीने बाद अगर रिलायंस के शेयर की प्राइस मार्केट में ग्यारह सौ रुपये हो गई तो, तो मैं खरीद लूँगा, और नौ सौ रुपये हो गई तो मैं खरीदूंगा नहीं। मैं ऐसा कॉन्ट्रैक्ट चाहता हूँ। तो इसके लिए भी एक कॉन्ट्रैक्ट प्रोवाइड करवाया जाता है जो कि होता है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। ये भी स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू रेगुलेट होता है। तो ये सब होते हैं ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। डिटेल में अपन फुल लेक्चर्स में देखते हैं, यहाँ पर अभी अपन फास्ट रिवीजन कर रहे हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स का सेटलमेंट कैसे हो सकता है, दो तरीके होते हैं सेटलमेंट के। जैसे मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का एग्जांपल लूँ जो अपन ने लिया था, मैंने बोला तीन महीने बाद मैं रिलायंस का शेयर आपसे हज़ार रुपये में खरीद लूँगा। तीन महीने बाद की यार डेट आ गई, तीन महीने बाद की यार डेट आ गई, मार्केट में रिलायंस के शेयर की बारह सौ रुपये प्राइस हो गई। मैं गया सामने वाले के पास हंसता हुआ, बोला ला भाई हज़ार रुपये ले और शेयर दे मुझे। सामने वाला रोता हुआ मुझे शेयर दे रहा, उसे देना पड़ेगा, ठीक है। फॉरवर्ड और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में मैंडेटरी होता है दोनों पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट एक्सरसाइज करना। तो मैं हज़ार रुपये में खरीदूंगा, मार्केट में ट्वेल्व हंड्रेड प्राइस होगी तो ट्वेल्व हंड्रेड में बेच दूंगा, दो सौ रुपये का मैंने प्रॉफिट कमा लिया। ये हो जाता है फिजिकल डिलीवरी, मतलब जो हमने कॉन्ट्रैक्ट किया था उसको फिजिकली मैच्योर हमने करवा लिया। मेरे को खरीदना था मैंने खरीद लिया, उसको बेचना था उसने बेच दिया। लेकिन दूसरा तरीका होता है नेट कैश सेटलमेंट। ये तरीका क्या बोलता है, अब देखो मुझे क्या हुआ, मार्केट में बारह सौ रुपये प्राइस हो गई, मैंने सामने वाले से हज़ार रुपये में खरीदा क्योंकि मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ था और उसने मुझे हज़ार में बेचा। मैंने हज़ार में खरीद के मार्केट में बारह सौ में बेचा, दो सौ रुपये का प्रॉफिट कमा लिया। सामने वाले को नहीं क्या करना पड़ा, सामने वाले को क्या हुआ सोचो, उसको दो सौ रुपये का लॉस हुआ। कैसे? उसको, उस पर्सन को मुझे हज़ार रुपये में बेचना पड़ा, उसको मुझे हज़ार रुपये में बेचना पड़ा, तो उसने खरीदा भी होगा, खरीदा कहाँ से होगा, मार्केट से। मार्केट में प्राइस क्या है बारह सौ, तो उसने बारह सौ में खरीदा और मुझे हज़ार में बेचा, तो उसको बेचारे को दो सौ का लॉस हो गया। तो उसे दो सौ का लॉस हुआ और मुझे दो सौ का प्रॉफिट हुआ। सिंपल सी बात है, डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में एक को फ़ायदा होता है, एक को नुकसान होता है, जिसको जितना फ़ायदा हो रहा है उसका उल्टा सामने वाले को नुकसान होता है। तो मैंने उसको बोला यार देख इतना प्रोसेस करे करेंगे, तू मार्केट से खरीदेगा फिर मुझे बेचेगा और मैं तेरे से खरीदने के बाद मार्केट में बेचूंगा, बात तो वही है, एक काम कर, मुझे दो सौ का प्रॉफिट हो रहा है, तुझे दो सौ का लॉस हो रहा है, तो अपनी जेब से दो सौ रुपये निकाल के डायरेक्टली मुझे दे दे। ये होता है नेट कैश सेटलमेंट। हमने कोई जो अंडरलाइंग असेट है उसको खरीदा बेचा नहीं, बस नेट कैश में सेटलमेंट कर लिया, और मेजरली नेट कैश में ही सेटलमेंट होता है। डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में लोग सिर्फ सट्टा लगाने के लिए जाते हैं। सट्टा लगाने में ये काम में आता है। सट्टा कैसे लगाया जाता है, सिंपल सी बात है, बस अब इसी को सट्टा लगाने से समझ लो, आपका इसका प्रैक्टिकल पार्ट भी समझ में आने लगेगा। जैसे कि अब मुझे लग रहा है रिलायंस का शेयर की प्राइस आज मार्केट में हज़ार रुपये और मुझे लग रहा है तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर की प्राइस बढ़ेगी, और मेरे सामने मेरा दोस्त बैठा हुआ है, उसको लग रहा है कि तीन महीने बाद रिलायंस के शेयर की प्राइस गिरेगी, मुझे लग रहा है प्राइस बढ़ेगी, उसे लग रहा है प्राइस गिरेगी। तो मैंने बोला कि चल एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होते हैं, अगर प्राइस बढ़ी तो मैं जीता, प्राइस गिरी तो तू जीता। अब हज़ार रुपये की हमने बेस प्राइस रख ली, ठीक है, हज़ार रुपये का बेस प्राइस रख ली। अब मान लो तीन महीने बाद प्राइस दो सौ हो जाती है, तो बताओ क्या हुआ, मुझे दो सौ का फ़ायदा हुआ, उसे दो सौ का नुकसान हुआ। सिंपल सी बात है, क्योंकि उसने गिरने पे लगाया था और मैंने बढ़ने पे लगाया था, तो वही चीज़ है ना। यहाँ पे अब हज़ार रुपये की बेस प्राइस क्या है, मैंने उसे बोला कि हज़ार रुपये में मैं तुझसे रिलायंस का शेयर खरीद लूँगा तीन महीने बाद। समझ में आया? तो ये सट्टा लगाने में काम में आते हैं, मेजरली इनसे सट्टा ही लगाया जाता है अगर अपन नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो। इसके बाद डेरिवेटिव एग्रीमेंट्स में कौन लोग एंटर होते हैं? जैसे आपको अगर बिल्डिंग, कोई भी बिल्डिंग रेंट पर चाहिए होती है तो आप लीज एग्रीमेंट में, रेंट एग्रीमेंट में एंटर होते हो। आपको इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन चाहिए होता है, आप इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के पास जाते हो और वहाँ इलेक्ट्रिसिटी के एग्रीमेंट में एंटर होते हो उनके साथ। तो डेरिवेटिव जो एग्रीमेंट होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसमें कौन लोग जाते हैं एंटर होने के लिए? हम जैसे नॉर्मल लोग जाते हैं, कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट होती है, तो तीन लोग जाते हैं जनरली, उनको कैटेगरीज में बांट दिया गया। हम जैसे ही लोग हो सकते हैं लेकिन उनकी कैटेगरीज बना दी गई। एक हेजर्स, स्पेकुलेटर्स और आर्बिट्रेजर्स, ये तीन लोग। क्या होता है इनमें फ़र्क? हेजर्स वो लोग होते हैं जिनके पास एग्जिस्टिंग कोई रिस्क होती है और उसको वो सेट ऑफ करने के लिए डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में जाते हैं। उनको डर लगता है कि यार मुझे नुकसान ना हो जाए, एग्जिस्टिंग उनके पास रिस्क का कंपोनेंट होता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अमेरिका से कोई चीज़ इंपोर्ट करी जिसका मुझे तीन महीने बाद दस हज़ार डॉलर का पेमेंट करना है, तीन महीने बाद पेमेंट करना है। अब आज के दिन डॉलर की रेट है one dollar equal rupees seventy, मुझे डर लग रहा है कि यार तीन महीने बाद पेमेंट करना है, कहीं डॉलर की रेट बढ़ ना जाए। अगर रेट बढ़ गई, आज के दिन अगर पेमेंट करूंगा तो टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय सेवेंटी इतना पेमेंट होगा, ठीक है। और अगर तीन महीने बाद रेट मान लो कहीं एट्टी हो गई तो एट्टी मल्टीप्लाई बाई टेन थाउजेंड इतना पेमेंट होगा। तो मुझे डर लग रहा है, एग्जिस्टिंग मेरे पास रिस्क है ना आज के दिन, तो इस रिस्क को सेट ऑफ करने के लिए मैं डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होता हूँ, तो मैं हूँ हेजर। दूसरा बंदा होता है स्पेकुलेटर, इसके पास कोई रिस्क नहीं होती, ये बंदा सिर्फ मार्केट में कमाई करने के लिए जाता है। जो लोग डेली इंट्राडे ट्रेडिंग करते रहते हैं स्टॉक मार्केट में बैठे बैठे, वो सब स्पेकुलेटर्स होते हैं। इनको कुछ नॉलेज नहीं है, मतलब मार्केट की नॉलेज है, बाकी इनको कुछ मतलब नहीं है। इनको सिर्फ देखना है कि आज इसका शेयर ऊपर जाएगा, इसका नीचे जाएगा, बस उसमें पैसा लगाते रहते हैं। वही चीज़ डेरिवेटिव एग्रीमेंट में होती है। मैंने बोला ना डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट भी सट्टा लगाने के काम में आते हैं। तो स्पेकुलेटर्स लोग बस ये देखते हैं कि इसका फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लें, इसका बाय कर लें, इसका सेल कर लें, इन कोई कैलकुलेशन नहीं करते, ये डायरेक्टली अपने एस्टिमेशन के अकॉर्डिंग इनको जो एक्सपेक्टेशन लगती है, इनको लगता है रिलायंस के शेयर की प्राइस बढ़ेगी तो एक काम करते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बाय कर लेते हैं। इनको लगता है कि इसकी प्राइस गिरेगी रिलायंस के शेयर की, तो रिलायंस का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हम सेल कर देते हैं। इसके बाद तीसरे लोग होते हैं आर्बिट्रेजर्स। ये होते तो स्पेकुलेटर ही हैं एक तरीके से, लेकिन ये स्पेकुलेटर से थोड़ा आगे सोचते हैं, ये कुछ कैलकुलेशंस करते हैं और कैलकुलेशन करने के बाद डिसीजन लेते हैं। स्पेकुलेटर अपने एस्टिमेशन एक्सपेक्टेशन के बेस पे ले लेता है डायरेक्टली, और आर्बिट्रेजर्स पहले कुछ कैलकुलेशन करते हैं और उसके बाद डिसीजन लेते हैं। ये आसपास की सारी इन्फॉर्मेशन रखते हैं, इधर मार्केट में क्या चल रहा है, इधर ये क्या चल रहा है, दूसरे मार्केट में क्या चल रहा है, सारी इन्फॉर्मेशन रखने के बाद डिसीजन लेते हैं। और इसी वजह से आर्बिट्रेजर्स ज़्यादातर गेन वाली सिचुएशन में रहते हैं, इनको लॉस बहुत रेयर सिचुएशन में होता है। इसके बाद स्टॉक मार्केट में कुछ टर्मिनोलॉजीज यूज़ में ली जाती हैं जो मैंने यहाँ पे नोट करी है, एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करने में भी काम में आएंगे और प्रैक्टिकली तो ये चीज़ें आपको समझनी चाहिए।
देखो जो भी अपना ये रिवीजन चल रहा है इसमें मैं प्रैक्टिकल पार्ट जो है इस चैप्टर का, जो आप प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हो वो अपन ज़्यादा डिटेल में कवर नहीं कर रहे हैं, अदरवाइज बहुत लेंथी चैप्टर हो जाता है। पर यहाँ पे अपन इतना सब कवर कर लेंगे कि एग्जाम का एक भी क्वेश्चन आपसे कभी छूटेगा ही नहीं, इस चैप्टर का इजीली सब कवर हो जाएंगे। तो सबसे पहले देखो टर्मिनोलॉजी स्टॉक मार्केट में कुछ यूज़ में ली जाती है, वो क्या है। अगर मैं रिलायंस का शेयर परचेस करता हूँ, मैं कोई कंपनी के शेयर परचेस करता हूँ तो उसे बोला जाता है मैं इस कंपनी के शेयर में लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर रहा हूँ। कौन सी पोजीशन क्रिएट कर रहा हूँ? लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर रहा हूँ। तो मान लो मेरे जैसे बहुत सारे लोग मार्केट में रिलायंस के शेयर में लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर रहे हैं, इससे क्या होगा, मार्केट बुलिश सिचुएशन में चला जाएगा। और मार्केट जब बुलिश सिचुएशन में जाता है तो उसकी प्राइस इंक्रीज होने लग जाती है शेयर की। तो रिलायंस के शेयर की प्राइस इंक्रीज होने लगेगी और मार्केट बुलिश हो जाएगा। इसी के दूसरा अपोजिट होता है सेल। मैं रिलायंस के शेयर सेल करता हूँ, अगर मैं किसी कंपनी के शेयर सेल कर रहा हूँ तो इसका मतलब बोला जाएगा मैं उसमें शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर रहा हूँ। कौन सी पोजीशन क्रिएट कर रहा हूँ? शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर रहा हूँ। तो मेरे जैसे बहुत सारे लोग अगर रिलायंस के शेयर एकदम से शॉर्ट करने लगे, बेचने लगे, सेल करने लगे, तो क्या होगा, रिलायंस के शेयर शॉर्ट करने की वजह से मार्केट में बियरिश पोजीशन क्रिएट हो जाएगी और रिलायंस के शेयर की प्राइस गिरने लगेगी। रिलायंस के शेयर की प्राइस गिरने लगेगी, इसे हम बोलेंगे बियरिश सिचुएशन आ गई है मार्केट में। तो ये टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपको याद रखनी है। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्या काम किया है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको क्वेश्चन में वर्ड दिखे परचेज, तो आपको सिनोनिम मान के चलना है लॉन्ग पोजीशन का, ये सिनोनिम है बुलिश प्राइस इंक्रीज। मतलब आपको वर्ड दिखे मार्केट क्वेश्चन में लॉन्ग पोजीशन, तो इसका क्या मतलब है, परचेज। शॉर्ट पोजीशन वर्ड दिखे, इसका क्या मतलब है, सेल। तो इन सब वर्ड को आपस में एक सिनोनिम मानते हुए आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है, डेरिवेटिव के जितने भी क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद दूसरी चीज देखो, अपसाइड बैटिंग। मैंने क्या बोला, डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादातर क्या काम में आते हैं, बैटिंग करते हैं लोग, इसमें फिजिकल डिलीवरी कम लेते हैं, बैटिंग करने के लिए काम में लेते हैं। तो मेरे को लग रहा है कि रिलायंस के शेयर की प्राइस बढ़ेगी, यानी मैं स्टॉक मार्केट, स्टॉक एक्सचेंज के पास जाता हूँ और उसे बोलता हूँ कि रिलायंस के शेयर की प्राइस बढ़ेगी, ऊपर की साइड में सट्टा लगाओ, अपसाइड बैटिंग करनी है मुझे। और एक कोई दूसरा पर्सन है, वो गया स्टॉक एक्सचेंज के पास, उसको लग रहा है रिलायंस के शेयर की प्राइस तीन महीने बाद गिरेगी, उसने बोला डाउन साइड बैटिंग करनी है मुझे, डाउन साइड बैटिंग करवाओ, ठीक है। तो अपसाइड बैटिंग करनी है यानी मुझे लग रहा है प्राइस बढ़ेगी, तो प्राइस किसी चीज़ की बढ़ने वाली होती है तो आपको क्या करना चाहिए, आज हज़ार रुपये का रिलायंस का शेयर आपको लग रहा है कि तीन महीने बाद पंद्रह सौ का हो जाएगा, आप क्या करना चाहोगे, आज आप उसे खरीद के रखना चाहोगे हज़ार रुपये में और फिर पैसा कमाना चाहोगे। तो यानी अपसाइड बैटिंग अगर ये वर्ड दिखे इसका मतलब आप क्या कर रहे हो, परचेज या लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर रहे हो। और डाउन साइड बैटिंग अगर आपको करनी है तो यानी आप सेल या शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। इसके बाद प्रैक्टिकल पार्ट अब स्टार्ट होता है। अभी तक हमने इस चैप्टर का सारा थियोरेटिकल पॉइंट देखा जिसको समझना जरूरी था, जो मैंने समराइज वे में आपको समझाने की कोशिश करी है। अब देखो प्रैक्टिकल पार्ट। अब जो हमने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट देखे, सबसे पहले मैंने बोला इस चैप्टर में आप देखने वाले हो फ्यूचर, फॉरवर्ड और ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, जो हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट को एक बार साइड में रख दो, उसका टॉपिक अलग से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे फ्यूचर और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं, ऑलरेडी मैंने बताया। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट दो पार्टीज के बीच में आपस में हो जाता है ओवर द काउंटर, बीच में कोई इंटरमीडिएरी नहीं होता। लेकिन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में बीच में इंटरमीडिएरी आ जाता है स्टॉक एक्सचेंज।
तो बस सिर्फ इतना फ़र्क होता है, ज़्यादा इनमें फ़र्क नहीं होता है। बाकी थियरी लेक्चर्स में जब अपन देखते हैं तब ज़्यादा डिटेल में अपन इनके बीच का डिफरेंस देख लेते हैं। तो फॉरवर्ड और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में जितने भी प्रैक्टिकल कैलकुलेशंस होंगी ना वो सेम होंगी, इसलिए यहाँ पे देखो मैंने थियरिटिकल या फेयर वैल्यू निकालना किसकी बताया, फ्यूचर और फॉरवर्ड दोनों की मैंने सेम लिखी है। कैलकुलेशन ऑफ थियरिटिकल या फेयर वैल्यू ऑफ फ्यूचर और फॉरवर्ड सेम ही है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की आपसे क्वेश्चन में पूछे थियरिटिकल वैल्यू बताओ, यही मेथड लगेगा। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की पूछे तो यही मेथड लगेगा। फॉरवर्ड और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में जितनी भी कैलकुलेशन होंगी सब सेम होती हैं, बस ये आपको पता होना चाहिए। अब देखो थियरिटिकल या फेयर वैल्यू फ्यूचर और फॉरवर्ड का क्या मतलब है, इसका मतलब क्या है। मैं सामने वाले के पास गया, मैंने बोला आज के दिन सपोज रिलायंस का शेयर हज़ार रुपये का मार्केट में मिल रहा है, ठीक है। मैंने उसे बोला कि तीन महीने बाद भाई मुझे रिलायंस का शेयर खरीदना है, किस प्राइस में देगा? सामने वाला बताओ कितने में देगा मुझे, हज़ार रुपये में? नहीं, वो कुछ प्राइस बताएगा, तो वो प्राइस कितने में वो मुझे बेचेगा, किस प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट होगा, किस एक सर्टेन फ्यूचर प्राइस, क्या प्राइस होगी, वो किस प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट होगा, वही है थियरिटिकल या फेयर वैल्यू ऑफ फ्यूचर और फॉरवर्ड। थियरिटिकल या फेयर वैल्यू क्या है, किस प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट होगा। मैं बोल रहा हूँ कि तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर मुझे खरीदना है, आप प्राइस बताओ, वो प्राइस ही है थियरिटिकल या फेयर वैल्यू। तो क्या इस तरीके से कैलकुलेट करी जाती है? एक्चुअल में इस तरीके से कैलकुलेट नहीं करी जाती, ये सिर्फ थियरिटिकल है, बुक्स में है ये। एक्चुअल में कैसे होगा? एक्चुअल में स्टॉक एक्सचेंज एनएसई और बीएसई, ये जो दो स्टॉक एक्सचेंज हैं, इन पे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड होते हैं। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट तो दो पार्टी में आपस में हो जाते हैं। मैं और मेरा एक दोस्त बैठे थे, डिनर कर रहे थे, डिनर करते करते वक्त हमारे बीच में बहस हो गई कि रिलायंस का शेयर बढ़ेगा, मैंने बोला, उसने बोला गिरेगा, हमने बोला आ जाओ सट्टा खेल लेते हैं। ये हो गया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को माइंड से निकाल दो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट सोचो, क्योंकि जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है एक लीगल प्लेटफॉर्म पर होता है स्टॉक एक्सचेंज पे, उसकी बात करते हैं। तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू। तो अब सामने वाले को मैंने बोला कि भाई कितने में बेचेगा, तो वो जो प्राइस है वो निकालना ही थियरिटिकल या फेयर वैल्यू है, लेकिन ये बुक्स के अकॉर्डिंग वैल्यू है। एक्चुअल में कैसे होता है, एनएसई और बीएसई पर जैसे कंपनीज के शेयर्स ट्रेड होते हैं ना, सेम वैसे ही कंपनीज के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, कंपनीज के शेयर्स के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट भी ट्रेड होते हैं। शेयर्स ट्रेड होना अलग चीज़ है, रिलायंस का शेयर आप खरीदते हो बेचते हो वो अलग चीज़ है, रिलायंस के शेयर के ऊपर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट अलग चीज़ है। ये मान के चलो रिलायंस के शेयर का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एक सेपरेट आइटम है और रिलायंस का शेयर एक सेपरेट आइटम है, और वास्तव में होता भी ऐसा ही है। अगर आप एनएसई पर जाते हो बोलते हो रिलायंस का शेयर खरीदना है आपको मिलेगा, और आप बोलते हो रिलायंस के शेयर पर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट चाहिए तीन महीने वाला, वो अलग से मिलेगा। दोनों में फर्क समझ में आता है। रिलायंस का शेयर हज़ार रुपये दिया मिल गया, और रिलायंस के शेयर का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मैं बोलूँ तीन महीने बाद मुझे खरीदना है, तो वो एक अलग चीज़ है कि तीन महीने बाद आपको रिलायंस का शेयर मिलेगा जो भी आपने आज प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट किया होगा। मैं उसने बोला पंद्रह सौ पे कॉन्ट्रैक्ट कर लो, तो पंद्रह सौ में मैं तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर खरीद लूँ। तो दोनों में फ़र्क होता है। ऐसे ही ये एनएसई बीएसई पे ट्रेड होते हैं। जैसे शेयर की एनएसई बीएसई पर आप डेली देखते हो हर सेकंड प्राइस चेंज होती है, सेम ऐसे ही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स की जो कंपनीज के शेयर्स होते हैं इनके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स की भी प्राइस डेली बेसिस पर चेंज होती है एनएसई बीएसई, और उसी प्राइस पे कोटेड मार्केट जो प्राइस होती है स्टॉक एक्सचेंज पे उसी पे ट्रेडिंग होती है, बाय या सेल होते हैं। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट भी क्या होते हैं, बाय या सेल, परचेज या सेल, अभी हमने देखा भी था, मैंने भी आपको एग्जाम्पल से समझाया। तो परचेज या सेल होते हैं उसी प्राइस पर। तो सर इस प्राइस की क्या आवश्यकता है। ये हम क्यों पढ़ रहे हैं, थियोरेटिकल या फेयर वैल्यू निकालना हम क्यों सीख रहे हैं, फिर ये आपको डिसीजन लेने में काम में आएगी। आगे हम कुछ कैलकुलेशन देखेंगे, वहाँ ये काम में आएगी, ठीक है। डिसीजन लेने में ये काम में आती है, बाकी वो प्राइस जो मार्केट प्राइस है उसी पे परचेस सेल होती है। तो सर डिसीजन लेने में फिर भी क्या मतलब है, देखते हैं। जैसे अगर आपको याद हो सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर, हमने इक्विटी शेयर की प्राइस इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना सीखा था, वो क्या थी, वो क्या एक्चुअल मार्केट में, मान लो मैंने रिलायंस के शेयर की प्राइस निकाली इंट्रिंसिक वैल्यू, क्या इंट्रिंसिक वैल्यू आ रही है नौ सौ रुपये, हो सकता है मार्केट में ग्यारह सौ का मिल रहा हो, आठ सौ का मिल रहा हो, तो वो मार्केट वैल्यू को थोड़ा रिप्रेजेंट करती है, लेकिन वो हमारे डिसीजन लेने में काम में आती थी। सेम वही चीज़ यहाँ पे है, मतलब सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में जो आप डिसीजन लेते थे ना, वैसे ही डिसीजन यहाँ लोगे। वहाँ हम शेयर को देखते थे, यहाँ शेयर्स के फ्यूचर्स को देखेंगे। बस माइंड में इतना रख लो कि फ्यूचर एक अलग आइटम है, वो परचेज सेल किया जाता है, शेयर्स की तरह ही एक आइटम है जो परचेज सेल किया जाता है, बस शेयर के आगे फ्यूचर लग जाता है, Reliance share future, Tata share future, इस तरीके से। समझ में आया? तो देखो theoretical value, fair value, intrinsic value कुछ भी बोलो, कैसे निकलेगी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की कैसे निकलेगी, देखो ऐसे निकलेगी। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है, फटाफट से एक बार लॉजिक भी देख लेते हैं, फिर फॉर्मूला आपको बता दूंगा। सामने वाले को मैंने बोला तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर खरीदना चाहता हूँ आपसे, आज मार्केट में हज़ार रुपये की प्राइस है, आप कितने में दोगे? मैंने उसे बोला हज़ार रुपये में दे देना। वो बोला मैं बेवकूफ़ थोड़ी ना हूँ जो आपको हज़ार रुपये में दूँ। आज अगर मैं किसी और कस्टमर को बेचूँ रिलायंस का शेयर तो वो भी मुझे हज़ार रुपये देगा, और उस हज़ार रुपये को मैं अगर risk free security, at least risk free security यानी बैंक में भी जमा कराऊँ तो चार परसेंट मुझे इंटरेस्ट मिल जाएगा तीन महीने का जो भी है उसके अकॉर्डिंग मैं निकाल लूँगा, वो फ़ायदा होगा। तो मैंने बोला यार ये तो सही बात बोल रहा है तू, एक काम कर, जो आज प्राइस है इस शेयर की स्पॉट प्राइस ले ले और इसमें तेरा इंटरेस्ट जोड़ ले पीरियड का, तो स्पॉट प्राइस प्लस इंटरेस्ट। तो ये प्राइस उसने जोड़ के मुझे बताई। लेकिन फिर मेरे दिमाग में एक और बात आई, मैंने उसे बोला यार तू मुझसे प्राइस ले रहा है आज की प्लस इंटरेस्ट लेगा, तीन महीने बाद प्राइस प्लस इंटरेस्ट लेगा और फिर मुझे शेयर देगा रिलायंस का। उसे बोला ठीक है यही करूँगा मैं। मैंने बोला ऐसा करेगा तो सही तू, लेकिन मेरी बात सुन, इसका मतलब क्या हुआ, तू मुझसे तो सारा पैसा ले रहा है, तू तो मुझसे इस तरीके से पैसा ले रहा है जैसे मैं आज ही तुझे पैसा दे रहा हूँ, आज ही मैं तुझे पैसा दे रहा हूँ। वही बात है ना, क्योंकि मेरे पास तो पहले दिन के अकॉर्डिंग ही इंटरेस्ट ले रहा है ना, इंटरेस्ट भी तो ले रहा है तीन महीने बाद, तीन महीने बाद वो मुझे मुझसे तीन महीने का इंटरेस्ट भी तो ले रहा है। तो मैंने बोला यानी इस शेयर के ऊपर मेरे पास आज ही आज ही के दिन हक आ जाना चाहिए, लेकिन ये शेयर मिलेगा मुझे तीन महीने बाद जब मैं तुझे स्पॉट प्लस इंटरेस्ट दूंगा। और तीन महीने अगर इस शेयर से तूने कुछ कमाई करी, कुछ फ़ायदा उठाया, वो सब तू अपने पास रख लेगा, ये भी गलत है। तो उसने बोला ठीक है, इस शेयर से जो भी कमाई होगी तीन महीने में वो सारी मैं तुझे दे दूंगा इस अंडरलाइंग असेट से। तो मैंने बोला हाँ बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। तो अंडरलाइंग असेट अभी अपन अपनी शेयर मान रहे हैं, रिलायंस का शेयर, शेयर पे क्या कमाई होती है, डिविडेंड की कमाई। तो फॉर्मूला अगर हम देखें तो क्या बनता है, spot price plus interest minus dividend की इनकम। ये हमारा बेसिक फॉर्मूला बनता है, जिसी के बेस पे ये सारे फॉर्मूला बनेंगे। ये तो एक बेसिक था, इस, इसको समझने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये कंसेप्ट के लिए मैंने आपको बता दिया। और इसे बोला जाता है cost to carry principle. Theoretical या फेयर वैल्यू कैसे निकाली जाती है, कॉस्ट टू कैरी प्रिंसिपल, जिसका फॉर्मूला भी मैंने आपको बताया।
अब देखो इसी फॉर्मूला के बेस पे सारे फॉर्मूलाज बने हैं। अब इधर मैं आपको नाइन फॉर्मूलाज बताने वाला हूँ, ये नौ फॉर्मूला माइंड में एकदम फिट कर लेना, रट लेना, आपका एक भी क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। बस यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। अब देखो दो सिनेरियोज हो सकते हैं अब एग्जाम में क्वेश्चन में आपके पास। एक तो जो अंडरलाइंग असेट है उससे आपको कुछ भी इनकम नहीं मिलने वाली है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि तीन महीने बाद आपको रिलायंस का शेयर खरीदना है, आप उसकी थियोरेटिकल फेयर वैल्यू पता करो, थियोरेटिकल वैल्यू उसकी पता करो। क्वेश्चन में इनकम बता ही नहीं रखी है, यानी डिविडेंड कुछ मिलेगा क्या तीन महीने में, नहीं बता रखा, तो आप कैसे निकालोगे। और अगर आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है अंडरलाइंग असेट से इनकम मिलेगी, आपको डिविडेंड मिलेगा, तो कैसे वैल्यू निकलेगी। दोनों केसेस में हम देखने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं अगर अंडरलाइंग असेट से कोई भी इनकम ना मिले तो उस केस में वैल्यू कैसे निकलेगी। तो यहाँ देखो फॉर्मूला में जो बेसिक फॉर्मूला जो भी मैंने आपको बताया उसमें क्या था, spot price plus interest minus dividend. जब अंडरलाइंग असेट से इनकम मिलने वाली ही नहीं है तो डिविडेंड वाला कंपोनेंट तो हटा दूं मैं, तो स्पॉट प्राइस प्लस इंटरेस्ट दो चीजें आएंगी, spot price plus interest underlying asset की। अब इंटरेस्ट तीन तरीके से आ सकता है। एक तो होता है सिंपल इंटरेस्ट, हमने बेसिक बहुत बार पढ़ा है, हम फाउंडेशन से सीपीटी से पढ़ते आते हैं। इंटरेस्ट कैसे कैसे होता है, सिंपल इंटरेस्ट होता है एक हमारा normal compounding interest, annual compounding, quarterly compounding, half yearly compounding, एक ये वाला इंटरेस्ट होता है। और एक होता है continuous compounding interest. Continuous compounding क्या होता है, मोर देन डेली कंपाउंडिंग, यानी इस सेकंड इंटरेस्ट लगा, फिर अगले सेकंड इस इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट, फिर उससे अगले सेकंड उसके इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट, ये होता है कंटिन्यूस कंपाउंडिंग, ठीक है। ये तीन तरीके के इंटरेस्ट होते हैं। तो जब हम कैलकुलेशन करेंगे, फ्यूचर वैल्यू पता करेंगे, थियोरेटिकल फ्यूचर वैल्यू पता करेंगे, तो उसमें भी कैसा भी इंटरेस्ट लग सकता है, सिंपल इंटरेस्ट भी, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग भी और नॉर्मल कंपाउंडिंग वाला भी। वो क्वेश्चन में डिपेंड करेगा क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है। क्वेश्चन में आपको बोला हुआ है कि भाई सिंपल इंटरेस्ट से लगाओ, क्वेश्चन में बोला हुआ कंटिन्यूस कंपाउंडिंग करो, वो सब उस पर डिपेंड करेगा। तो देखो सिंपल इंटरेस्ट के केस में फॉर्मूला क्या बनेगा, spot price plus interest. Formula क्या होता है, spot value multiply by one plus R T. यही तो होता है सिंपल इंटरेस्ट का formula. Spot value multiply by one करने से प्रिंसिपल आ गया, प्लस स्पॉट वैल्यू को रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम से मल्टीप्लाई करने से इंटरेस्ट कंपोनेंट आ गया, इनका टोटल करके ऐसा आ गया। यही तो हम निकालते हैं, बचपन में हमने सीखा था, इसको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, तो मैंने यहाँ पे डायरेक्टली ये लिख दिया। कंटिन्यूस कंपाउंडिंग में फॉर्मूला क्या होगा, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग में हमेशा याद रखना जब भी कंटिन्यूस कंपाउंडिंग होगी ई, आपके इंटरेस्ट जब भी आ, लगेगा ई से लगेगा, spot value multiply by E की power R T, spot value multiply by E की पावर आर टी, ये कंटिन्यूस कंपाउंडिंग। अब आईसीआई के क्वेश्चन में देखो, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग का मैंने मतलब बोला मोर देन डेली कंपाउंडिंग, यानी हर सेकंड में कंपाउंडिंग हो रही है। पर आईसीआई के क्वेश्चन में क्या हो सकता है, आपके क्वेश्चन में वर्डिंग में, क्वेश्चन में अगर आपको डेली कंपाउंडिंग वर्ड भी लिखे कि इंटरेस्ट डेली कंपाउंड हो रहा है, तो भी आपको कंटिन्यूस कंपाउंडिंग मानना है। कंटिन्यूस कंपाउंडिंग का रियल में मीनिंग होता है मोर देन डेली कंपाउंडिंग, यानी हर सेकंड में कंपाउंड होना। पर आईसीआई के क्वेश्चन में अगर डेली कंपाउंडिंग भी लिखा हो कि सिर्फ डेली कंपाउंड हो रहा है, हर दिन का इंटरेस्ट कंपाउंड हो रहा है, तो भी आपको कंटिन्यूस कंपाउंडिंग का ही फॉर्मूला लगाना है।
इसके बाद इस फॉर्मूला में देखो क्या क्या चीज़ होती है। एस का मतलब है spot value of underlying asset, R का मतलब है इंटरेस्ट रेट पर एनम, फॉर्मूला में आपको आर का मतलब क्या है इंटरेस्ट रेट पर एनम, और टी का मतलब है number of years. For example तीन महीने बाद का है, स्पॉट वैल्यू है थाउजेंड, सिंपल इंटरेस्ट के फॉर्मूला में रखें तो क्या होगा, thousand multiply by one plus R का, आर क्या है अपनी फॉर एग्जांपल टेन परसेंट, तो ten percent multiply by T number of years, हमारे थ्री मंथ है तो three by twelve, three by twelve, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा, इससे आप कैलकुलेशन कर लोगे। अब कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का फॉर्मूला देखो, यानी annual compounding, quarterly, half yearly. इस केस में फॉर्मूला क्या होता है, spot value multiply by one plus R की पावर टी, वन प्लस आर की पावर टी। ये आपको सारे फॉर्मूला पता है, इनमें कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए। जो नॉर्मल इंटरेस्ट के फॉर्मूला है ना, बस वही लग रहा है, कंसेप्ट क्या था वो मैंने आपको बताया। इधर एसवी का क्या मतलब है, spot value of underlying asset, R का मतलब क्या है, interest rate for the compounding period, और टी का मतलब है number of periods of compounding. Example के लिए समझो, तीन महीने बाद मेरे को प्राइस पता करनी है तीन महीने के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की, स्पॉट वैल्यू थाउजेंड है। अब फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट रेट जो कंपाउंड होती है वो हर मंथ में कंपाउंड होती है, हर मंथ में कंपाउंड होती है, ठीक है, ये दिया हुआ है मंथली कंपाउंडिंग हो रही है। इंटरेस्ट रेट है ट्वेल्व परसेंट पर एनम, तो इंटरेस्ट रेट कंपाउंडिंग पीरियड के लिए क्या है, कंपाउंडिंग पीरियड क्या है वन मंथ, तो ट्वेल्व परसेंट पर एनम है, एक मंथ की इंटरेस्ट रेट बताओ कितनी है वन परसेंट, तो interest rate for the compounding period क्या है वन परसेंट, तो आर में आप रखोगे वन परसेंट, आर की जगह आप क्या रखोगे वन परसेंट, और टी में क्या रखोगे number of period of compounding, जितने मैच्योरिटी है आपकी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की उसमें कितने पीरियड आ रहे हैं, कंपाउंडिंग पीरियड कितने आ रहे हैं। अपने वाले केस में कितना पीरियड है मैच्योरिटी का, तीन महीने, तो आपके कितने आएंगे कंपाउंडिंग पीरियड, एक महीने कितनी बार आएंगे, तीन महीनों में तीन बार, तो टी आएगा थ्री। एक दूसरा एग्जाम्पल लो, मेरे को रिलायंस का शेयर एक साल बाद खरीदना है, ठीक है, आपको इंटरेस्ट रेट दे रखी है ट्वेल्व परसेंट हाफ ईयरली कंपाउंडिंग, ठीक है। अब फॉर्मूला में कैसे रखोगे, thousand spot value multiply by one plus R कितनी रखोगे, आर होती है interest rate for the compounding period, compounding period कितना है six six month, interest rate कितनी अपनी ट्वेल्व परसेंट पर एनम, तो कंपाउंडिंग पीरियड यानी सिक्स मंथ के लिए इंटरेस्ट रेट कितनी होगी सिक्स परसेंट, तो सिक्स परसेंट, और टी कितना रखोगे, मैच्योरिटी पीरियड जो है उसके अंदर कितनी बार कंपाउंडिंग होगी, मैच्योरिटी पीरियड पूरा एक साल का है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का मैच्योरिटी एक साल का है, तो इसमें बताओ सिक्स मंथ्स कितनी बार आएंगे, सिक्स मंथ दो बार आएंगे, तो टी आएगा टू। सिंपल सा फॉर्मूला है ये आपका, ठीक है। इसके बाद देखो, अब अगर अंडरलाइंग असेट से हमें इनकम मिल रही है, अंडरलाइंग असेट जो है उससे अगर इनकम मिल रही है, क्वेश्चन में दिया हुआ है रिलायंस के शेयर से आपको डिविडेंड की इनकम भी मिलेगी, तो उस केस में आप थियोरेटिकल फ्यूचर वैल्यू कैसे निकालोगे। अब देखो, अब इसमें दो सिनेरियो बन जाएंगे वापस। इनकम दो तरीके से मिल सकती है, एक इनकम एब्सोल्यूट टर्म में क्वेश्चन में दे रखी हो, एब्सोल्यूट टर्म्स का क्या मतलब है, क्वेश्चन में बोल दिया आपको दस रुपए का डिविडेंड मिलेगा, डायरेक्टली दे दिया दस रुपए का, कोई डिविडेंड की रेट नहीं दी, डिविडेंड परसेंटेज में नहीं बताया, डायरेक्टली बोल दिया दस रुपए का डिविडेंड मिलेगा, यानी फिक्स अमाउंट दे दिया। एब्सोल्यूट का मतलब फिक्स अमाउंट दे दिया। या फिर आपको बोला dividend rate on face value, dividend की फेस वैल्यू पर रेट दे दी, बोला कि फेस वैल्यू का टेन परसेंट डिविडेंड मिलेगा, तो वो भी एब्सोल्यूट माना जाएगा। सर फेस वैल्यू का टेन परसेंट मिलेगा यानी टेन परसेंट बताया तो है, ये एब्सोल्यूट क्यों है?
यार फेस वैल्यू फिक्स होती है, फेस वैल्यू कभी चेंज होती है क्या? मान लो रिलायंस के शेयर की सौ रुपये फेस वैल्यू है, इसका टेन परसेंट बोला यानी दस रुपये, डिविडेंड दस रुपये ही है फिक्स, डिविडेंड हमेशा फिक्स ही रहेगा। फिर फेस वैल्यू पर अगर डिविडेंड बताया हो तो वो भी फिक्स है, और डायरेक्टली डिविडेंड का अमाउंट दे दिया हो तो वो भी फिक्स है। ऐसे केस में फॉर्मूला क्या बनेगा? ऐसे केस में देखो सिंपल इंटरेस्ट के केस में क्या फॉर्मूला बनेगा। आपको एक अजम्पशन लेके चलनी है कि जो भी इनकम मिल रही है ना, वो इनकम आपको मिल रही है at the end of maturity period, future contract के मैच्योरिटी पीरियड पर, पीरियड के एंड में मिल रही है। ये आईसीआई के क्वेश्चन में हमेशा हर क्वेश्चन में अजम्पशन चलेगी जब तक कुछ स्पेसिफिकली ना बोल दे। मान लो तीन महीने बाद मैं रिलायंस का शेयर कितने में खरीद सकूँ, उसकी मेरे को प्राइस निकालनी है, थ्योरेटिकल वैल्यू निकालनी है उस कॉन्ट्रैक्ट की। तो अब आपको इस क्वेश्चन में ये अजम्पशन लेनी पड़ेगी कि जो इनकम दी हुई है ना आपको कि दस रुपये का आपको डिविडेंड मिलेगा, आपको कुछ नहीं बोला हुआ कि कब मिलेगा, तो आपको ये अजम्पशन लेनी है कि मैच्योरिटी ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो कि है तीन महीने, तीन महीने के एंड में ही आपको मिलने वाला है, ये अजम्पशन लेनी है। तो अब देखो कैसे निकलेगा सिंपल इंटरेस्ट, वही spot value plus interest minus dividend, तो spot value multiply by one plus R T, same वही फॉर्मूला जो हमने डज नॉट प्रोवाइड इनकम वाले केस में देखा था, लेकिन अब क्या होगा, माइनस कर देंगे डिविडेंड की इनकम, बस आ गया, सिंपल था। अब कंटिन्यूस कंपाउंडिंग में क्या होगा, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग में देखो, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग वाले में वही spot value multiply by E की power R T minus dividend की इनकम, ये हो जाना चाहिए। पर सर आपने तो अलग ही फॉर्मूला लिखा है, आईसीआई की प्रेजेंटेशन ये वाला फॉर्मूला है, तो इसमें और जो मैंने फॉर्मूला बताया उससे क्या आंसर अलग आएगा। मैंने फॉर्मूला बताया spot value multiply by E की power R T minus dividend की इनकम, वही मतलब डज नॉट प्रोवाइड इनकम वाला फॉर्मूला ले लो और उसमें से डिविडेंड की इनकम माइनस कर दो, बस सिर्फ इतना सा होना चाहिए। लेकिन आईसीआई ने ये क्या फॉर्मूला बना दिया, आंसर सेम ही आएगा, इनका फॉर्मूला का लॉजिक समझो। देखो जैसे ही मैं स्पॉट वैल्यू में ई की पावर आर टी मल्टीप्लाई कर दूंगा, यानी उसमें इंटरेस्ट का कंपोनेंट जुड़ जाएगा। जैसे किसी चीज़ में इंटरेस्ट जुड़ता है वो फ्यूचर में पहुंच जाती है। आपको पीवी और एफवी का कंसेप्ट मालूम है ना, प्रेजेंट वैल्यू वाला। प्रेजेंट वैल्यू क्या करता है, फ्यूचर में अगर मेरे को एक साल बाद सौ रुपये मिलने वाले हैं उसको पीवी कर लूँ, इसका क्या मतलब है कि उसमें से इंटरेस्ट का कंपोनेंट हट जाएगा, और अगर उसमें मैं इंटरेस्ट जोड़ दूँ तो वो फ्यूचर वैल्यू आ जाती है। तो मैंने स्पॉट में जैसे इंटरेस्ट जोड़ा था वो फ्यूचर की वैल्यू आ गई थी। तीन महीने बाद रिलायंस के शेयर की एक एस्टिमेटेड प्राइस मेरी आ गई थी स्पॉट वैल्यू में जैसे इंटरेस्ट जोड़ा S V multiply by E की पावर आर टी, तो वो फ्यूचर में चला गया था। और डिविडेंड भी कब मिलेगा, तीन महीने बाद ही, तो S V multiply by E की power R T minus dividend, ये कर दो डायरेक्टली, सेम था, क्योंकि वो फ्यूचर वाली चीज़ फ्यूचर में से सेट ऑफ हो सकती है। लेकिन अब बताओ आज स्पॉट वैल्यू है, आज स्पॉट वैल्यू है, क्या इसमें से मैं फ्यूचर में जो डिविडेंड मिलेगा वो माइनस कर सकता हूँ क्या? नहीं कर सकता। देखो दो चीज़ में कंपैरिजन जब भी होता है जब वो एक लेवल की हो। स्पॉट वैल्यू एक आज के दिन की वैल्यू है और डिविडेंड जो है वो फ्यूचर का है, तो फ्यूचर का डिविडेंड फ्यूचर की वैल्यू में से ही लेस हो सकता है, आज की वैल्यू में से लेस नहीं हो सकता। हमें लेस तो करना है डिविडेंड, तो सर हमें तो आज की, मैं तो आज की वैल्यू में ही करूंगा। आईसीआई ने बोला हम तो आज की वैल्यू में ही करेंगे, हमें नहीं समझ में आता, हमें तो आज की वैल्यू में करना है, इस जिद पर अड़ गए आईसीआई वाले। तो उन्होंने स्पॉट वैल्यू में से पहले डिविडेंड माइनस किया, लेकिन ये तो गलत है क्योंकि डिविडेंड फ्यूचर का स्पॉट वैल्यू आज की है। तो डिविडेंड को क्या करें हम, खींच कर जीरो टाइम पे ले आया। और खींच कर किसी चीज़ को जीरो टाइम पे लाने को क्या बोला जाता है, पीवी बोला जाता है, प्रेजेंट वैल्यू करना। तो डिविडेंड का इन्होंने पीवी करा पहले, तो डिविडेंड डिवाइडेड बाय ई की पावर आर टी। पीवी कैसे होता है, पीवी आप समझते हो, आप जनरली पीवी में कौन सा फॉर्मूला यूज लेते हो, divide by one plus R की पावर टी करते हो, याद होगा ना आपको, पीवी में यही तो करते हो आप। लेकिन ये कंटिन्यूस कंपाउंडिंग है तो पीवी भी ई की पावर आर टी से ही होगा, ठीक है। तो स्पॉट वैल्यू में से डिविडेंड फ्यूचर का था उसे पीवी किया और लेस किया। अब ये जो नेट कंपोनेंट है इसमें इंटरेस्ट जोड़ दिया, तो वही फॉर्मूला हो गया कॉस्ट टू कैरी प्रिंसिपल वाला, spot minus dividend plus interest. बस जो डिविडेंड फ्यूचर का था पहले उसे खींच के जीरो टाइम पे ले आए। अब देखो डिविडेंड के डिवाइड में ई की पावर आर टी है, इसे प्रेजेंट कैसे किया जाता है, कोई भी चीज़, अब जैसे ई की पावर आर टी है, इसे मुझे न्यूमरेटर में लिखना है तो इसकी पावर नेगेटिव हो जाएगी। किसी भी चीज़ को अगर आप रेसिप्रोकल कर देते हो, किसी भी चीज़ को अगर रेसिप्रोकल कर देते हो तो उसकी पावर में नेगेटिव साइन आ जाता है, ये मैथमेटिक्स का कंसेप्ट है। तो spot value minus dividend, divide में था ई की पावर आर टी, तो मल्टीप्लाई में मैं ई की पावर आर टी करूंगा, लेकिन आर टी के आगे माइनस का साइन लग जाएगा, जो पावर है वो नेगेटिव हो जाएगी। बस ये प्रेजेंटेशन है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप कुछ भी लिख सकते हो। लेकिन आईसीएआई ये फॉर्मूला यूज में लेता है, आपको ऐसा ही करना पड़ेगा। आप स्पॉट वैल्यू मल्टीप्लाई बाय ई की power R T minus dividend income करते तो भी सेम अमाउंट आता, लेकिन पहले आपको डिविडेंड को पीवी करके माइनस करना है और फिर नेट अमाउंट को आपको इंटरेस्ट जोड़ देना है, ठीक है। तो कंटिन्यूस कंपाउंडिंग में ऐसा करना पड़ेगा। सिंपल इंटरेस्ट वाले केस में आईसीआई डायरेक्टली कर देता है, स्पॉट वैल्यू में पहले इंटरेस्ट जोड़ देता है फिर डिविडेंड लेस करता है। स्पॉट वैल्यू वाले सिंपल इंटरेस्ट वाले केस में आईसीआई पहले डिविडेंड को पीवी नहीं करता है। तो मैंने वही फॉर्मूला लिखे हैं जो आपको आईसीआई के क्वेश्चन में यूज में लेना है, तभी फुल मार्क्स मिलेंगे। एक होता है कंसेप्ट समझना, दूसरा होता है आईसीआई के अकॉर्डिंग पढ़ना। अब तीसरा, इसी में वही कंपाउंडिंग आपको दिया रखा हूँ, तो सेम वही चीज़ है, डिविडेंड को माइनस करना है। इस केस में भी आईसीआई कैसे करता है, पहले डिविडेंड का पीवी करता है और फिर नेट अमाउंट को कैरी करता है। तो spot value minus dividend divide by one plus R की पावर टी। पीवी इस बार कैसे किया, वन प्लस आर की पावर टी, क्यों, कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का फॉर्मूला यही तो होता है, तो इसी से हमने पीवी कर दिया, फिर नेट अमाउंट को हमने कैरी कर दिया, ठीक है। इसको दूसरी तरीके से प्रेजेंट करें तो डिवाइड में जो चीज़ है उसको अगर मल्टीप्लाई में लाना हो तो पावर नेगेटिव हो जाएगी, तो spot value multi minus dividend multiply by one plus R की power minus T, one plus R की पावर माइनस टी, और फिर नेट अमाउंट को हमने इंटरेस्ट से कैरी फॉरवर्ड कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद देखो एक लास्ट सिनेरियो इसमें क्या हो सकता है। अंडरलाइंग असेट से आपको इनकम तो मिल रही है, लेकिन इनकम जो है वो यील्ड परसेंटेज में दे रखी है आपको, इनकम का फिक्स अमाउंट नहीं दे रखा, यानी आपको डिविडेंड यील्ड रेट दे रखी है। फॉर एग्जांपल आपको डिविडेंड यील्ड रेट दे रखी है। डिविडेंड यील्ड रेट में क्या फर्क है sir, dividend rate on face value और डिविडेंड यील्ड रेट में क्या फर्क है। फेस वैल्यू पर मतलब हंड्रेड रुपीज़ फेस वैल्यू है, उसका टेन परसेंट यानी टेन रुपीज़, फेस वैल्यू हमेशा सेम रहती है। यील्ड रेट का मतलब होता है मार्केट प्राइस पर, डिविडेंड मार्केट प्राइस पर कितना। फॉर एग्जांपल रिलायंस के शेयर की आज के दिन मार्केट प्राइस है आठ सौ रुपये और आपको डिविडेंड यील्ड परसेंटेज दे रखी है टेन परसेंट, यानी मार्केट प्राइस पर आपको डिविडेंड कैलकुलेट करना है एट हंड्रेड का टेन परसेंट यानी एट्टी रुपीज़ डिविडेंड है।
अगर मार्केट प्राइस 700 है तो डिविडेंड कितना है, 70 रुपीज़। यानी मार्केट प्राइस पर डिविडेंड को बोला जाता है dividend yield, dividend yield rate. तो यानी डिविडेंड यील्ड रेट दे रखी है, इसका मतलब क्या है, डिविडेंड फिक्स नहीं है, एब्सोल्यूट टर्म में नहीं है, क्योंकि मार्केट प्राइस तो चेंज होती रहती है तो डिविडेंड भी चेंज होगा उसके अकॉर्डिंग। सिंपल सी बात है, यील्ड रेट में दे रखा है। तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसे केस में जो फॉर्मूला यूज में लेना है, पहले तो बेस फॉर्मूला जो आपका था डज नॉट प्रोवाइड इनकम वाला वो याद करो। वो क्या था, सिंपल इंटरेस्ट के केस में spot value multiply by one plus R multiply by T. अब यहाँ पे क्या कर देना है, डिविडेंड भी परसेंटेज में होगा, ये भी पर एनम है और आपके इंटरेस्ट भी पर एनम है, डायरेक्टली नेट कर लो। इंटरेस्ट जहाँ जहाँ पे आ रहा है, आर जहाँ जहाँ पे आ रहा है, उसमें से डिविडेंड की यील्ड रेट माइनस करते जाओ। डिविडेंड यील्ड रेट को अपन वाई से डिनोट कर रहे हैं, तो one plus R minus Y multiply by T. Continuous compound में क्या हो जाएगा, ई की पावर आर टी होता है, ई की power R minus Y multiply by T. और कंपाउंडिंग में क्या होता है, वन प्लस आर की पावर टी होता है, तो one plus R minus Y की पावर टी, ये हो जाएगा आपका। और इसी के साथ ये सारे फॉर्मूलाज आपके कंप्लीट हो जाते हैं। इन फॉर्मूलाज को आप 9 फॉर्मूलाज को ढंग से याद कर लेना, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। इसके पीछे कंसेप्ट क्या है वो मैंने आपको बता दिया इन सभी फॉर्मूलाज के पीछे। अब देखो आपको सब समझ में आ गया कैसे करना है। देखो एक बार फटाफट से दोबारा बता देता हूँ। थियोरेटिकल फेयर वैल्यू फ्यूचर या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की निकालनी है, दो सिनेरियो हो सकते हैं। अंडरलाइंग एसेट से इनकम नहीं मिलेगी, अंडरलाइंग एसेट से इनकम मिलेगी। इनकम मिलेगी तो फिर वापस दो सिनेरियो हो सकते हैं, एब्सोल्यूट टर्म में इनकम और यील्ड परसेंटेज में इनकम। तो इस तरीके से हर केस में तीन तीन फॉर्मूलाज हैं, simple interest, continuous compounding interest और कंपाउंडिंग इंटरेस्ट। तो इस तरीके से 9 फॉर्मूलाज हैं और ये 9 फॉर्मूला आपको माइंड में फिट कर लेने हैं। अब सर सब समझ में आ गया, क्वेश्चन देखते ही मुझे समझ में आ जाएगा इनकम है या नहीं है क्वेश्चन में, और इनकम है तो एब्सोल्यूट टर्म में है या यील्ड परसेंटेज में, हम उसके अकॉर्डिंग फार्मूला चूज कर लेंगे। पर सर हर सिनेरियो में आपने तीन फार्मूला लिखवा दिए, सिंपल इंटरेस्ट का, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग का और कंपाउंडिंग का। कौन सा फार्मूला यूज में लेना है, सिंपल वाला लें, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग या कंपाउंडिंग। उसके लिए आपको डिसीजन कैसे लेना है, उसके लिए आपको क्वेश्चन को देखना है, which type of calculation to be done, whether simple interest, continuous compounding और कंपाउंडिंग। इसके लिए क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला है सिंपल इंटरेस्ट लगाना है, सिंपल। क्वेश्चन में बोला है कंटिन्यूस कंपाउंडिंग करनी है, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग। क्वेश्चन में बोला एनुअल कंपाउंडिंग करनी है, एनुअल कर दो। क्वेश्चन में बोला मंथली कंपाउंडिंग, मंथली कर दो। क्वेश्चन में बोला हाफ ईयरली कंपाउंडिंग तो हाफ ईयरली कर दो। मतलब क्वेश्चन में जो बोला क्वेश्चन को भगवान मानते हुए हमें कर देना है। लेकिन कई बार क्वेश्चन में बोलता नहीं है, हिंट दिया जाता है। फॉर एग्जांपल आपको क्वेश्चन में ई की वैल्यू दे रखी है, क्वेश्चन में कहीं नहीं बोला कि सिंपल इंटरेस्ट करना है, compounding normal annually half yearly कोई करनी है या कंटिन्यूस कंपाउंडिंग, कुछ भी वर्ड नहीं दिया। लेकिन क्वेश्चन में आपको ई की वैल्यू दे रखी है, क्वेश्चन में ई की वैल्यू आपको दे रखी है, आपको बोला हुआ है ई की वैल्यू जीरो, ई की पावर जीरो पॉइंट वन जीरो की वैल्यू है वन पॉइंट जीरो फाइव टू, इस तरीके से आपको वैल्यू दे रखी है कुछ। अब अगर आपको ई की वैल्यू क्वेश्चन में दे दी तो थोड़ा सा आप आईसीआई के हिंट को समझो। ई की वैल्यू देने का मतलब क्या है, ई की वैल्यू कौन से फॉर्मूला में काम में आती है, सिर्फ कंटिन्यूस कंपाउंडिंग। यानी आपको क्वेश्चन में कंटिन्यूस कंपाउंडिंग से सॉल्व करना है। ऐसे क्वेश्चन को अगर आप सिंपल इंटरेस्ट से सॉल्व कराए या नॉर्मल कंपाउंडिंग वाले से सॉल्व कराए तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। फिर चाहे आप नीचे अजम्पशन कितने भी लिख के आओ कि क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ था तो हमने अजम्पशन ले ली सिंपल इंटरेस्ट से, कुछ मार्क्स नहीं मिलेंगे। आईसीआई का तरीका है, यही फॉलो करना पड़ेगा। अब क्वेश्चन में अगर आपको हिंट दे रखा है, हिंट कैसे दे रखा है, दूसरा हिंट ये हो सकता है, क्वेश्चन में आपको बोला हुआ है जो इंटरेस्ट रेट आपको दे रखी है वो मंथली इंटरेस्ट रेट दे रखी है। क्वेश्चन में आपको बोला है कि इंटरेस्ट रेट है वन परसेंट पर मंथ, तो आपके दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए इंटरेस्ट रेट मंथली दी है तो आपको क्या करनी है, मंथली कंपाउंडिंग यानी नॉर्मल कंपाउंडिंग वाला फॉर्मूला लगेगा। या फिर आपको क्वेश्चन में वर्ड दिया हुआ है interest will be charged on monthly rest, क्या वर्ड दिया हुआ है, interest will be charged on monthly rest, तो अभी आपको क्या करनी है, मंथली कंपाउंडिंग। अब ना आपको स्पेसिफिकली बोला ना ये हिंट दे रखे, इसके बाद कुछ भी नहीं है, एकदम क्वेश्चन साइलेंट है, पूरी तरह क्वेश्चन साइलेंट है। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली फिर सिंपल इंटरेस्ट वाला फॉर्मूला लगा देना है, ठीक है। तो इस प्रोसीजर से आपको क्वेश्चन में चेक करना है कि कौन सा वाला फॉर्मूला लगेगा। चलिए आगे, अब हमने थियोरेटिकल प्राइस निकालना सीख लिया फ्यूचर और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की। अब फ्यूचर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट यानी डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में कौन लोग एंटर होते हैं, याद करो, आर्बिट्रेजर, हेजर और स्पेकुलेटर्स। तो हम इन तीनों लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे ये तीनों लोग प्रोसेस कैसे करेंगे, ये तीनों लोग डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किस तरीके से होंगे। तो आर्बिट्रेजर आर्बिट्रेज प्रोसेस कैसे करेगा सबसे पहले वो समझते हैं हम फ्यूचर या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से। इसके ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन अवेलेबल और एग्जाम में आ जाता है, इस पर भी कई बार क्वेश्चन, बहुत ईजी कंसेप्ट है। देखो मैंने क्या बोला, आर्बिट्रेजर भी सट्टा लगाता है, कोई एग्जिस्टिंग इसके पास रिस्क है नहीं, लेकिन ये सट्टा लगाने से पहले बहुत सारी कैलकुलेशंस करता है, एक सही सट्टा लगाने की कोशिश करता है, ये कैलकुलेशन करके सट्टा लगाता है, हवा में सट्टा नहीं लगाता है। तो अब ये क्या करेगा, ये सबसे पहले जो मार्केट में फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस है उसको देखेगा। मैंने क्या बोला, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मार्केट में ट्रेड होते हैं, ये स्टॉक एक्सचेंज पे चला गया एनएसई पर, उसने बोला रिलायंस के शेयर का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट दिखाओ भैया, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए, ऐसा होता नहीं है, वो ऑनलाइन हो जाती है ट्रेडिंग। तो स्टॉक एक्सचेंज वाले ने दिखाया, स्टॉक एक्सचेंज ने प्राइस बोली तीन महीने के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। इसने पूछा बताओ तीन महीने के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस कितनी है, थाउजेंड। बाय या सेल कुछ भी करूँ वो मेरा डिसीजन है, उसने प्राइस बता दी थाउजेंड। तीन महीने बाद या तो मैं बाय कर सकता हूँ या बेच सकता हूँ, जो भी मैं डिसीजन ले लूँगा। थाउजेंड रुपीज़ क्या है, market price of Reliance share future contract, Reliance share के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस बता रहा हूँ, तीन महीने में जो मैच्योर होगा। ये होती है आपकी गिवन प्राइस ऑफ फ्यूचर या quoted price of future, actual में यही है। अब इसको डिसीजन लेना है, आर्बिट्रेजर को क्या डिसीजन लेना है, अब इसके पास डिसीजन दो ही हो सकते हैं। आप स्टॉक मार्केट में जाओगे तो दो डिसीजन हो सकते हैं, या तो बाय करने का या सेल करने का। मैं या तो तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर खरीद लूंगा ये डिसीजन ले लूं, या ये ले लूं कि तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर आपको बेच दूंगा ये डिसीजन ले लूं। थाउजेंड रुपीज़ में बात कर, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट थाउजेंड रुपीज़ में ट्रेड हो रहा है। अब डिसीजन कौन सा लूं उसी पे तो सब कुछ खेल है। डिसीजन सही ले लिया तो प्रॉफिट होगा, डिसीजन गलत ले लिया तो लॉस हो जाएगा, आप बर्बाद भी हो सकते हो। तो डिसीजन लेने के लिए क्या करता है ये, इंट्रिंसिक वैल्यू जिसे हम थियोरेटिकल या फेयर प्राइस ऑफ फ्यूचर बोल रहे हैं उससे कंपेयर करेगा। यही तो आप सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में भी करते थे। अगर आपको रिलायंस का शेयर खरीदना होता था पहले आप इंट्रिंसिक वैल्यू देखते थे और इंट्रिंसिक वैल्यू के बेस पे डिसीजन लेते थे। सेम यही चीज़ यहाँ पे ये करेगा, ये थियोरेटिकल प्राइस देखेगा। अब ये कंपेयर करेगा मार्केट में क्या है, रिलायंस के शेयर की फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस तीन महीने वाले की थाउजेंड और तीन महीने वाले फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की रिलायंस के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की ये थियोरेटिकल प्राइस निकालेगा। सपोज वो आ जाती है आपकी एट हंड्रेड, यानी मार्केट में रिलायंस के शेयर की फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस ज़्यादा है और थियोरेटिकल प्राइस कम है। मार्केट में ज़्यादा है यानी इसका क्या मतलब है, वो चीज़ मार्केट में महंगी है, ओवर वैल्यूड है। मेरी नज़रों में रिलायंस के शेयर के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट प्राइस कितनी है, आठ सौ।
थियोरेटिकल प्राइस क्या बताती है, वास्तव में ये होनी चाहिए, theoretical intrinsic value fair price तो यही है, ये होनी चाहिए 800, लेकिन मार्केट में हज़ार रुपये का है वो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, यानी वो चीज़ मार्केट में महंगी है। और कोई भी चीज़ अगर मार्केट में महंगी होती है तो उसके साथ हम क्या करते हैं, मार्केट में कुछ महंगा है तो उसे खरीदते हो क्या आप? मैं बोलूँ कि एक मोबाइल फ़ोन है जो बीस हज़ार रुपये का आ जाना चाहिए, लेकिन आप दुकान वाले से पूछने गए उसने पच्चीस हज़ार रुपये रेट बोली, तो आप उसे खरीदोगे क्या? नहीं खरीदोगे। तो जो भी चीज़ मार्केट में ओवर वैल्यूड या महंगी होती है उसे खरीदा नहीं जाता है। तो उसके साथ क्या किया जाता है, वो चीज़ अगर आपके पास है तो उसे बेच दिया जाता है मार्केट में। यानी अगर वो फ्यूचर मेरे रिलायंस का शेयर का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मैं बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे उस केस में फ़ायदा होगा ना, मार्केट में महंगे में बिक जाएगा, वो चीज़ सस्ती है लेकिन मार्केट में महंगी प्राइस हो रही है तो महंगे में बिक जाएगा। तो आर्बिट्रेजर ऐसे केस में कौन सा डिसीजन लेगा, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को सेल करने का। डिसीजन कैसा लेगा, सेल करने का, यानी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करेगा, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करेगा। ये सेल परचेज वर्ड में इसलिए यूज में लेता हूँ ताकि आपको इजीली समझ में आए, अदरवाइज मार्केट में long position short position word ही यूज में लिए जाते हैं, ठीक है, इससे आप ऐसा कंफ्यूज मत होना। समझ में आ गया कैसे लिया डिसीजन, मार्केट में प्राइस ज़्यादा है, थियोरेटिकल प्राइस कम है, तो सेल करने का डिसीजन लेगा, क्यों लेगा वो बता दिया मैंने। अब आर्बिट्रेज प्रोसेस कैसे करेगा, एक पूरा प्रोसेस करता है आर्बिट्रेजर। आर्बिट्रेजर ऐसा बंदा होता है घर से एक रुपया लेके भी नहीं चलता, हमेशा माइंड में याद रखना, ये घर से खाली आ जाता है और खाली आ जाकर पैसा कमा के लाना चाहता है। ये बोलता है मैं तो खाली आ जाऊंगा और पैसा कमा के घर पे लेके आऊंगा, ये घर से खाली हाथ निकलता है। तो इसने डिसीजन क्या लिया, इसने पूरी कैलकुलेशन करी, कैलकुलेशन करने के बाद स्टॉक एक्सचेंज वाले को बोला, हे स्टॉक एक्सचेंज, मैं तेरे को तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर बेचूंगा थाउजेंड रुपीज़ में, thousand rupees given market price of future थी ना, स्टॉक एक्सचेंज ने बोला कॉन्ट्रैक्ट डन। अब मुझे तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर थाउजेंड रुपीज़ में बेचना है, ये कॉन्ट्रैक्ट तो हो गया, एज पर डिसीजन मैंने ये तो कर लिया। लेकिन अब मुझे समझ में आया यार मैं तो हूँ आर्बिट्रेजर, मैं तो घर से एक रुपया भी लेके आया नहीं, तीन महीने बाद शेयर बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, यानी तीन महीने बाद मुझे शेयर बेचना पड़ेगा, मेरी जेब में तो कुछ है ही नहीं, अब शेयर बेचने के लिए शेयर चाहिए भी तो। तो इसने क्या किया, जीरो टाइम पर अब ये क्या करेगा इस चीज़ के लिए, जीरो टाइम पर यानी स्पॉट आज के दिन जैसे ये कॉन्ट्रैक्ट करके आया तुरंत ये मार्केट में गया और इसने मार्केट में जाकर रिलायंस का शेयर खरीदने की कोशिश करी, पर उसके लिए पैसे चाहिए, तो पहले ये पैसा बोरो करेगा, मार्केट में पैसा उठाएगा और रिलायंस का शेयर खरीद लेगा, क्योंकि ये उसको बेचना है ना तीन महीने बाद, तो उसके पास होना भी तो चाहिए, तो पैसा आज लोन पे लेगा और शेयर खरीद लेगा। लोन पे पैसा कितना लेगा, मान लो आज रिलायंस का शेयर मार्केट में नौ सौ रुपये में मिल रहा है, तो अगर नौ सौ रुपये ये लोन पे लेगा और रिलायंस का शेयर खरीद के अपने पास रख लेगा। मैच्योरिटी वाला दिन आ गया, इस दिन क्या होगा, फ्यूचर में इसको बेचना है वो शेयर, आज ये थाउजेंड रुपीज़ में बेचेगा, शेयर बेच दिया थाउजेंड में, जो इसने कॉन्ट्रैक्ट किया था उसको मैच्योर भी तो करना है, कॉन्ट्रैक्ट की सेटलमेंट भी तो करना है, वो सेटलमेंट इसने कर दिया। और क्या क्या होगा, देखो मैच्योरिटी पर है ना, जो भी पहले ट्रांजैक्शन किए होते हैं उनके ही सारे कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। एक तो मैंने बेचने की बात करी थी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में, वो मैंने बेच दिया। इसके बाद जीरो टाइम पे मैंने पैसा उधार में लिया था, वो क्या फ्री में मिला होगा? नहीं, उसको भी पे करना है, तो उसका आज रिपेमेंट करूंगा विद इंटरेस्ट, उसका भी आज रिपेमेंट कर दूंगा विद इंटरेस्ट, क्योंकि बेचने पे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को बेचने पे पैसा मिला होगा, इसी पैसे से जो मैंने लोन लिया था उसको विद इंटरेस्ट लोन चुका दूंगा। और उसके बाद मैच्योरिटी पर एक और चीज़ हो सकती है, जीरो टाइम पे बताओ मैंने क्या किया था, पैसा उधार पे लेके एक शेयर खरीद के रख लिया था जो मुझे मैच्योरिटी पे सामने वाले बंदे को देना है, पर जीरो टाइम पे जब मैंने शेयर खरीद के लिए खरीद के रखा होगा तो हो सकता है ना कि उस शेयर पे कोई डिविडेंड वगैरह मिला हो, तो वो भी आपको मैच्योरिटी पर मिल जाएगा। तो अगर कुछ क्वेश्चन में दिया हुआ है तो डिविडेंड भी आपको मैच्योरिटी पर मिल जाएगा। और मैंने क्या बोला, आईसीआई के क्वेश्चन में हमेशा अजम्पशन ली जाती है, अगर कुछ नहीं बताया गया इनकम आपको जो मैच्योरिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है उसी दिन आपको इनकम मिल रही है, यही अजम्पशन ली जाती है। तो वहाँ पे यहाँ पे भी यही अजम्पशन ली गई है। तो यहाँ पर नेट गेन और लॉस कैसे निकलेगा आर्बिट्रेजर का? सर जीरो टाइम पर कुछ गेन लॉस होगा क्या? नहीं, जीरो टाइम पर कभी भी कोई गेन लॉस नहीं है। आठ सौ रुपये बोरो करे, आठ सौ का शेयर खरीद लिया, कोई कैश फ्लो हुआ ही नहीं। लेकिन मैच्योरिटी पर कैश फ्लो होगा। थाउजेंड में इसने फ्यूचर बेचा, थाउजेंड रुपीज़ आ गई। हो सकता है इसने जो पैसे बोरो करे थे विद इंटरेस्ट चुकाए होंगे तो वो नाइन हंड्रेड रुपीज़ होंगे सपोज, तो फायदा कितना हो गया, thousand minus nine hundred, hundred का। और डिविडेंड मिला होगा मान लो फिफ्टी का, तो हंड्रेड एंड फिफ्टी का फायदा हो गया। तो मैच्योरिटी ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के जितने भी कैश फ्लोज हो रहे हैं उनको प्लस माइनस करके आप अपना गेन या लॉस निकालो, और जनरली इसको गेन होता है। ठीक है, ये समझ में आ गया। आर्बिट्रेज यूजिंग फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, अगर कभी भी क्वेश्चन आता है तो ये वाला प्रोसेस वाला ही क्वेश्चन आता है, यानी कौन सा वाला कि मार्केट में फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस ज़्यादा है और थियोरेटिकली प्राइस कम है। आज तक जितने भी क्वेश्चन आए हैं वो इसी सिनेरियो पर आए हैं, दूसरे सिनेरियो पर कभी भी क्वेश्चन नहीं आया जो आपके साइड में आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि मार्केट में फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस कम है और थियोरेटिकल प्राइस ज़्यादा है, जो कि पॉसिबल होता नहीं है आजकल जनरली मार्केट में। मतलब कोई चीज़ ऐसी कि आपकी नज़रों में जिस चीज़ की वैल्यू हज़ार रुपये और मार्केट में वो सात सौ रुपये में मिल रही हो, हुआ है क्या कभी आपके साथ? कोई रेयर केस में हो जाता है, तो वो ये चीज़ कभी रेयर केस में होती है मार्केट में, जनरली नहीं होती है ये वाली चीज़। और अगर ये चीज़ होने लगे तो सब लोग पैसा कमा सकते हैं, तो ये वाली चीज़ होती नहीं है, तो इसके लिए आईसीआई ने आज तक क्वेश्चन भी पूछा नहीं है। मार्केट में प्राइस कम है और थियोरेटिकल प्राइस ज़्यादा है, तो ऐसे केस में यानी मार्केट में कोई चीज़ सस्ती है, सस्ती है यानी अंडर वैल्यूड है, और सस्ती चीज़ होती है तो उसको तुरंत खरीद लेना चाहिए। तो आर्बिट्रेजर यहाँ क्या डिसीजन लेगा, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को बाय करने का डिसीजन ले लेगा। तीन महीने बाद हज़ार रुपये में मैं आपसे ये रिलायंस का शेयर खरीद लूँगा, ये मैंने डिसीजन ले लिया। अब आर्बिट्रेजर यहाँ क्या प्रोसेस करेगा, सेम उसी की तरह के तरीके से प्रोसेस होगा। मैच्योरिटी पे मुझे क्या करना है, future contract buy, future buy क्या किया है तो मैच्योरिटी पे मुझे रिलायंस का शेयर हज़ार रुपये में खरीदना है। ठीक है, मैंने कॉन्ट्रैक्ट तो कर लिया, पर अब मुझे याद आया कि मैं तो हूँ आर्बिट्रेजर, मैं तो घर से एक रुपया भी लेके नहीं चलता, मेरे पास रुपया तो है ही नहीं, मैं शेयर कैसे खरीदूंगा। तो इसने दिमाग लगाया, इसने क्या किया, इसके बाद अभी एग्जिस्टिंग कोई एसेट होगी या कोई भी शेयर होगा वो ये बेचेगा और उसको बेच कर ये पैसा इन्वेस्ट कर देगा कहीं पर। ठीक है, बेच कर पैसा ऐसी जगह इन्वेस्ट करेगा कि मैच्योरिटी पर जितने रुपए मुझे सामने वाले को देने हैं ना, कितने देने हैं, हज़ार रुपये देने हैं ना मुझे, फ्यूचर हज़ार रुपये में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया है, तो मैच्योरिटी पर जो मैं इन्वेस्ट करूँ वो अमाउंट हज़ार रुपये बन जाए, ऐसी जगह वो इन्वेस्ट करेगा उतने अमाउंट को, तो इन्वेस्ट कर देगा। जीरो टाइम पर जो चीज़ बेची थी उससे पैसा आया होगा, उसे इन्वेस्ट कर दिया, तो जीरो टाइम पे कैश फ्लो नील हो जाएगा। मैच्योरिटी पे क्या होगा, जहाँ इन्वेस्ट किया था वहाँ विद इंटरेस्ट हाँ विड्रॉ कर लेगा और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो किया था बाय करने का रिलायंस का शेयर वो बाय कर लेगा और नेट कैश फ्लो या नेट गेन या लॉस आ जाएगा मैच्योरिटी पर। ठीक है, तो ये वाला प्रोसेस ज़्यादा काम का नहीं है, मेन प्रोसेस आपका ये वाला ही है जिस पे आज तक क्वेश्चन आया जो मैंने अभी बताया था आपको, जिसमें आर्बिट्रेजर मैच्योरिटी पे सेल करता है।
चलिए अब इसके बाद दूसरा, हैजर लोग फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का यूज़ कैसे लेंगे, ठीक है। तीन लोग होते हैं, आर्बिट्रेजर हमने देख लिया आर्बिट्रेजर कैसे लेगा, हेजर क्या करेगा, और एक होता है स्पेकुलेटर। स्पेकुलेटर का हम नहीं पढ़ने वाले हैं। स्पेकुलेटर फ्यूचर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कैसे एंटर करेगा वो नहीं पढ़ने वाले हैं। क्यों नहीं पढ़ने वाले हैं? मैंने क्या बोला, स्पेकुलेटर सट्टा लगाता है, तो सट्टे में क्या पढ़ेंगे हम, वो अपने एस्टिमेशन पे लगाता है, उसको लग रहा है प्राइस बढ़ेगी तो लॉन्ग पोजीशन, उसको लग रहा है प्राइस गिरेगी तो शॉर्ट पोजीशन, बस यही है उसमें, उसमें पढ़ना क्या है, ठीक है। तो उसका हम नहीं पढ़ने वाले हैं, उसमें पढ़ने जैसा कुछ होता नहीं है ना। अब हेजिंग कैसे करी जा सकती है फ्यूचर या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू? तो अब हेजिंग कैसे करोगे, जहाँ पे आपकी आ, किसकी हेजिंग करें हम, सिक्योरिटीज अंडरलाइंग असेट्स हैं जहाँ पे आपके। अब देखो दो तरीके से हो सकती है hedging. Hedging using stock future समझते हैं सबसे पहले। फॉर एग्जाम्पल हेजिंग कौन बंदा करता है जिसके पास ऑलरेडी रिस्क है, वो अपनी रिस्क को कम करना चाहता है। तो रिस्क है इसका मतलब क्या है, फॉर एग्जाम्पल मैंने रिलायंस का शेयर खरीद के मेरे पास रखा हुआ है, मेरे पास एक रिलायंस का शेयर मैंने खरीदा था, वो मेरे पास है। आज के दिन मार्केट में रिलायंस के शेयर की प्राइस है थाउजेंड। अभी मैंने कहीं पर भी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की बात नहीं करी है, ठीक है, नॉर्मल शेयर की बात करी है। मैंने रिलायंस का शेयर खरीदा था और वो आज मेरे पास रखा हुआ है और आज के दिन उसकी मार्केट में प्राइस है थाउजेंड। लेकिन अब मुझे डर लग रहा है, क्या डर लगेगा बताओ? जिसके पास शेयर है रिलायंस का उसको क्या डर लगेगा? प्राइस बढ़ने का डर लगेगा कि गिरने का? मेरे पास ऑलरेडी है शेयर, तो किस चीज़ का डर लगेगा? बढ़ने का नहीं, गिरने का। मेरे पास शेयर है, प्राइस बढ़े आज हज़ार रुपया कल ग्यारह सौ, मुझे तो फ़ायदा है ना, जितनी बढ़ेगी मैं तो खुश होता जाऊँगा और जितनी गिरेगी मैं उतना ही डिप्रेशन में चला जाऊँगा। तो मुझे डर क्या है? प्राइस गिरने का डर है। तो अब मैं क्या करूंगा, अब आप मेरे को डर किस चीज़ का लग रहा है? प्राइस गिरने का। तो मैं अपने आप को हेज करना चाहता हूँ, अपनी रिस्क को कम करना चाहता हूँ, जो रिस्क है उसको ख़त्म करना चाहता हूँ, उसे हम हेजिंग बोलते हैं। अब मुझे हेजिंग करनी है तो सिंपल सा है, मैं स्टॉक मार्केट में जाऊँगा और स्टॉक मार्केट को बोलूँगा कि रिलायंस के शेयर पे जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है उसे शॉर्ट कर दो, उसे शॉर्ट कर दो। मतलब मेरे पास स्टॉक में कौन सी पोजीशन है, मैंने परचेस करके रखा हुआ है, परचेस को हम क्या बोलते हैं, लॉन्ग पोजीशन। तो स्टॉक में मेरे पास लॉन्ग पोजीशन है ना, उसकी अपोजिट पोजीशन उसके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में क्रिएट कर लो, उसकी अपोजिट पोजीशन आप स्टॉक उसके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में क्रिएट कर लो, आपकी सारी रिस्क खत्म हो जाएगी, ठीक है। हेजर कभी भी प्रॉफिट के लिए काम नहीं करता है। इसको ये बंदा क्या बोलता है, मुझे प्रॉफिट नहीं चाहिए लेकिन मुझे लॉस भी नहीं चाहिए, मुझे जीरो वाली सिचुएशन चाहिए, ठीक है। हेजर हमेशा याद रखना, आप बोलोगे कि सर यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन और, और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर ली, इससे जब हम आ, पूरे डिटेल लेक्चर में देखते हैं तो कंक्लूजन निकलता है एग्जाम्पल के साथ। जब अपन ने देखा था कंक्लूजन ये निकल के आया था, इसको ना प्रॉफिट हो रहा है ना लॉस, तो इसको चाहिए भी यही होता है। हेजर को मार्केट से कमाना नहीं है, इसको मार्केट की रिस्क से बचना है, ठीक है। मार्केट में जो रिस्क है उससे बचना है बस सिर्फ इसको, इसको नुकसान भी नहीं चाहिए, फायदा भी नहीं चाहिए। तो ये क्या करेगा, जिस चीज में लॉन्ग, जिस शेयर को इसने खरीद के रखा हुआ है उसके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में ये शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर लेगा, यानी अपोजिट एक्शन ले लेगा। अब ऐसे ही दूसरा देखो इसमें सिनेरियो क्या हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास रिलायंस का शेयर था और अभी अभी मैंने हज़ार रुपये में बेच दिया, अभी प्राइस मार्केट में हज़ार थी और अभी अभी मैंने बेच दिया। पाँच मिनट बाद मुझे रियलाइज़ हुआ यार मैंने गलती कर दी। क्यों गलती कर दी? गलती कर दी, मैंने अभी अभी शेयर बेचा और गलती कर दी। क्यों करी होगी गलती, मुझे ऐसा क्यों रियलाइज हो रहा है? क्योंकि मुझे अब लग रहा है कि प्राइस बढ़ेगी, गिरने वाली होगी तो गलती नहीं है, फिर तो बढ़िया है, मैंने हज़ार में बेच दिया, अगले एक मिनट बाद नौ सौ की प्राइस हो गई तो मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन मुझे गलती कब रियलाइज हुई, मुझे लग रहा है कि यार प्राइस बढ़ेगी, मैंने जल्दबाजी में गलत बेच दिया, अभी प्राइस इसकी और बढ़ेगी।
तो यानी अब मुझे वापस रिस्क लग रही है। अब मैं क्या करूँ, मैंने क्या कौन सी पोजीशन करी है स्टॉक के अंदर, सेल किया है यानी शॉर्ट पोजीशन। तो इसी रिलायंस के शेयर के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में, रिलायंस के शेयर के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में मैं कौन सी पोजीशन क्रिएट कर लूँगा, अब लॉन्ग पोजीशन, मेरी रिस्क खत्म हो जाएगी। सिंपल सी बात है, लॉन्ग पोजीशन क्यों क्रिएट करा उसके पीछे रीजन भी समझो। मुझे प्राइस गिरने का, किसका प्राइस बढ़ने का डर लग रहा है, प्राइस बढ़ने का डर लग रहा है, प्राइस बढ़ना यानी अपसाइड बैटिंग, और अपसाइड बैटिंग किसमें होती है, लॉन्ग पोजीशन, ठीक है, क्योंकि अभी अभी बेचा है तो प्राइस बढ़ने का डर लग रहा है। तो अपोजिट एक्शन ले लो, पीछे इसके सबके पीछे लॉजिक क्या है वो मैंने एक्सप्लेन किया है, कोशिश करिए समरी में आपको समझा पाऊँ, अदरवाइज तो आप समझते हो कि ये चैप्टर क्या चीज़ है। इसके बाद देखो दूसरा तरीका है हेजिंग यूजिंग इंडेक्स फ्यूचर्स, यानी मार्केट इंडेक्स का क्या मतलब होता है। देखो इंडेक्स का मतलब है मार्केट। सर मार्केट का क्या मतलब है, हमने हर चैप्टर में पढ़ा है, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में, पोर्टफोलियो में, मार्केट, मार्केट के रिटर्न, मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन। मार्केट होता क्या है समझो, मार्केट कुछ भी नहीं है, मार्केट वास्तव में कोई चीज़ है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती। मार्केट कुछ चीज़ों का कॉम्बिनेशन है। आप एनएसई और बीएसई दो स्टॉक एक्सचेंज है जहाँ ट्रेडिंग करते हो, ठीक है, वहाँ पे बहुत सारी कंपनीज के शेयर्स लिस्टेड है और उनमें आप कमाई करते हो, जो भी करते हो। अब एनएसई पर क्या होता है, एक निफ्टी करके चीज़ होती है और बीएसई पर एक सेंसेक्स करके चीज़ होती है। यही मार्केट है। निफ्टी और सेंसेक्स को ही आप इंडेक्स बोलते हो और ये इंडेक्स ही मार्केट है। निफ्टी और सेंसेक्स की रिटर्न ही मार्केट रिटर्न होती है और निफ्टी और सेंसेक्स के स्टैंडर्ड डेविएशन ही मार्केट स्टैंडर्ड डेविएशन होते हैं। तो सर ये क्या है निफ्टी और सेंसेक्स? निफ्टी और सेंसेक्स भी अपने आप में कोई चीज़ नहीं है। निफ्टी क्या है, एनएसई पर जितनी भी सिक्योरिटीज है उसमें से निफ्टी क्या करता है, टॉप फिफ्टी कुछ कंपनीज ले लेता है, उनकी रिटर्न का एवरेज करके आपको बता देता है, वो है निफ्टी। सेम बीएसई जो करता है वो सेंसेक्स का नाम दे देता है, बस यही है आपका मार्केट। तो मार्केट, इंडेक्स, निफ्टी, सेंसेक्स, ये चार वर्ड दिखे, चारों का मीनिंग सेम है, मार्केट, इंडेक्स, निफ्टी, सेंसेक्स। समझ में आ गया होगा आपको। अब देखो मार्केट के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट यानी निफ्टी या सेंसेक्स के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू मैं हेज करूं मेरी रिस्क, इसका क्या मतलब है? मतलब मैंने रिलायंस का शेयर खरीद के रखा हुआ है तो मुझे डर लग रहा है, रिस्क, हेजर हमेशा रिस्क के लिए काम करता है, इसको डर लग रहा है, क्या डर लगेगा खरीद के रखा हुआ है तो कहीं प्राइस गिर ना जाए, प्राइस गिरने का डर लग रहा है। तो सर सिंपल सा है कि रिलायंस के शेयर के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में आप खरीद के रखा हुआ है, लॉन्ग पोजीशन है तो उसमें शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर लो, आपका डर खत्म हो जाएगा। ये तो रिलायंस के शेयर की बात है। रिलायंस बड़ी कंपनी है, इसके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट पे सट्टा, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, एक सट्टा लगाने का इक्विपमेंट है। अब इसका एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं। इंडिया और पाकिस्तान का मैच हो रहा है, इंडिया में जिस दिन इंडिया पाकिस्तान का मैच होगा ना उस दिन हर गली में दस लोग मिल जाएंगे सट्टा लगाने वाले। करेक्ट बात है, ये आप एग्री करोगे इससे, ठीक है। वहीं अब देखो आज के दिन एक मैच चल रहा है, आयरलैंड और आइसलैंड कोई दो कंट्रीज हैं। इंडिया में एक परसेंट पॉपुलेशन को भी नहीं पता होगा कि आज के दिन कोई ऐसी कंट्रीज के बीच मैच भी चल रहा है क्या, बताओ पता होगा क्या? कोई जानता भी नहीं है ऐसी कंपनीज को, ऐसी कंट्रीज को। कोई बहुत ज़्यादा क्रिकेट का शौकीन होगा ना वो उसको पता होगा कि भाई ऐसी कोई कंट्री, कंट्रीज का मैच चल रहा है आज के दिन, ठीक है, कोई नॉर्मल मैच चल रहा है।
तो ऐसे केस में मतलब सट्टा लगाने वालों की कोई लोग मिलेंगे नहीं, कोई जानते ही नहीं, तो सट्टा कौन लगाएगा उन कंट्रीज़ के ऊपर? उन कंट्रीज़ के ऊपर सट्टा कौन लगाएगा जिनको यही नहीं पता मैच भी हो रहा है, वो कोई कंपनी, वो कोई कंट्री एग्जिस्ट भी कर रही है, वो कोई क्रिकेट मैच भी चल रहा है आज के दिन, तो उन पर सट्टा लगाने वाले भी नहीं मिलेंगे। और इंडिया पाकिस्तान पे आज के दिन इंडिया में बहुत सारे लोग मिल जाएंगे सट्टा लगाने वाले। तो सेम चीज़ ये स्टॉक मार्केट में भी होते हैं। रिलायंस ऐसी कंपनी है जिसके बारे में हर बंदा जानता है, तो स्टॉक मार्केट को भी पता है इस पे सट्टा लगाने वाले भी बहुत लोग आएंगे, तो वो रिलायंस का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट तो ट्रेड करवाएगा स्टॉक मार्केट। और ऐसे ही एक रोड छाप रामलाल कंपनी है, रामलाल एंड कंपनी, उसका बेचारे को कोई जानता ही नहीं है, ठीक है, बहुत बढ़िया प्रोडक्ट बनाता है पर उसको कोई जानता ही नहीं है, फिर भी वो कंपनी भी उस स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, लेकिन उसको कोई जानता नहीं, तो बताओ उस पर कोई सट्टा लगाना चाहेगा क्या नहीं? तो क्या स्टॉक मार्केट उस पर सट्टा खिलवाएगा लोगों को? नहीं, उस पर सट्टा नहीं खिलवाएगा तो उसका क्या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा? रामलाल कंपनी का क्या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा स्टॉक मार्केट में? नहीं मिलेगा, सिंपल सी बात है। तो अब मैंने रामलाल कंपनी के कुछ शेयर्स खरीद के रखे हुए हैं, लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करी हुई है। अब मुझे डर लग रहा है इसके शेयर की प्राइस गिरेगी, तो अब मुझे हेजिंग करनी है। अब आप बोलोगे sir hedging using stock future कर लो, इसके शेयर जाओ स्टॉक मार्केट में बोलो कि रामलाल कंपनी के शेयर का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट कर दो। स्टॉक मार्केट बोलेगा भाई इसके कोई फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल नहीं है, हम इस पर सट्टा नहीं खिलवाते। अब ऐसे केस में क्या करें, यानी इसकी रिस्क तो हेज हो ही नहीं सकती। इसके लिए दूसरा तरीका है, इसके लिए आप क्या करो, मार्केट फ्यूचर्स, जिसका कोई नहीं होता उसका मार्केट होता है, ठीक है। तो इसकी रिस्क को हेज करने के लिए इंडेक्स के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स के थ्रू हम हेजिंग करेंगे। मार्केट, मार्केट सबके लिए बना है क्योंकि मार्केट कॉमन है, मार्केट पूरे बीएसई, सेंसेक्स, एनएसई का एक कंपोनेंट है, पूरा एवरेज कंपोनेंट है, तो उसके थ्रू हम हेजिंग करेंगे। यानी हमें मार्केट के निफ्टी या सेंसेक्स के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को बाय या सेल कर कर इसकी रिस्क को हेज करना है। बीएसई या सेंसेक्स के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को बाय या सेल कर कर इसकी रिस्क को हेज करना, और होगी, क्यों होगी, ऐसा क्यों होगा? तब बीएसई के यानी सेंसेक्स, सेंसेक्स को मैं अगर शॉर्ट करता हूं तो इसकी रिस्क कैसे हेज होगी? इसमें जो मैंने लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करी है, सेंसेक्स को शॉर्ट करने से कैसे हेज होगी? इसको शॉर्ट कर, इसके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को शॉर्ट करता तो समझ में आता, सेंसेक्स से कैसे हेज होगी? तो होगी क्योंकि मार्केट और सिक्योरिटी में रिलेशन होता है, दोनों एक साथ चलते हैं, ठीक है, दोनों में कुछ ना कुछ रिलेशन होता है, क्योंकि सिक्योरिटी है तो ही मार्केट है, अदरवाइज मार्केट नहीं है। मैंने बोला मार्केट कोई अलग सी चीज़ है ही नहीं, वो इन्हीं सिक्योरिटी के एक एवरेज रिटर्न को रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है। वो जो टॉप कंपनीज होती हैं जो स्टॉक मार्केट में निफ्टी सेंसेक्स आप समझते हो, यानी मार्केट और सिक्योरिटी में कहीं ना कहीं कुछ रिलेशन होता है, और जहां रिलेशन होता है वहां रिलेशन वाली चीज़ दूसरी चीज़ को हेल्प करती है, ठीक है ना। आपका अगर भाई है तो वो आपको हेल्प करता है, आप दोनों अलग अलग हो, लेकिन कभी आप मुसीबत में फंस जाओ तो वो आपको हेल्प करता है। जैसे मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, अनिल अंबानी बेचारा बर्बाद हुआ तो मुकेश अंबानी ने हेल्प करी, ठीक है, अपना ही भाई है। तो वही वाली चीज़ है, मार्केट और सिक्योरिटी भाई भाई है, ये आपस में हेल्प करते हैं एक दूसरे की। तो अब रामलाल कंपनी की हेजिंग करनी है इसकी सिक्योरिटीज़ की मुझे, तो मार्केट के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट से हो सकती है। अब फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के बारे में एक और चीज़ समझो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कभी भी पर्टिकुलर अमाउंट में इनकी हेजिंग नहीं होती। फॉर एग्जांपल मैंने रामलाल कंपनी के एक लाख रुपए के शेयर्स खरीद रखे थे, तो मैं अब बोलूँ कि मुझे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट सेल करने हैं एक लाख रुपए के, तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कभी भी अमाउंट में ट्रेड नहीं होते, ये नंबर में ट्रेड होता है, कितने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट आपको ट्रेड करने हैं, ठीक है, ये नंबर्स में ट्रेड होते हैं, इन्हें हेज रेशियो भी बोल दिया जाता है।
अब देखो नंबर में ट्रेड कैसे होंगे, हमें नंबर निकालना है। तो एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मान लो पाँच हज़ार रुपये का है, आपको कितने वैल्यू के शेयर की हेजिंग करनी है, एक लाख रुपए की। वैल्यू ऑफ शेयर या पोर्टफोलियो जिसको आपको हेज करना है उसकी वैल्यू डिवाइड बाई फाइव थाउजेंड, आपके पास नंबर आ जाएंगे। एक लाख डिवाइड बाई फाइव थाउजेंड करा तो कितने आ गए, ट्वेंटी। आपको ट्वेंटी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लेने चाहिए। बाय या सेल वो डिसीजन अभी हम देखेंगे, लेकिन आपको नंबर पता चल गया। क्या ये सही नंबर है? नहीं, ये सही नंबर नहीं है। समझो यहाँ पे नंबर आपने देखा, वैल्यू एक लाख को पाँच हज़ार से डिवाइड किया तो बीस आ गया, तो सर सही तो है, इसमें गलत क्या है? गलत सिर्फ एक चीज़ है, ये रामलाल कंपनी के शेयर थे और जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है वो मार्केट का है, तो कुछ तो फर्क है ना। हो सकता है रामलाल कंपनी के शेयर में आठ परसेंट रिटर्न मिलती है लेकिन मार्केट में बारह परसेंट रिटर्न मिलती है, डिफरेंस तो होगा ही ना। ऐसा कभी बहुत रेयर केस में होता है कि सिक्योरिटी और मार्केट की रिटर्न सेम है, स्टैंडर्ड डेविएशन सेम है, वरना कुछ ना कुछ फर्क होता है। और मार्केट और सिक्योरिटी के बीच में जो रिलेशन होता है उसे कौन रिफ्लेक्ट करता है? बीटा। आपने पढ़ा होगा बीटा। बीटा किसको रिफ्लेक्ट करता है? मार्केट और उस पर्टिकुलर सिक्योरिटी जिसको आप हेज कर रहे हो उसके बीच में रिलेशन को कौन रिप्रेजेंट करता है? बीटा रिप्रेजेंट करता है। तो वैल्यू ऑफ शेयर या पोर्टफोलियो लिया था, वैसे ही अब हम मल्टीप्लाई कर देंगे बीटा ऑफ शेयर या पोर्टफोलियो से। Multiply by beta of share या पोर्टफोलियो से क्यों मल्टीप्लाई किया? क्योंकि बीटा हमारा रिफ्लेक्ट कर रहा है उस पर्टिकुलर शेयर या पोर्टफोलियो के रिलेशन को मार्केट के साथ, ठीक है। क्योंकि हमने मार्केट के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट से हम इसकी हेजिंग कर रहे हैं तो बीटा आपको यहाँ पे काम में आएगा। बाकी अपन डिटेल्ड कैलकुलेशन पूरे लेक्चर में देखते हैं, यहाँ पे अपन वो नहीं देखने वाले क्यों आया बीटा, कैसे आया, एक शॉर्ट में मैंने आपको समझाने की कोशिश करी। इसके बाद मैंने माइनस किया रिक्वायर्ड बीटा, ये क्या चीज़ है? अब देखो आप वन लाख डिवाइड बाई फाइव थाउजेंड किया मैंने, multiply by beta suppose one point two है तो वन पॉइंट टू से मैंने मल्टीप्लाई किया, मेरे पास नंबर ऑफ कॉन्टैक्ट आ जाएंगे। लेकिन कई बार हम बीटा में से पहले माइनस करते हैं रिक्वायर्ड बीटा, जो कि जनरली जीरो अज्यूम किया जाता है। तो बीटा देखो आपको बताता क्या है, पहले ये समझो। बीटा आपको बताता है कि मार्केट के कंपैरिजन में सिक्योरिटी में कितनी रिस्क है। बीटा आपको रिस्क बताता है। बीटा क्या बताता है? रिस्क बताता है। तो हेजर क्या करना चाहता है? अपनी रिस्क को कम करना चाहता है। तो बीटा को क्या करना चाहेगा वो? कम से कम। बीटा कम से कम यानी जीरो। बीटा को क्या करना चाहेगा? जीरो। तो रिक्वायर्ड बीटा जनरली मेरा क्या होगा? जीरो, क्योंकि मैं अपनी रिस्क को कम करना चाहता हूँ। तो हमेशा ये जीरो होता है, इसको इसलिए कभी लिखा भी नहीं जाता है। लेकिन किसी क्वेश्चन में बोल दिया कि जो हेजर है, मिस्टर ए हेजर है एक पर्सन, वो अपने बीटा को पॉइंट टू पर मेंटेन करना चाहता है, जीरो पॉइंट टू पर मेंटेन करना चाहता है, यानी उसका रिक्वायर्ड बीटा कितना है? पॉइंट टू। यानी सभी पर्सन अपनी रिस्क को पूरी तरह खत्म नहीं करना चाहते। आपको एक कंसेप्ट पता होना चाहिए, रिस्क खत्म हो गई तो प्रॉफिट भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। Higher the risk higher the return, lower the risk lower the return, ये आपको पता है। तो हेजर को प्रॉफिट भी नहीं चाहिए, लॉस भी नहीं चाहिए। पर मेरे मन में यार थोड़ा सा लालच आ गया, मैंने सोचा यार मैं पूरी रिस्क बियर नहीं कर सकता, वरना एक लाख रुपए पूरे भी डूब सकते हैं जो मेरा शेयर पोर्टफोलियो उसकी पूरी वैल्यू। लेकिन मैंने सोचा मैं थोड़ी रिस्क तो बियर कर सकता हूँ ना, दस पंद्रह हज़ार रुपये जितनी। तो मैंने अपना बीटा मेंटेन करने के लिए सोचा, मैं सोचता मैंने सोचा पॉइंट टू या पॉइंट थ्री बीटा मेंटेन कर लेते हैं, बाकी के को हेज कर लेते हैं, तो मेरा रिक्वायर्ड बीटा कितना हो जाएगा? पॉइंट टू या पॉइंट थ्री। समझ में आया? तो फॉर्मूला समझ में आया, अच्छी बात है, अदरवाइज ये याद करो, ये फिट करो, नंबर ऑफ फ्यूचर कॉन्टैक्ट आ जाएंगे।
अब इस फॉर्मूला से रिलेटेड डिटेल्स देखो। प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का क्या मतलब है, एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस कितनी है। एक कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या है, कॉन्ट्रैक्ट में ना लॉट साइज होती है, एक लॉट फिक्स होते हैं। यानी फॉर एग्जांपल अभी हम फ्यूचर फॉरवर्ड इनको भूल जाते हैं। नॉर्मली अगर मैं रिलायंस का शेयर खरीदने जाता हूँ तो आपको बताया जाता है मिनिमम लॉट साइज है 50, यानी कम से कम 50 शेयर आपको खरीदने पड़ेंगे। सेम ऐसा ही फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में भी होता है, मिनिमम 50 फ्यूचर लेने पड़ेंगे, उससे एक कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। मिनिमम 50 फ्यूचर में एक कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। तो एक कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस क्या होगी, एक फ्यूचर की price multiply by lot size. यानी जिस चीज़ से हम डिवाइड कर रहे थे प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, हमें तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ही निकालने थे, तो प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कैसे आएगी, एक एक पर्टिकुलर फ्यूचर की प्राइस मल्टीप्लाई बाय और एक कॉन्ट्रैक्ट में कितनी लॉट साइज है। एक फ्यूचर मान लो सौ रुपये का है और लॉट साइज है पचास, तो कितना हो गया पाँच सौ, तो प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगी पाँच सौ। समझ में आ गया, ये चीज़ है। फ्यूचर प्राइस कैसे पता चलेगी, फ्यूचर प्राइस मार्केट में होती है कोटेड, तो क्वेश्चन में अगर कोटेड मार्केट प्राइस दे रखी है फ्यूचर की, वो काम में ले लो। अगर क्वेश्चन में कोटेड मार्केट प्राइस फ्यूचर की नहीं दे रखी तो आपको थियोरिटिकल प्राइस कैलकुलेट करनी पड़ेगी फ्यूचर की, और वही आप अज्यूम कर लोगे कि मार्केट प्राइस है। ठीक है, कोटेड प्राइस दे रखी है वो यूज में ले लो क्योंकि वही आनी चाहिए, उसी पे तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होगा। और अगर वो नहीं दे रखी हो तो थियोरिटिकल प्राइस कैलकुलेट करो। थियोरिटिकल प्राइस कैसे कैलकुलेट करेंगे, ऊपर हमने अभी टॉपिक देखा था जिसमें नाइन फार्मूलाज थे, उसके जरिए हम थियोरिटिकल प्राइस कैलकुलेट कर लेंगे और उसी को अज्यूम कर लेंगे मार्केट प्राइस और इस फार्मूला में यूज में ले लेंगे। ठीक है, जिससे कि हम प्राइस ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट निकाल सकें। आईसीआई के क्वेश्चन में ये अजम्पशन आपको लेके चलनी है। चलिए इसके बाद रिक्वायर्ड बीटा जनरली जीरो कंसीडर किया जाता है। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला हुआ तो रिक्वायर्ड बीटा कितना होगा, जीरो। क्या रीजन है बता दिया। अब देखो डिसीजन कैसे लोगे, मान लो आपके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट आ गए twenty, number of future contract इस फॉर्मूला में डालने के बाद आ गए ट्वेंटी। अब फ्यूचर बाय करना है कि सेल करना है, डिसीजन बाय या सेल का होता है, तो ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट्स बाय करें कि ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट सेल करें, तो उसका डिसीजन कैसे लोगे, इसके पीछे लॉजिक होता है, लॉजिक को अभी नहीं बता रहा, ये समझो, क्योंकि लॉजिक के लिए फिर पूरा एक एग्जांपल लेना पड़ता है जो रिवीजन लेक्चर में पॉसिबल नहीं है। अब देखो शेयर या पोर्टफोलियो का पॉजिटिव बीटा है, जिस शेयर या पोर्टफोलियो की रिस्क को आप हेज कर रहे हो, रामलाल कंपनी के शेयर की रिस्क को हेज कर रहा था, अगर इसका बीटा पॉजिटिव है, रामलाल कंपनी का बीटा अगर पॉजिटिव है तो आप देखो रामलाल कंपनी में आपने क्या कर रखा था, लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर रखी थी, रामलाल कंपनी के शेयर खरीद रखे थे ना, तो मार्केट के जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है इंडेक्स फ्यूचर उनको बेच दो, जो नॉर्मल हमने किया था, अपोजिट एक्शन ले लो। और अगर आपने अभी अभी रामलाल कंपनी के शेयर बेचे, अब आपको रिस्क हेज करनी है तो इधर शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करिए, तो मार्केट के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में आप कौन सी पोजीशन क्रिएट करोगे, इंडेक्स फ्यूचर में लॉन्ग पोजीशन। लेकिन अगर शेयर या पोर्टफोलियो जिसकी रिस्क को हेज कर रहे हो उसका बीटा नेगेटिव है, तो ऐसे केस में आपके पास स्टॉक के अंदर लॉन्ग पोजीशन है, यानी रामलाल कंपनी के स्टॉक में मेरे पास लॉन्ग पोजीशन है, मैंने खरीद के रखे हुए हैं और इसका बीटा नेगेटिव है, तो मुझे मार्केट के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को क्या करना पड़ेगा, खरीदना पड़ेगा लॉन्ग पोजीशन, मतलब उसमें भी लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करनी पड़ेगी अगर बीटा नेगेटिव है तो। और अगर मैंने रामलाल कंपनी के शेयर अभी बेचे हैं तो मार्केट के इंडेक्स फ्यूचर में भी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करनी पड़ेगी, बेचने वाली पोजीशन, अगर बीटा नेगेटिव है तो। यह डिसीजन आपको लेना रहेगा इस तरीके से। इसके बाद कई बार आपको दिया होता है पोर्टफोलियो दे रखा होता है, एक मिस्टर ए है जिसके पोर्टफोलियो में investment in shares of A limited, investment in shares of B limited और कैश एंड बैंक बैलेंस दे दिया। तो अब आप बताओ पोर्टफोलियो को पूरे को हेज करना है। शेयर्स में ए लिमिटेड के शेयर्स में उसने वन लाख का इन्वेस्टमेंट कर रखा है, बी लिमिटेड के शेयर्स में फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट कर रखा है और ट्वेंटी थाउजेंड का कैश है। टोटल पोर्टफोलियो की वैल्यू कितनी है? One lakh plus fifty thousand plus twenty thousand, यानी वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। पर हेज कितने अमाउंट को करना है? Only one lakh fifty thousand. Cash या बैंक बैलेंस कभी भी हेज नहीं होता। या कैश बैंक बैलेंस में कभी गिरावट होती है क्या? कभी वैल्यू गिरती है क्या कैश बैंक बैलेंस की? कभी वैल्यू नहीं गिरती। पाँच सौ का नोट है, पाँच सौ रुपये में ही चलेगा, चाहे तीन साल बाद चलाओ चाहे चार साल बाद चलाओ। टाइम वैल्यू ऑफ मनी उन सब फैक्टर्स को कंसीडर नहीं करे, नॉर्मल बता रहा हूँ वो वैल्यू कितनी है। पाँच सौ का नोट पाँच सौ में चलेगा जब तक मोदी जी डिमोनेटाइजेशन ना कर दें, ठीक है, वो एक अलग बात हो गई, अदरवाइज उतने में ही चलने वाला है। Beta of cash bank balance, जिस चीज़ में रिस्क ही नहीं है, जिस चीज़ में कोई रिस्क ही नहीं है तो उसको हैज क्या करे? हैजिंग का मतलब क्या होता है? रिस्क से फ्री होना, रिस्क को खत्म करना। तो रिस्क ही नहीं है तो रिस्क नहीं है तो हेजिंग भी नहीं करेंगे। और जिस चीज़ में रिस्क नहीं है उसे हम क्या बोलते हैं? रिस्क फ्री सिक्योरिटी, यानी कैश बैंक बैलेंस क्या है? रिस्क फ्री आइटम है। और रिस्क फ्री आइटम का बीटा क्या होता है? जीरो। बीटा किसे रिप्रेजेंट करता है? रिस्क को। जब किसी चीज़ में रिस्क ही नहीं है तो उसका बीटा क्या होगा? जीरो। अब देखो इस चैप्टर के अंदर बीटा कई क्वेश्चन में बीटा दिया होगा और बहुत सारे आपको कैलकुलेशंस करनी पड़ती हैं, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस अपने फुल लेक्चर्स में जब अपने करे भी थे अपने सारे क्वेश्चंस। तो बीटा का एक बेसिक, बीटा का जो कंसेप्ट होता है उसके बेस पे एक फॉर्मूला बनता है, वो फॉर्मूला आपको पूरे चैप्टर में काम में आने वाला है। इस फॉर्मूला को माइंड में फिट रखना। बीटा आपको क्या बताता है कि मार्केट अगर टेन परसेंट चेंज हुआ तो कंपनी का जो पर्टिकुलर कंपनी है इसके शेयर की वैल्यू में क्या चेंज आएगा। मार्केट अगर टेन परसेंट से बढ़ा तो रिलायंस कंपनी के शेयर की वैल्यू बढ़ेगी या गिरेगी कितने परसेंट से, ये बताता है बीटा, यानी मार्केट के कंपैरिजन में कितना चेंज आएगा। तो इसको हम अगर फॉर्मूला में लिख दें, जो बात मैंने भी आपको बोली, तो वो कैसे बनेगी? Percentage change in value of share या portfolio divide by percentage change in value of market. और ये फॉर्मूला माइंड में फिट रख लेना, इस चैप्टर में बहुत ज़्यादा काम में आने वाला है। इस चैप्टर में बीटा के बाकी फॉर्मूला कुछ भी काम में नहीं आएंगे जो पोर्टफोलियो चैप्टर में आप देखते हो। इस चैप्टर में ये फॉर्मूला आपके बीटा का काम में आने वाला है। इसके बाद नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स जो आपने कैलकुलेट करे, अगर मान लो वो डेसिमल्स में आ गए, मान लो आपका आया ट्वेंटी पॉइंट फाइव सेवन, तो आप जो डेसिमल है उसको राउंड ऑफ करोगे अपर कॉन्ट्रैक्ट में, यानी ट्वेंटी पॉइंट फाइव सेवन आया तो ट्वेंटी वन कॉन्ट्रैक्ट। आप स्टॉक एक्सचेंज को ऐसे नहीं बोलोगे भैया ट्वेंटी पॉइंट फाइव सेवन कॉन्ट्रैक्ट देना, वो डेसिमल में नहीं देता, वो या तो ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट देगा या ट्वेंटी वन। अगर ट्वेंटी पॉइंट फाइव सेवन आया तो बताओ मैं ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट करूँगा तो मेरी रिस्क हैज हो जाएगी जितनी मुझे करनी थी, नहीं होगी, पर ट्वेंटी वन करूँगा तो हो जाएगी। समझ में आया? क्योंकि ट्वेंटी करूँगा तो पॉइंट फाइव सेवन कॉन्ट्रैक्ट जितनी रिस्क रह जाएगी। और अगर मान लो मेरा आया twenty point one twenty point one two contract, twenty point one two, तो अब जनरली हम राउंड ऑफ करते हैं तो आप बोलोगे तब पॉइंट फाइव जीरो से कम है तो ट्वेंटी में ही कर लो, ठीक है, ट्वेंटी कॉन्ट्रैक्ट बना लो, ट्वेंटी वन मत करो। पर यहाँ पे हमें अपर साइड राउंड ऑफ करना है, क्यों? वही रीज़न है। ट्वेंटी वन करने से क्या होगी, पूरी रिस्क हैज होगी, लेकिन ट्वेंटी अगर कर लिए तो पॉइंट वन टू कॉन्ट्रैक्ट जितनी रिस्क रह जाएगी, इसलिए हमेशा अपर साइड में राउंड ऑफ होगा, चाहे twenty point zero one, twenty point zero one answer आ गया तो भी ट्वेंटी वन। लेकिन आईसीआई कई बार क्या है, इस पर कुछ भी ले लेता है, तो इस केस में आप है ना एक सिंपल सी चीज़ कर सकते हो, जब आंसर निकालोगे ट्वेंटी पॉइंट वन टू आया तो उसके बाद आप लिख दो ट्वेंटी और ट्वेंटी वन कॉन्ट्रैक्ट, ट्वेंटी और twenty one contract, that is that is का सिंबल लगा के ट्वेंटी और ट्वेंटी वन कॉन्ट्रैक्ट, जैसा कि आईसीआई भी यही चीज़ करता है इसके अंदर, ठीक है, क्योंकि आईसीआई को बेचारे को खुद को क्लैरिटी नहीं है इस टॉपिक के ऊपर कि क्या करना चाहिए। बाकी करना क्या चाहिए, जनरली अपर साइड में राउंड ऑफ करना चाहिए। चलिए हेजिंग का जो मेन पार्ट था वो कंप्लीट हो गया। अब हेजिंग करने का एक और तरीका होता है, आप अपने पोर्टफोलियो या शेयर जो आपके पास है उसको हेजिंग करने का एक और तरीका होता है। वो तरीका है जिसके ऊपर एक दो क्वेश्चन आए हुए हैं, वो तरीका भी मैंने यहाँ पे नोट करके लिखा है। क्या तरीका है, आपको क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोल दिया जाए ना आपको स्टॉक फ्यूचर के थ्रू हेजिंग करनी ना इंडेक्स फ्यूचर के थ्रू हेजिंग करनी। आपको क्वेश्चन में बोला गया आप अपने पोर्टफोलियो को इस तरीके से हेज करो। पोर्टफोलियो का मतलब मेरे पास बहुत सारी सिक्योरिटीज अलग अलग, A limited, B limited, C limited, D और ई, पांच कंपनीज की मेरे पास सिक्योरिटी है। और आपको बोला गया कि इस तरीके से हेज करो कि आप अपने पोर्टफोलियो की कुछ सिक्योरिटीज़ को बेच दो और उनके बदले रिस्क फ्री सिक्योरिटी एक्वायर कर लो। सिंपल सी बात है, A limited, B limited, C, D, E, ये पांच कंपनीज हैं, ये सारी क्या है, रिस्की है। मतलब मार्केट में जो भी शेयर्स हैं वो सब रिस्की होते हैं, सब में रिस्क होती है। तो अगर मैं मेरे पास मान लो एक लाख रुपए का पोर्टफोलियो है, सब में मैंने पैसा इन्वेस्ट किया ट्वेंटी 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 थाउजेंड, तो मेरे पास एक लाख रुपए का पोर्टफोलियो है। एक लाख रुपए के पोर्टफोलियो में सारे रिस्की हैं, इनमें से अगर मैंने मान लो थर्टी थाउजेंड की सिक्योरिटीज़ बेच दी, रिस्की सिक्योरिटीज बेच दी और उनके बदले थर्टी थाउजेंड की रिस्क फ्री सिक्योरिटी मेरे पोर्टफोलियो में ले आया, मतलब मैंने तीस हज़ार के शेयर बेचे और तीस हज़ार के मैंने रिस्क फ्री सिक्योरिटी एक्वायर कर ली, जो कि हो सकता है मैंने बैंक में इन्वेस्टमेंट किया हो, कहीं पे भी किया हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो रिस्की सिक्योरिटी की जगह अगर रिस्क फ्री लाऊंगा तो बताओ क्या होगी, रिस्क कम होगी। सिंपल सी बात है, रिस्क इतनी थी और रिस्क फ्री इसमें तो कुछ निकाल कर रिस्क फ्री ले आया तो रिस्क थोड़ी तो कम होगी ना। तो वही मेथड है ये कि हम हमारे पोर्टफोलियो में से रिस्की सिक्योरिटीज़ को कुछ बेच दें और उनके बदले रिस्क फ्री सिक्योरिटी ले आएँ, वो मेथड लगाकर आप हेजिंग करो। ऐसा क्वेश्चन में पूरी लाइन आपको एज इट इज देखने को मिलेगी। तो आपको क्या प्रोसीजर फॉलो करना है, तो बस ऐसे क्वेश्चन में सिर्फ एक ही चीज़ हमें कैलकुलेट करनी है, जो पता करनी है वो चीज़ क्या है कि भैया कितनी सिक्योरिटीज़ बेचें या फिर कितनी एक्वायर करें, एक ही बात है। मैं ऐसा बोलूँ रिस्क की सिक्योरिटीज़ कितनी बेचूँ जो पोर्टफोलियो के अंदर है, या फिर मैं बोलूँ रिस्क फ्री कितनी एक्वायर करूँ, एक ही बात है। सिंपल सी बात है ना यार। सोचो मैं मेरे पोर्टफोलियो में से टेन थाउजेंड की सिक्योरिटी बेच रहा हूँ तो खरीद कितने की सकता हूँ रिस्क फ्री टेन थाउजेंड की, इससे ज़्यादा तो खरीद ही नहीं सकता ना, जितनी बेचूंगा उतनी ही खरीदूंगा। तो या तो मैं ऐसा बोलूँ मैं बेचूंगा कितनी या मैं खरीदूंगा कितनी रिस्क फ्री, रिस्क की बेचूं कितनी या फिर रिस्क फ्री खरीदूं कितनी, एक ही बात है। वो पता करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, बस वही पता हो गया तो पूरा क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाता है। तो proportion of securities to be disposed of या फिर proportion of risk free securities to be acquired, ये पता करना है। ये कैसे पता होगा, देखो इसके लिए एक लॉजिकल फॉर्मूला बनता है। रिस्क को कौन डिनोट करता है, बीटा। तो मुझे ये पता करना है कि मेरा रिक्वायर्ड बीटा कितना है। फॉर एग्जांपल अभी मेरे पोर्टफोलियो का बीटा है 1.5, लेकिन मेरे को मेरे पोर्टफोलियो की रिस्क कम करनी है, यानी बीटा कम करना है। फॉर एग्जांपल मेरे को मेरे पोर्टफोलियो की रिस्क करनी है 1.2, ये है मेरा रिक्वायर्ड बीटा। अब कम कैसे करनी है, ना स्टॉक फ्यूचर यूज में लेना ना इंडेक्स फ्यूचर यूज में लेना, मुझे क्या यूज में लेना है, मुझे यूज में लेना है ये वाला मेथड कि कुछ सिक्योरिटीज बेचूंगा उनके बदले रिस्क फ्री सिक्योरिटी खरीदूंगा। तो 1.2 मुझे बीटा चाहिए। अभी बीटा कितना है 1.5। अभी के बीटा किसको रिफ्लेक्ट कर रहा है, अभी की सिक्योरिटीज़ को। तो अभी की सिक्योरिटीज़ का वेट देखो पोर्टफोलियो में कितना होगा बाद में।
बाद में मतलब जब मैं रिस्क फ्री को खरीद लूंगा। तो beta of risk free security multiply by weight of risk free security, जो मेरा पोर्टफोलियो बनेगा। देखो पोर्टफोलियो का बीटा कैसे निकालते हैं, आपने पोर्टफोलियो चैप्टर में देखा था, जितने भी सिक्योरिटीज हैं उनके बीटा को उनके वेट से मल्टीप्लाई कर दो, तो जो पोर्टफोलियो बनेगा उसका बीटा कितना चाहिए, 1.2, वो मैंने सामने लिखा। अब सामने देखो पोर्टफोलियो में क्या क्या होंगी, सिक्योरिटी क्या होगी, रिस्क फ्री, तो beta of risk free multiply by weight of risk free. Beta risk free का हमेशा जीरो होता है, वेट रिस्क फ्री का यही तो हमें पता करना है, तो ये वाली कैलकुलेशन तो जीरो हो जाएगी। ये तो लिखो या मत लिखो, लेकिन लॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने यहाँ पे नोट करी है ताकि आपको फॉर्मूला समझ में आए। Plus existing beta of portfolio जो कि है 1.5, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, रिस्क की सिक्योरिटीज को, जो कि क्या है, 1 minus weight of risk free security. मतलब पूरे पोर्टफोलियो में रिस्की सिक्योरिटीज कितनी है और रिस्क फ्री कितनी है। मान लो मैं बोलूँ 30% रिस्क फ्री है तो रिस्की कितनी होंगी, 70%, तो रिस्की का वेट कितना आएगा, 1 minus weight of risk free security. तो इस तरीके से आप इस कैलकुलेशन से आपके पास क्या निकल के आ जाएगा कि आपके पोर्टफोलियो में रिस्क फ्री सिक्योरिटी कितनी होनी चाहिए, वो निकल के आ जाएगा। फिर आप बता दोगे कितनी बेचोगे और कितनी खरीदोगे, ये हेजिंग हो जाएगी आपकी, ठीक है। इसके बाद देखो दूसरा तरीका, एक आपसे एक तरीके का क्वेश्चन और आता है जो कि कमोडिटी derivatives में जनरली यूज में लिया जाता है। Calculation of hedge ratio if spot and future standard deviation is given. Question में आपको स्पॉट प्राइस का स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा होगा और फ्यूचर प्राइस का स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा होगा और आपको बोला जाएगा हेज रेशियो कैलकुलेट करो। जनरली अगर मैं हेज रेशियो की मीनिंग बोलूँ ना, हेज रेशियो का मतलब होता है बीटा। सिंपल सी बात है, हेज रेशियो का मतलब होता है बीटा। हेज करना है हमें, उसका रेशियो बताओ तो बीटा कितना हमें आ, उसको कम करना है। तो हेज रेशियो का जनरल मीनिंग है बीटा। बीटा का फॉर्मूला याद करो, जो हम पोर्टफोलियो चैप्टर में देखते थे वो फॉर्मूला क्या होता था, standard deviation of security divide by standard deviation of market multiply by correlation between security and market. Same वही फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा है, बस डेटा चेंज हो गया। डेटा में क्या आ गया, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सिक्योरिटी की जगह मैंने लिख दिया standard deviation of change in spot price divide by standard deviation of market की जगह लिख दिया standard deviation of change in future price multiply by correlation between security and market की जगह correlation between change in spot and future price. Same है, मतलब बस सिक्योरिटी की जगह स्पॉट प्राइस और मार्केट की जगह फ्यूचर प्राइस। ऐसा क्यों हुआ, देखो सिक्योरिटी की प्राइस यानी स्पॉट, आज के दिन जो प्राइस आपको मिल रही है, आज के दिन की जो आपको प्राइस दे रखी है वो एक्चुअल में क्या है, आज के दिन की प्राइस तो उसी अंडरलाइंग असेट की प्राइस ही तो है। आज के दिन की आपको बोला रिलायंस के शेयर की प्राइस है 1000, तो वो उस अंडरलाइंग असेट की तो प्राइस है 1000, तो वो सिक्योरिटी की प्राइस ही हो गई। और फ्यूचर प्राइस क्या रिफ्लेक्ट करती है, एक तरीके से मार्केट को रिफ्लेक्ट करी है। फ्यूचर प्राइस आती भी मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से है, तो फ्यूचर प्राइस मार्केट प्राइस को एक तरीके से रिफ्लेक्ट कर रही है। तो इसलिए standard deviation of spot price divide by standard deviation of future price multiply by correlation between spot and future price, ये आप डाल दो, हेज रेशियो आ जाएगा और ये क्वेश्चन भी आपका सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद देखो फ्यूचर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का टॉपिक देख रहे हैं अभी हम डेरिवेटिव के अंदर। एक टॉपिक और आता है types of margin in a future contract. Forward contract sir wording नहीं लिखी आपने अभी तक, जितने भी कैलकुलेशन करवाई, हमें आर्बिट्रेज प्रोसेस सिखाया, थियोरेटिकल प्राइस बताई या फिर हेजर हेजिंग वाला प्रोसेस बताया, सब जगह फ्यूचर और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट दोनों वर्डिंग लिखी, क्योंकि मैंने ही आपको बोला था कि इनकी कैलकुलेशन एक जैसे होती है, बस इनके फीचर्स थोड़े अलग होते हैं जो हम थियोरेटिकल जब पॉइंट ऑफ व्यू से इस चैप्टर को पढ़े थे अपन ने, तब अपन ने डिस्कस किया था।
तो यहाँ पे आपने ऐसा क्यों नहीं लिखा कि type of margin in a future और forward contract? Margin forward contract में नहीं होता, सिर्फ फ्यूचर में होता है। ऐसा क्यों? इसके पीछे रीजन फटाफट से समझो। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट दो पार्टीज के बीच में होता है, ओवर द काउंटर। मैं बैठा हूँ, मेरा दोस्त सामने बैठा है, हमारे बीच में बहस से स्टार्ट हुई और हमने सट्टा लगाया, मैंने बोला प्राइस बढ़ेगी, उसने बोला प्राइस गिरेगी, ठीक है। अब इसमें मार्जिन रखने की क्या रिक्वायरमेंट है? मार्जिन कब रखा जाता है? जब हमें डर हो कि सामने वाला भाग जाएगा, ठीक है। अब मार्जिन यहाँ पे रखेंगे तो किसके पास रखेंगे? मैं सामने वाले के पास रखूँ सौ रुपये का मार्जिन और सामने वाला मेरे पास सौ रुपये का मार्जिन रखे, नील हो गया, इफेक्ट नील हो गया। तो मार्जिन रखने का कोई स्कोप ही नहीं है, दोनों एक ही जगह पे बैठे, सिंपल सी बात है। अगर सामने वाला भाग भी जाएगा तो ठीक है, किसी को कोई नुकसान नहीं हो रहा ना। मैंने बोला था सट्टा लगाते हैं प्राइस बढ़ने का, सामने वाला ने बोला प्राइस गिरेगी। सपोज तीन महीने बाद मैं सट्टा जीत जाता हूँ, सामने वाला हार जाता है, लेकिन मैं उसको फ़ोन करता हूँ, वो उसका फ़ोन स्विच ऑफ है, वो घर छोड़ के भाग गया कहीं पे, ठीक है, क्योंकि वो बुरी तरह सट्टा हार गया था। पर मुझे कुछ नुकसान हुआ गया इस वजह से। अगर वो घर पे मिल जाता तो मुझे कुछ फ़ायदा हो जाता, उसको नुकसान हो जाता। पर अब वो घर पे नहीं मिला, इससे मुझे कुछ नुकसान हुआ, नुकसान नहीं हुआ, बस फ़ायदा भी नहीं हुआ। लेकिन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, स्टॉक एक्सचेंज बीच में एक इंटरमीडिएरी होता है, दो पार्टीज अलग से आती हैं स्टॉक एक्सचेंज के पास। अब स्टॉक एक्सचेंज सट्टा खिलवाता है, मिस्टर ए गया सट्टा लगाने के बाद स्टॉक एक्सचेंज में और मिस्टर बी भी गया स्टॉक एक्सचेंज में सट्टा लगाने के बाद। मिस्टर ए और बी आपस में एक दूसरे को नहीं जानते, ठीक है। जब भी आप फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करोगे स्टॉक एक्सचेंज अपने आप पार्टी ढूंढता है और सट्टा खिलवाता है, लेकिन एक दूसरे को नहीं बताता आपका सट्टा किसके साथ चल रहा है। तो ऐसे केस में आप बताओ क्या हो सकता है। मिस्टर ए ने बोला अपसाइड बैटिंग का और मिस्टर बी डाउन साइड बैटिंग का सट्टा खेल रहा है। लेकिन अब क्या हो सकता है ना, तीन महीने बाद मान लो मिस्टर बी हार जाता है, मिस्टर ए जीत जाता है। मिस्टर ए स्टॉक एक्सचेंज को बोलेगा भैया मैं जीत गया हूँ, मुझे पैसा दे दो। मिस्टर ए क्योंकि मिस्टर बी को तो जानता ही नहीं है, ठीक है। स्टॉक एक्सचेंज बोलेगा रुको भाई साहब मैं तो इंटरमीडिएट हूँ, जो बंदा सट्टा हारा है उससे बात करता हूँ और उससे आपको पैसा दिलवा देता हूँ, मैं कलेक्ट करता हूँ और आपको दे दूंगा। स्टॉक एक्सचेंज ने मिस्टर बी को फ़ोन लगाया, भाई पैसे देने हैं, लेकिन उसने फ़ोन लगाया, फ़ोन आ रहा है स्विच ऑफ, क्योंकि मिस्टर बी विजय माल्या की तरह इंडिया छोड़ के भाग चुका है, ठीक है, पैसे बुरी तरह वो हार चुका है, इंडिया छोड़ के वो फरार है। अब क्या होगा, मिस्टर ए को जैसे स्टॉक एक्सचेंज ने बताया यार वो जो सामने वाली पार्टी है वो तो भाग गई, मिस्टर ए बोलेगा भाई साहब मैं नहीं जानता कुछ भी, मैंने आपके साथ सट्टा खेला है, मैं उसको जानता ही थोड़ा हूँ, आप मुझे पैसा दो। स्टॉक एक्सचेंज अपनी जेब से निकाल के पैसा देगा। मिस्टर ए को तो फ़ायदा हो गया, कोई दिक्कत नहीं। मिस्टर बी भाग गया, वो भी अपना फ़ायदा कर गया, स्टॉक एक्सचेंज बिना बात में नुकसान में रह गया। जबकि स्टॉक एक्सचेंज तो बेचारा इंटरमीडिएरी का काम कर रहा था, उसको तो एक कमीशन से मतलब था जो वो डिसाइड कर लेता है, लेकिन उसको बेचारे को बिना बात में नुकसान हो गया। तो स्टॉक एक्सचेंज इस इस चीज़ से इस चीज़ से बचने के लिए क्या करता है, मार्जिन डिपॉजिट करवा लेता है स्टार्टिंग में। स्टॉक एक्सचेंज बोलता है मिस्टर ए को तू सट्टा खेलना चाहता है पहले मार्जिन जमा करा, मिस्टर बी को बोलेगा तू सट्टा खेलना चाहता है पहले मार्जिन जमा करा। कितना मार्जिन जमा करवाएगा? मार्जिन इतना जमा करवाना चाहेगा ताकि प्राइस जितनी चेंज होती है ना, स्टॉक एक्सचेंज को लगता है कि डेली इतनी इतनी प्राइस चेंज होती है, उतना मार्जिन जमा करवा लेगा। एक एस्टिमेशन रहता है स्टॉक एक्सचेंज वाले को कि प्राइस में इतना इतना चेंज आएगा लगभग, उतना ही मार्जिन जमा करवा लेगा। तो जो मार्जिन जमा करवाता है वो तीन तरीके के हो सकते हैं। सबसे पहला होता है इनिशियल मार्जिन, जो भी आपको बताया, इसे सिक्योरिटी डिपॉजिट बोल दो चाहिए। ये कैलकुलेट कैसे होगा, mu plus three standard deviation ऐसे कैलकुलेट किया जाता है। म्यू का क्या मतलब है, daily absolute change. Stock exchange देखेगा कि डेली एवरेज चेंज कितना आता है प्राइस के अंदर। फॉर एग्जाम्पल रिलायंस के शेयर की प्राइस हज़ार रुपये और आज दिन के एंड पे स्टार्टिंग में जीरो टाइम पे हज़ार रुपये थी, जब मार्केट बंद हुआ तब बारह सौ रुपये हो गई। और इसने कई दस पंद्रह दिनों का एवरेज निकाला तो उसको पता चला जनरली दो सौ रुपये का ही प्राइस में चेंज आता है डेली बेसिस पर। और आपको पता होगा फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मैंने बताया था डेली सेटलमेंट होता है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का, कि आज के दिन मान लो हज़ार रुपये प्राइस थी, आज के दिन के एंड में बारह सौ हो गई, मैंने अपसाइड बैटिंग करी तो स्टॉक एक्सचेंज मेरे अकाउंट में दो सौ रुपये क्रेडिट कर देगा, सामने वाले के में से दो सौ डेबिट कर लेगा क्योंकि वो हार गया डाउन साइड बैटिंग वाला। अगले दिन मान लो प्राइस तेरह सौ हो जाती है तो अब कितना फ़ायदा हुआ, बारह सौ प्रीवियस डे हो गई थी, उसका सेटलमेंट हो गया था, अब तेरह सौ हो गई, बारह सौ माइनस तेरह सौ, सौ रुपये का मुझे फ़ायदा हुआ, मेरे अकाउंट में डालेगा स्टॉक एक्सचेंज और सौ रुपये उसके में से डेबिट कर लेगा। नेक्स्ट डे मान लो प्राइस हो जाती है बारह सौ पचास, यानी प्राइस गिर गई, अब उसको फ़ायदा हुआ कितना, तेरह सौ में से बारह सौ पचास, पचास रुपये का, तो उसके में पचास क्रेडिट कर देगा, मेरे में डेबिट कर देगा पचास। इस तरीके से डेली सेटलमेंट होता है मैच्योरिटी पीरियड तक, तीन महीने का मैच्योरिटी है तो तीन महीने तक, ये आपको पता होना चाहिए। अब इसमें डेली एब्सोल्यूट चेंज ले लेगा, लेकिन डेली एवरेज चेंज तो एवरेज ही है दो सौ रुपये का, कभी मान लो ज़्यादा चेंज आ गया तो क्या होगा, तो स्टॉक एक्सचेंज इससे बचने के लिए क्या करता है, चेंज जो प्राइस है, प्राइस में स्टैंडर्ड डेविएशन कितना आ सकता है, चेंज में स्टैंडर्ड डेविएशन कितना आ सकता है। मैंने देखा दो सौ रुपये का चेंज हो सकता है, लेकिन उसको पता चला स्टैंडर्ड डेविएशन बीस रुपये का हो सकता है, यानी दो सौ बीस रुपये से भी प्राइस चेंज हो सकती है, दो सौ बीस रुपये से भी, ठीक है, दो सौ बीस या एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी से दो सौ बीस, स्टैंडर्ड डेविएशन पॉजिटिव नेगेटिव दोनों काम करता है, यानी बीस रुपये का स्टैंडर्ड डेविएशन भी है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी कलेक्ट करेगा। तो daily absolute change plus standard deviation पर, पर स्टॉक एक्सचेंज अपने आप को पूरा सेफ रखना चाहता है। सिंपल सा बात है यार, स्टॉक एक्सचेंज इंटरमीडिएट का काम कर रहा है, ये कभी भी नुकसान में नहीं रहना चाहता। तो ये क्या करेगा, स्टैंडर्ड डेविएशन का थ्री टाइम्स कर लेता है, बोलता है तुम एक बार इतना पैसा जमा कराओ फिर खेलो सट्टा। अब वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन में भी इतना तो प्राइस में चेंज आएगा नहीं और स्टॉक एक्सचेंज सेफ रहेगा, ठीक है। Mu plus three standard deviation, ये होता है इनिशियल मार्जिन। अब मार्क टू मार्केट मार्जिन क्या होता है ये भी आपको बताया था। डेली सेटलमेंट होता है क्लोजिंग प्राइस पर, और डेली चेंजेस जो भी होते हैं वो इनिशियल मार्जिन अकाउंट में सेटल करे जाते हैं। मैंने दस हज़ार इनिशियल मार्जिन जमा करवाया, मिस्टर बी ने भी दस हज़ार जमा कराया स्टॉक एक्सचेंज के पास। पहले दिन मुझे सौ रुपये का फायदा हुआ तो मेरे अकाउंट में कितना बैलेंस हो जाएगा, दस हज़ार एक सौ रुपये, और मिस्टर बी के में से सौ कट जाएंगे, उसका कितना हो जाएगा नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़। समझ में आया? तो ऐसे डेली सेटलमेंट होता है, कौन से अकाउंट में, इनिशियल मार्जिन अकाउंट में, और जो डेली सेटलमेंट होता है उसे बोला जाता है मार्क टू मार्केट मार्जिन। इसके बाद तीसरा मार्जिन होता है मेंटेनेंस मार्जिन। मेंटेनेंस मार्जिन क्या होता है, स्टॉक एक्सचेंज एक लोअर लिमिट फिक्स कर देता है। स्टॉक एक्सचेंज मैंने बोला अपने आप को बिल्कुल सेफ रखना चाहता है। स्टॉक एक्सचेंज ने बोला तुम दोनों दस दस हज़ार जमा करवाओ मार्जिन इनिशियली, फिर डेली सेटलमेंट होगा, और डेली सेटलमेंट में हो सकता है ना कभी आपका बैलेंस एकदम नीचे हो जाए, आप बुरी तरह हारते जा रहे हो तो आपका बैलेंस कटता चला जाएगा मार्जिन में। तो स्टॉक एक्सचेंज ने बोला जैसे ही आप दोनों में से किसी के अकाउंट में भी बैलेंस चार हज़ार से कम हुआ, आप मतलब मेरे अकाउंट में अगर चार हज़ार से कम हुआ तो आपको वापस अपने अकाउंट में बैलेंस डलवाना पड़ेगा मार्जिन अकाउंट में, कितना, इतना कि वो इनिशियली जो आपने मार्जिन जमा करवाया था उसके बराबर आ जाए, यानी दस हज़ार के बराबर आ जाए। और मिस्टर बी को भी यही बात बोली। अब जैसे जिसके भी अकाउंट में चार हज़ार से जिस दिन बैलेंस कम होगा वो वापस से पैसा जमा करा देगा ताकि उसका बैलेंस वापस से दस हज़ार हो जाए। मेरे अकाउंट में मान लो एट थाउजेंड बैलेंस हो गया, कोई दिक्कत नहीं। सामने वाले के अकाउंट में मान लो एक दिन बैलेंस हो गया थर्टी फाइव हंड्रेड, तो स्टॉक एक्सचेंज तुरंत उसको कॉल करेगा, भाई सिक्सटी फाइव हंड्रेड जमा करा, वापस बैलेंस मेंटेन करना है टेन थाउजेंड। तो जो फोर थाउजेंड की जो लिमिट सेट करी इसे बोला जाता है मेंटेनेंस मार्जिन, कि इसके बिलो जिस जिस भी दिन अमाउंट आ जाएगा उस दिन आपको वापस अमाउंट को रिस्टोर करना पड़ेगा ओरिजिनल अमाउंट के ऊपर। इसमें एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आ चुका है, उसका फॉर्मेट क्या आपको बनाना है, डे, जो भी दिन हर दिन सेटलमेंट होगा ना वो दिन लिख लो, फिर उस सेटलमेंट पे क्या चेंज आ रहा है, ठीक है, पैसा मिलेगा या पैसा जा रहा है, मार्क टू मार्केट मार्जिन कितना है वो देख लो। मार्जिन अकाउंट में फिर बैलेंस निकाल लो, एक कॉलम मार्जिन अकाउंट का डाल दो, कॉल मनी का डाल दो। फॉर एग्जाम्पल पहले दिन सौ रुपये का मुझे फायदा हुआ तो हंड्रेड आ जाएगा M to M margin column में। मार्जिन अकाउंट में कितना आ जाएगा, दस हज़ार इनिशियल था प्लस हंड्रेड यानी ten thousand one hundred margin account में अमाउंट हो जाएगा। कॉल मनी में जीरो। कॉल मनी में क्या आता है, जब मेरे से पैसा मंगाया जाएगा वो वाला अमाउंट यहाँ लिखा जाएगा। फॉर एग्जांपल किसी दिन मेरा मार्जिन अकाउंट में बैलेंस हो जाएगा थर्टी फाइव हंड्रेड, मुझे स्टॉक एक्सचेंज तुरंत बोलेगा सिक्सटी फाइव हंड्रेड जमा करो, ये अमाउंट कहाँ डालूंगा, कॉल मनी के अंदर में, ठीक है। इस तरीके से फॉर्मेट बनता है, आप क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन आपका इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। अब देखो इस चैप्टर के अंदर जो लास्ट टॉपिक अपने को देखना है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स। हमने डेरिवेटिव चैप्टर में फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट कर लिया, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, जितने भी टॉपिक्स बन सकते थे, जिन पे भी क्वेश्चन आ सकते थे, सारे टॉपिक पूरे स्टडी मटेरियल की पूरी कवरेज मैं आपको करवा रहा हूँ, तो वो सारे टॉपिक्स को हमने रिवाइज कर लिया है। अब आपका है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर के अंदर। इसके बाद भी आपके होते हैं swaps, interest rate options, interest rate swaps, और उसके बाद interest rate futures, forward rate agreement, ये सब टॉपिक्स मैंने बोले कौन से चैप्टर में पढ़ने को मिलेंगे आपको, interest rate risk management chapter में। आपको समझ में आएगा उनको उस चैप्टर में क्यों डाला है, वो रीज़न भी आपको तब एक्सप्लेन करूंगा जब उसका रिवीजन करवाऊंगा। तो अभी हम ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट देखते हैं। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स क्या होते हैं, ऑलरेडी मैंने बताया। मैं सामने वाले के पास गया, मैंने बोला रिलायंस का शेयर खरीदना है लेकिन आज पैसे नहीं है। मैंने बोला तीन महीने बाद खरीदना, उसने बोला तीन महीने बाद आना, लेकिन मैंने बोला यार मुझे डर लग रहा है प्राइस बढ़ जाएगी, तो उसने बोला फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लो, हज़ार रुपये में खरीद लेना तीन महीने बाद। मैंने बोला ठीक है लेकिन अभी भी डर लग रहा है। उसने बोला अब क्या डर, अब अगर प्राइस बढ़ेगी तो तो ठीक है यार, प्राइस गिर गई तो मुझे नुकसान हो जाएगा। उसने बोला ठीक है हमारे पास एक और चीज़ है, आप ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट कर लो, फ्यूचर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट मत करो, आप ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। इसमें क्या होगा, मैंने उसको बोला कि मैं चाहूँ तो तीन महीने बाद उससे हज़ार रुपये में रिलायंस का शेयर खरीद सकता हूँ, चाहूँ तो, मेरी इच्छा हुई तो, मेरी इच्छा अगर नहीं हुई तो मैं नहीं खरीदूंगा। यानी तीन महीने बाद अगर मार्केट में रिलायंस के शेयर ग्यारह सौ का हो गया तो मेरी इच्छा हो जाएगी, सिंपल सी बात है, मैं हज़ार में खरीद के मार्केट में ग्यारह सौ का बेच के सौ का प्रॉफिट कमा लूँगा। लेकिन अगर मार्केट में प्राइस नौ सौ हो गई तीन महीने बाद रिलायंस के शेयर की, तो मैं नहीं खरीदूंगा, यार मैं हज़ार में क्यों खरीदूंगा, मेरे को खरीदना होगा तो मार्केट में ही खरीद लूंगा नौ सौ रुपये का। तो ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में ऑप्शन बायर जो ऑप्शन को खरीदता है, ऑप्शन का मतलब क्या है, चॉइस, जो चॉइस को खरीदता है ऑप्शन बायर, उसके पास राइट होता है, उसके पास क्या होता है, राइट। ऑप्शन बायर बोल दो या फिर ऑप्शन होल्डर, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में चॉइस बेची जाती है, ठीक है। इसमें क्या बेची जाती है, चॉइस, चॉइस बेची जाती है। तो एक तो होता है ऑप्शन बायर या ऑप्शन होल्डर, और जो बेचता है चॉइस, जो चॉइस बेचता है, जिस जिस सामने वाले ने मुझे बोला था तू चाहे तो तीन महीने बाद मुझसे हज़ार रुपये में रिलायंस का शेयर खरीद लेना चाहे तो। जो चॉइस सामने वाले ने मुझे बेची वो सामने वाले को हम क्या बोलेंगे, ऑप्शन सेलर या ऑप्शन राइटर। क्या बोलेंगे, ऑप्शन सेलर या ऑप्शन राइटर। तो सर वो क्या फ्री में बैठा है क्या, मतलब इतना अच्छी समाज सेवा कर रहा है वो, चाहूँ तो खरीद लो चाहूँ तो मत खरीदो, मतलब अगर प्राइस ज़्यादा हो गई तो खरीद लो, वो बेचारा नुकसान में जाएगा, और प्राइस कम हो गई तो मत खरीदो, उसको कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। मतलब सामने वाले को या तो नुकसान होगा ऑप्शन सेलर को या फिर कुछ भी नहीं होगा, मतलब प्रॉफिट तो कभी उसे होगा ही नहीं। यानी वो समाज सेवा के लिए बैठा नहीं, समाज सेवा के लिए नहीं बैठा वो, वो ये चॉइस देने के लिए आपसे पहले एक ऑप्शन प्रीमियम चार्ज कर लेता है, एक पैसा चार्ज कर लेता है। वो आज के दिन आपको बोलेगा एक काम करो पचास रुपये जमा कराओ और आपको चॉइस दे देता हूँ, तीन महीने बाद आप चाहो तो हज़ार रुपये में रिलायंस का शेयर खरीद लेना, आप आज बस पचास रुपये मुझे दे दो ऑप्शन प्रीमियम के नाम पर, ये आपको वापस नहीं मिलेंगे, ये इसकी कॉस्ट है। ये चॉइस जो आपने इच्छा खरीदी है ना, जो मैं इच्छा खरीद रहा हूँ उस इच्छा को खरीदने की कॉस्ट है ऑप्शन प्रीमियम, वो मुझे उसको देनी पड़ती है। अब तीन महीने बाद अगर ग्यारह सौ रुपये प्राइस हो गई तो मैं उसे हज़ार दूंगा और ग्यारह सौ का शेयर ले लूँगा, उसको बेचारे को सौ का नुकसान हुआ, पूरे सौ का नहीं हुआ, पचास का जीरो टाइप ऑप्शन प्रीमियम भी दिया था तो वो पचास का नुकसान हुआ। लेकिन अगर प्राइस नौ सौ हो गई तो मैं उसके पास खरीदने नहीं जाऊँगा और उसको सीधा सीधा पचास रुपये का फ़ायदा हो गया जो मैंने उसे ऑप्शन प्रीमियम दिया था। ठीक है, वो फ्री में नहीं बैठा होता और ऑप्शन प्रीमियम वो दिमाग से कैलकुलेट करता है, ऐसा नहीं है कुछ भी बता दिया, वो ऐसा कैलकुलेट करता है कि सामने वाला मतलब नुकसान में रहे और वो फ़ायदे में रहे, पर कई बार वो भी नुकसान में जाते हैं। ठीक है, मार्केट है ये, इसमें किसी के पास एक्चुअल एस्टिमेशन नहीं होता है, लेकिन आपको समझ में आ जाना चाहिए ऐसा कोई फ्री में नहीं बैठा है, सब अपना पैसा कमाने के लिए बैठे हैं। इसके बाद देखो ऑप्शन दो तरीके के हो सकते हैं, कॉल ऑप्शन एक पुट ऑप्शन। कॉल ऑप्शन क्या है जो अभी आपको बताया, मैं चाहूँ तो आपसे रिलायंस का शेयर तीन महीने बाद हज़ार रुपये में खरीद लूँ, राइट टू बाय, जिसमें आपको खरीदने का राइट मिले। राइट टू बाय क्या खरीदने का, अंडरलाइंग असेट रिलायंस का शेयर। स्ट्राइक प्राइस का मतलब जिसमें मैं खरीदने की बात कर रहा हूँ, थाउजेंड रुपीज़ में खरीद सकता हूँ आपसे, तो थाउजेंड रुपीज़ है स्ट्राइक प्राइस एक्सरसाइज प्राइस। तो मेरे पास राइट होता है, सामने वाले के पास क्या ऑब्लिगेशन, यानी अगर मैं उसके पास खरीदने चला गया तो उसे बेचना ही पड़ेगा, वो मना नहीं कर सकता। मान लो तीन महीने बाद मार्केट प्राइस ग्यारह सौ हो जाती है, अब मैं खरीदने गया हज़ार रुपये में, वो ऐसा बोले यार प्लीज़ मत खरीदो, उसके पास ऑब्लिगेशन है, वो कुछ नहीं बोल सकता, उसे बेचना ही पड़ेगा। ठीक है, उसके पास राइट नहीं है, मेरे पास है, यानी जो ऑप्शन खरीदता है सिंपल सी बात है उसी के पास राइट रहेगा। ये होता है कॉल ऑप्शन। दूसरा पुट ऑप्शन। पुट ऑप्शन में क्या होता है, ऑप्शन बाय के पास राइट होता है, लेकिन राइट किस चीज़ का होता है, इस बार बेचने का राइट। मैंने उसे बोला मैं चाहूँ तो तीन महीने बाद तुमको रिलायंस का शेयर हज़ार रुपये में बेच दूँ, मैं चाहूँ तो। तो मैंने चॉइस किसने खरीदी, चॉइस तो अभी भी मैंने खरीदी, ऑप्शन बायर तो अभी भी मैं हूँ, लेकिन मैंने चॉइस क्या खरीदी है, राइट टू सेल, बेचने की इच्छा प्रकट करी है मैंने, बेचने की इच्छा मैं खरीद रहा हूँ, तो उसको खरीदना पड़ेगा। अगर तीन महीने बाद, अब मैं बेचूंगा कब, ये सोचो, तीन महीने बाद अगर मार्केट में प्राइस ग्यारह सौ हो गई तो क्या मैं उसे हज़ार रुपये में बेचूंगा, मार्केट में ही बेचूंगा ना ग्यारह सौ में, पागल थोड़ी ना हूँ जो उसको बेचूंगा। लेकिन अगर तीन महीने बाद मार्केट में प्राइस नौ सौ रुपये हो गई तो मैं जाऊंगा उसके बाद, ले भाई मैंने तेरे से चॉइस खरीदी थी, तीन महीने बाद चाहूँ तो तुझे हज़ार में बेचूँ, अब खरीद हज़ार में, और उसे खरीदना पड़ेगा। ऑप्शन सेलर के पास हमेशा ऑब्लिगेशन होती है, अब उसमें मुझे उस पर्सन को खरीदना पड़ेगा मुझसे हज़ार रुपये में रिलायंस का शेयर, ठीक है, उसे नुकसान होगा। ठीक है, तो ये होता है पुट ऑप्शन। एक कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन समझ में आना चाहिए आपको, सिंपल सी चीज़ है ये, इंटरमीडिएट से आप समझते आते हो कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन।
इसके बाद अंडरलाइंग असेट क्या है, देखो जितनी भी टर्म्स आपको यूज में आने वाली है ना उन टर्म्स को एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं। अंडरलाइंग असेट जिस चीज़ के लिए ऑप्शन लिया गया है, जैसे रिलायंस का शेयर, स्पॉट प्राइस क्या है आज के दिन, उस रिलायंस के शेयर की मार्केट में प्राइस क्या है आज के दिन, spot price of underlying asset. Expected price क्या है, मैच्योरिटी, जब ये ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट मैच्योर होगा तीन महीने बाद, तो आज के दिन मैं एस्टिमेशन लगाऊं या शायद उस दिन रिलायंस के शेयर की प्राइस मार्केट में बारह सौ रुपये हो सकती है, एक्सपेक्टेड प्राइस, उस दिन का एस्टिमेशन, मैच्योरिटी पे क्या प्राइस होगी उसका एस्टिमेशन लगाना वो होता है एक्सपेक्टेड प्राइस। स्ट्राइक की एक्सरसाइज प्राइस क्या होती है, जिस प्राइस पे ये ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता है, जो हम अपने एग्जाम्पल में हज़ार रुपये थी। ऑप्शन प्रीमियम या ऑप्शन प्राइस या वैल्यू ऑफ ऑप्शन, कुछ भी बोलो तीनों का एक ही मीनिंग है। ऑप्शन प्रीमियम या ऑप्शन प्राइस, ऑप्शन को खरीदने के लिए जो प्राइस पे करी गई, या ऑप्शन की वैल्यू क्या है, इस चॉइस की वैल्यू क्या है, इस चॉइस का इस चॉइस की वैल्यू क्या है, जो चॉइस मैंने खरीदी उसकी वैल्यू क्या है, ऑप्शन प्रीमियम। तो ये तीनों वर्ड एक दूसरे के सिनोनिम है। ऑप्शन प्रीमियम कौन पे करता है, ऑप्शन बायर पे करता है ऑप्शन सेलर को, क्योंकि ये ऑप्शन खरीद रहा है। ऑप्शन प्रीमियम कब पे किया जाता है, जीरो टाइम पर, ऐसा नहीं मैच्योरिटी पर आप बोलो यार तीन महीने बाद ऑप्शन का डिसीजन लूंगा मैं तभी दूंगा, बोलेगा नहीं भाई चॉइस आज बेच रहा हूँ तो पैसा आज ही दे तुरंत, चॉइस का तो आज ही पैसा दे, चॉइस आज तुझे मिल गई, तीन महीने बाद एक्सरसाइज करे नहीं करे वो मेरी जिम्मेदारी थोड़ा ना है। तो ऑप्शन प्रीमियम तुरंत पे किया जाता है जैसे ही आप ऑप्शन खरीदते हो। इसके बाद ऑप्शन का एक्सरसाइज कब होती है, वो तो मैच्योरिटी पे ही होगा, ऑप्शन तो एक्सरसाइज मैच्योरिटी पे ही होगा। इसके बाद ऑप्शन को एक्सरसाइज कब करता है ऑप्शन बायर, ऑप्शन बायर देखो ऑप्शन सेलर के पास तो ऑब्लिगेशन है, मैं चला जाऊंगा उसको जो भी मैंने किया था, कॉल ऑप्शन है तो मैं उससे खरीद सकता हूँ, उसको बेचना पड़ेगा, और पुट ऑप्शन है तो मैं उसे बेच सकता हूँ, उसे मुझे उसे खरीदना पड़ेगा सामने वाले को। अब ऑप्शन बायर मैं हूँ, मैं कब एक्सरसाइज करूंगा, मेरे पास राइट है तो मैं कब एक्सरसाइज करूंगा, लॉजिकल है, बिल्कुल लॉजिकली सोचो आपको आंसर मिल जाएगा। कॉल ऑप्शन में क्या है, मेरे पास राइट टू बाय है, मैंने बोला तीन महीने बाद मैं हज़ार रुपये में खरीद सकता हूँ, तीन महीने बाद मार्केट में अगर ग्यारह सौ प्राइस हो गई तो मैं खरीदूंगा या नहीं खरीदूंगा, हज़ार में खरीदूंगा, सिंपल सी बात है, हज़ार में खरीद के मार्केट में ग्यारह सौ में बेच के सौ रुपये का प्रॉफिट कमाऊंगा। और तीन महीने बाद मार्केट में अगर प्राइस नौ सौ हो गई तो नहीं खरीदूंगा, मार्केट में खरीद लूंगा ना नौ सौ में, उससे उससे हज़ार में क्यों खरीदूँ। तो यानी मार्केट प्राइस मैच्योरिटी पे अगर ज़्यादा हो जाती है स्ट्राइक प्राइस से, ऑप्शन की स्ट्राइक प्राइस से मार्केट प्राइस ज़्यादा है मैच्योरिटी वाली, मैच्योरिटी पर ज़्यादा हो जाती है, तो ऑप्शन बायर एक्सरसाइज करेगा कॉल ऑप्शन के अंदर। और पुट ऑप्शन में, पुट ऑप्शन में इसका रिवर्स हो जाएगा। पुट ऑप्शन में पास राइट टू सेल है, हज़ार रुपये में मैं चाहूँ तो तीन महीने बाद बेच दूँ, मार्केट में प्राइस अगर नौ सौ हो जाती है तीन महीने बाद तो मैं उसे बेचूंगा हज़ार में, क्योंकि मार्केट में नौ सौ का बिकेगा, मेरे को इसको बेचने में फ़ायदा है। लेकिन मार्केट में प्राइस ग्यारह सौ हो जाती है तो बताओ कहाँ बेचूँ, इसको हज़ार में कि मार्केट में, मार्केट में ग्यारह सौ में। तो कब बेचूंगा इस पर्सन को, ऑप्शन कब एक्सरसाइज करूंगा, जब मार्केट में प्राइस कम हो और स्ट्राइक प्राइस ऑफ ऑप्शन ज़्यादा हो। पुट ऑप्शन को कब एक्सरसाइज किया जाता है, मार्केट प्राइस एट मैच्योरिटी कम है और स्ट्राइक प्राइस ऑफ ऑप्शन ज़्यादा है। ठीक है, यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है। अब जो आपको मेन टॉपिक समझना है वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन, इस चैप्टर में फ्यूचर फॉरवर्ड पे ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं, वो मैंने आपको बताया था। वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन पे भी क्वेश्चन आते हैं, पर ज़्यादा चांसेस फ्यूचर वाले टॉपिक पे रहते हैं। वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन पे ही क्वेश्चन आता है इस चैप्टर के अंदर। बहुत सारे लोग देखते हैं arbitrage in option, hedging in option, derivative chapter की बात कर रहा हूँ, फोरेक्स की बात नहीं कर रहा, वहाँ काम में आता है हेजिंग इन ऑप्शन भी आपके। लेकिन डेरिवेटिव चैप्टर के अंदर आर्बिट्रेज इन ऑप्शन या हेजिंग इन ऑप्शन, ये सब टॉपिक नहीं है आईसीएआई के और इन पे नहीं पूछे जाएंगे आपसे क्वेश्चन। पहले होता था, अब आईसीएआई ने बंद कर दिया। आपके पास STRATEGY ऑप्शन से आप क्या क्या STRATEGY बना सकते हो, जो आपकी स्ट्रेटेजीज होती थी बटरफ्लाई STRATEGY, बहुत सारी स्ट्रेटेजीज होती थी, वो सब आपके कोर्स में नहीं है, अब हटा दी गई है सब कुछ, ठीक है, वो नहीं पढ़ना है। ऑप्शन से रिलेटेड सिर्फ एक ही टॉपिक है, वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन। ऑप्शन की वैल्यू पता करना, ऑप्शन में क्वेश्चन आएगा तो सिर्फ इसी टॉपिक पे आएगा और इसी को मैं आपको यहाँ पे रिवाइज करवाने वाला हूँ, ठीक है। वो सब टॉपिक हटा दिए गए हैं, बाकी बाकी किसी भी टॉपिक पे आपको ध्यान नहीं देना है, वो सब अब आपके कोर्स में नहीं है। देखो वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन, देखो अब आप समझो, वैल्यू ऑफ ऑप्शन अगर आपको निकालनी है ना तो जनरली ऑप्शन बायर के व्यू पॉइंट को ध्यान में रखते हुए निकाली जाती है। ऑप्शन बायर के व्यू पॉइंट को ध्यान में रख के वैल्यू ऑफ ऑप्शन जनरली निकाली जाती है। देखो वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन अलग अलग टेक्निक्स के थ्रू किया जाता है, क्या क्या हो सकते हैं, तीन तरीके से ऑप्शन की वैल्यू निकाली जाती है। एक तो आज के दिन मैं तुरंत, आज मैं ऑप्शन खरीदना चाह रहा हूँ, आज मैं ऑप्शन खरीदना चाह रहा हूँ तो आज ही के दिन ऑप्शन की वैल्यू निकालूं, इसे क्या बोला जाता है, value of option at spot. तो आज के दिन जो ऑप्शन की वैल्यू निकालूंगा वही तो ऑप्शन प्रीमियम है। वैल्यू ऑफ ऑप्शन आज के दिन की क्या है, ऑप्शन प्रीमियम वही तो है जो आज सामने वाले को देना है। तो value of option at spot या फिर value of option before maturity भी बोल सकते हो, या फिर इसे आप ऑप्शन प्रीमियम भी बोलते हो जो सामने वाले को आप पे करते हो, ऑप्शन सेलर को। तो एक तो ये चीज़ निकालना है, ये तीन मेथड से निकलती है। बायोनोमियल मॉडल से भी निकाल सकते हो, रिस्क न्यूट्रल मेथड से भी निकाल सकते हो, ब्लैक स्कोल्स मॉडल से भी निकाल सकते हो। इसके बाद दूसरी चीज़ होती है expected value of option at maturity निकालना। इसका क्या मतलब है, आज के दिन जिस दिन मैं ऑप्शन खरीद रहा हूँ, ऑप्शन की मैच्योरिटी कब होगी, आज से तीन महीने बाद। तो आज से तीन महीने बाद इस ऑप्शन की वैल्यू क्या होगी, एक्सपेक्टेड वैल्यू, आज से तीन महीने बाद इस ऑप्शन की मेरे को क्या वैल्यू लग रही है वो पता, आज के दिन पता करना आज से तीन महीने बाद क्या वैल्यू होगी, आज के दिन पता करना आज से तीन महीने बाद क्या वैल्यू होगी, एस्टिमेटेड या एक्सपेक्टेड वैल्यू। एक ये निकालना अपने को सीखना है, इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है। एक आपसे पूछा जाता है ऑप्शन खरीद के रख लिया था, तीन महीने मैच्योरिटी पीरियड था, आज तीन महीने के एंड वाला दिन है, ठीक है, यानी आज मैच्योरिटी खत्म हो गई, तो वैल्यू ऑफ ऑप्शन आज के दिन निकालना, मैच्योरिटी पे ऑप्शन की वैल्यू निकालना। आज मैच्योरिटी खत्म हो गई, आज बताओ ऑप्शन की वैल्यू क्या है। तो आज के दिन क्या आएगा, आज के दिन तो डायरेक्टली गेन लॉस पता चल जाएगा, वही वैल्यू है ऑप्शन की। तो मैच्योरिटी पे जो ऑप्शन की वैल्यू निकाली जाती है ना, तीन महीने कंप्लीट हो गए और आज के दिन मैं इस ऑप्शन की वैल्यू निकालूं, इसे मैं नेट गेन लॉस भी बोल सकता हूँ, net gain loss for option buyer, या फिर नेट पे ऑफ भी बोल सकता हूँ, नेट पे ऑफ, ठीक है, क्योंकि आज के दिन तो सब पता चल ही गया ना इस ऑप्शन की वजह से कितना गेन या कितना लॉस हुआ, वही तो इस ऑप्शन की वैल्यू होगी आज के दिन। तो आज के दिन तो इस ऑप्शन की क्या वैल्यू होगी, जो इसका गेन लॉस है, सिंपल सी बात है। तो इसको आप नेट गेन लॉस वर्डिंग मिले तो यानी आपको क्या निकालना है, value of option at maturity. Net pay off wording मिले तो भी आपको क्या निकालना है, value of option at maturity. Reason क्या है ये मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिया। चलिए अब इसमें अपने को ये सारी चीज़ें सीखनी है, ये तीन, value of option at spot या ऑप्शन प्रीमियम निकालना, या फिर expected value of option at maturity निकालना, जीरो टाइम पर खड़े होकर मैच्योरिटी पर इस ऑप्शन की क्या वैल्यू हो सकती है वो पता करना है, expected value of option at maturity. और तीसरी चीज़ वैल्यू ऑफ ऑप्शन मैच्योरिटी पर क्या है एग्जैक्टली, नेट गेन या लॉस या नेट पे ऑफ भी आप इसे बोल सकते हो, ये निकालना है। ये तीन चीज़ अपने को सीखनी है। इसको अपन रिवर्स उल्टा सीखते हुए चलेंगे सबसे पहले, क्योंकि उल्टा चलेंगे सबसे पहले सबसे ईजी होगा, फिर उससे अलग, फिर उससे अलग, ऐसे। तो value of option at maturity निकालना सबसे पहले सीखते हैं, नेट गेन लॉस या net pay off for option buyer.
ऑप्शन बायर को बताओ गेन लॉस या नेट पे ऑफ कैसे होगा। मैंने क्या बोला, जनरली ऑप्शन बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से कैलकुलेट करी जाती है। Value of option and maturity कैसे निकलेगी? सबसे दो ऑप्शन है, call option, put option. Call option में कैसे निकलेगी? कॉल ऑप्शन बताओ कब एक्सरसाइज करता है ऑप्शन बायर? जब मार्केट में प्राइस ज़्यादा हो और स्ट्राइक प्राइस कम हो। तो मार्केट प्राइस मान लो ग्यारह सौ है और मैं हज़ार रुपये में खरीदने का मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया था, हज़ार रुपये में चाहूँ तो खरीद सकता हूँ। तो बताओ मुझे फ़ायदा कितना होगा इस ऑप्शन में? नॉर्मली सोचो, इस फॉर्मूला को बाद में देखेंगे। मार्केट में मैच्योरिटी में ग्यारह सौ प्राइस हो गई, मैंने हज़ार रुपये में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया था, तो मैं क्या करूँगा, खरीदूंगा हज़ार में और इधर मार्केट में ग्यारह सौ में बेच दूंगा। कितने का फ़ायदा हुआ? सौ रुपये का। Market price minus strike price सौ रुपये, ये होता है टोटल गेन या टोटल पे ऑफ। क्या मुझे सौ रुपये का पूरा फायदा हुआ है? नहीं। हो सकता है ना स्टार्टिंग में मैंने उसे कुछ ऑप्शन प्रीमियम पे किया हो। सपोज मैंने बीस रुपये का ऑप्शन प्रीमियम पे किया था, तो बताओ मुझे नेट फायदा कितना हुआ है? सौ माइनस बीस, यानी total gain minus option premium, net gain loss या फिर नेट पे ऑफ। ये आएगा आपका नेट गेन या लॉस, नेट पे ऑफ। समझ में आ गया आपको? बस ये। सर मान लो ऑप्शन मार्केट में प्राइस हो जाती है नौ सौ रुपये और मैंने कॉल ऑप्शन ले रखा है हज़ार रुपये में खरीदने का, क्या मैं इसे एक्सरसाइज करूंगा? नहीं करूंगा। तो बताओ टोटल गेन कितना आएगा? आप बोलोगे sir market price nine hundred minus strike price thousand minus hundred. नहीं, ऐसा मत कर देना। आप ऑप्शन ही एक्सरसाइज नहीं करोगे तो टोटल गेन या लॉस क्यों होगा? आप एक्सरसाइज थोड़ा ना करोगे नौ सौ में उससे खरीद के, सॉरी हज़ार में उससे खरीद के मार्केट में नौ सौ में ऐसा बेचोगे थोड़ा ना, आप ऑप्शन ही एक्सरसाइज नहीं करोगे तो टोटल गेन या टोटल पे ऑफ ऐसे केस में क्या होगा? जीरो होगा, क्योंकि आप ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करोगे। लेकिन नेट गेन या लॉस आएगा यहाँ पर भी। टोटल गेन या टोटल पे ऑफ तो आया जीरो, लेकिन ऑप्शन तो प्रीमियम तो आपने पे किया होगा। प्रीमियम कितना पे किया था आपने? बीस रुपये। तो जीरो माइनस ट्वेंटी यानी माइनस का ट्वेंटी आपका क्या है? नेट लॉस। क्या आया? नेट लॉस। समझ में आ गया? सेम ऐसा ही पुट ऑप्शन में, पुट ऑप्शन बस थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। पुट ऑप्शन कब एक्सरसाइज करते हो? जब मार्केट प्राइस मैच्योरिटी पे कम होती है, स्ट्राइक प्राइस ज़्यादा होती है। तो बस फॉर्मूला में strike price minus market price कर दिया मैंने। सेम वैसा ही है, लॉजिकल समझो फॉर्मूला, बस मैंने फॉर्मेट बना दिया। ये फॉर्मूला बनाया ना, ये फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट आपको याद करना है। आईसीआई के क्वेश्चन को इसी फॉर्मेट में आपको प्रेजेंट करके आना है। कंसेप्चुअली क्या होता है वो आपको बता दिया, वो आपको समझ में आना चाहिए। लेकिन जब तक इस फॉर्मेट में आप प्रेजेंट नहीं करोगे आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे पूरे। हो सकता है आठ में से चार मिल जाए, लेकिन आठ में से आठ चाहिए, इसी फॉर्मेट में आपको प्रेजेंट करना पड़ेगा। और इस फॉर्मेट के पीछे लॉजिक क्या है पूरा एक्सप्लेन किया है आपको। चलिए इसके बाद इसी से रिलेटेड एक और चीज़, कई बार आपसे सिर्फ ये पूछा जाएगा कि नेट पे ऑफ बताओ ऑप्शन बायर के लिए। तो नेट पे ऑफ का है ना एक फॉर्मेट बनता है, एक टेबल बनाता है इसी, वो टेबल आपको प्रेजेंट करके आनी पड़ेगी। नेट पे ऑफ बताओ ऑप्शन बायर के लिए। नेट पे ऑफ पूछा जाए ना तो इस तरीके से आपको टेबल में प्रेजेंटेशन करके आनी पड़ेगी। तो सोचो क्या प्रेजेंटेशन है। कंसेप्चुअली तो हमने कैलकुलेट किया था वो यही है, सेम कंसेप्चुअली कैलकुलेट किया था वो यही है value of option at maturity. लेकिन आईसीआई की प्रेजेंटेशन नहीं करोगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो नेट पे ऑफ अगर क्वेश्चन में पूछा जाए ऑप्शन बायर के लिए तो आपको इस तरीके से प्रेजेंटेशन करनी पड़ेगी। और इस प्रेजेंटेशन के पीछे कंसेप्चुअल चीज़ क्या है वो समझो। कॉल ऑप्शन में नेट पे ऑफ वर्डिंग का मतलब समझो, नेट पे ऑफ यानी नेट मेरी जेब से पैसा कितना आ रहा है या नेट मेरी जेब में पैसा कितना आ रहा है या नेट मेरी जेब से पैसा कितना जा रहा है, ठीक है। तो कॉल ऑप्शन के केस में क्या होता है, देखो कॉल ऑप्शन आप कब एक्सरसाइज करते हो, जब मार्केट में प्राइस ज़्यादा है, स्ट्राइक प्राइस कम है, ठीक है। स्ट्राइक प्राइस हज़ार रुपये, मार्केट में ग्यारह सौ है, तो मैं हज़ार में खरीदूंगा। हज़ार में खरीदूंगा तो क्या होगा, मेरी जेब से आउटफ्लो होगा स्ट्राइक प्राइस हज़ार रुपये, आउटफ्लो एट स्ट्राइक प्राइस, ठीक है। इसके बाद मार्केट में क्या करूंगा मैं, हज़ार में खरीद के मार्केट में बेच दूंगा ग्यारह सौ में, तो इनफ्लो किस पे होगा, मार्केट प्राइस पे। ग्यारह सौ में जैसे ही बेचूंगा ग्यारह सौ रुपये मेरी जेब में आएंगे ना, तो इनफ्लो होगा एट मार्केट प्राइस, तो inflow at market price. Outflow में से इनफ्लो को क्या किया जाता है, हमेशा माइनस किया जाता है, तो outflow at strike price minus inflow at market price at maturity. और एक और चीज़ हुई होगी क्या, प्रीमियम मैंने पे किया होगा जीरो टाइम पे, तो जीरो टाइम पे जो प्रीमियम पे किया होगा वो क्या है, मेरा जेब से पैसा गया है, वो क्या है, आउटफ्लो, तो आउटफ्लो एट प्रीमियम ऐड कर दोगे। तो मैंने क्या किया, outflow at strike price plus outflow at premium minus inflow at market price at maturity, ये है नेट पे ऑफ। ये फॉर्मेट आपको याद कर लेना है, इसी से आपको प्रेजेंट करना है, फुल मार्क्स चाहिए तो। अब पुट ऑप्शन में क्या होगा, पुट ऑप्शन कब एक्सरसाइज किया जाता है, जब स्ट्राइक प्राइस ज़्यादा है और मार्केट प्राइस कम है। फॉर एग्जाम्पल थाउजेंड में मैं आपको बेच सकता हूँ, ये स्ट्राइक प्राइस नौ सौ रुपये मार्केट में प्राइस। अब इस केस में क्या होगा, थाउजेंड में बेच सकता हूँ और नौ सौ रुपये में मार्केट में मार्केट में प्राइस है, तो बेचने के लिए पहले मार्केट से खरीदूंगा कितने में, नौ सौ में, तो आउटफ्लो किस पे होगा, मार्केट प्राइस पर, आउटफ्लो एट मार्केट प्राइस। खरीद लिया नौ सौ रुपये में, अब इसको बेचूंगा कितने में, थाउजेंड में, तो इनफ्लो होगा स्ट्राइक प्राइस पर, inflow at strike price minus outflow at market price at maturity. लेकिन एक और चीज़ हुई थी, जीरो टाइम पे प्रीमियम गया था, प्रीमियम आउटफ्लो था वो भी माइनस कर दिया, माइनस आउटफ्लो एट प्रीमियम, ठीक है। इसमें आउटफ्लो को माइनस क्यों किया सर और कॉल ऑप्शन में आउटफ्लो को ऐड क्यों किया, तो सर आपको गेन निकालना है, आप किस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हो जनरली, गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो पुट ऑप्शन में इस तरीके से निकाला गया। प्रेजेंटेशन इस तरीके से करिए, आप पहले आउटफ्लो लिख दोगे, उसमें से इनफ्लो माइनस कर दोगे, उसी से आंसर आ जाएगा, उससे भी वही आंसर आएगा, बस आपको फिर जजमेंट लेना है कि गेन हुआ है कि लॉस हुआ है, वो कैसे हुआ है, ठीक है। उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि सर इधर मैंने आउटफ्लो के टोटल करे और उसमें से इनफ्लो माइनस किया, और इधर पहले इनफ्लो निकाला और उसमें से दोनों आउटफ्लो लेस करे। यहाँ पे भी अगर मैं पुट ऑप्शन वाले केस में भी दोनों आउटफ्लोज का पहले टोटल कर देता, उसमें से इनफ्लो माइनस कर देता, तो भी सेम आंसर आता, बस आंसर हो सकता है नेगेटिव में आ जाता, तो उस अकॉर्डिंग मैं देख लेता गेन हुआ है कि लॉस हुआ है, जो भी है समझ के, ठीक है। प्रेजेंटेशन कैसे भी करो, ऐसे प्लस माइनस वाली वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फॉर्मेट ये यूज़ में लेना पड़ेगा आपको, ऐसे दिखाना पड़ेगा कि स्ट्राइक प्राइस पे ये आउटफ्लो, प्रीमियम इतना और इनफ्लो इतना, इस तरीके से। अब एक और टॉपिक इस पे बनता है, break even market price of underlying asset at which option buyer will be at no profit no loss situation. इस पे भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका मतलब क्या है, आपसे पूछा जाता है कि जो ऑप्शन बायर है ना, वो ये पता करना चाहता है कि मैच्योरिटी पर उस अंडरलाइंग असेट की क्या मार्केट प्राइस हो जिस पर इस ऑप्शन बायर को प्रॉफिट नहीं हो लेकिन साथ में लॉस भी ना हो। मार्केट में ऐसी क्या प्राइस हो जाए जिस पे इस ऑप्शन बायर को ना प्रॉफिट हो ना लॉस हो मैच्योरिटी पर। तो कॉल ऑप्शन के केस में कैसे निकलती है ये price, strike price of call option plus premium of call option, strike price of call option plus premium add कर दो, strike plus premium, strike plus premium आप कर दो कॉल ऑप्शन के केस में आपके पास ब्रेक इवन मार्केट प्राइस आ जाएगी। अगर ये प्राइस मार्केट पे हो जाती है मैच्योरिटी पर तो आपको ना लॉस होगा और ना ही प्रॉफिट। एग्जाम्पल के लिए समझो, अब देखो स्ट्राइक प्राइस मान लो मेरे कॉल ऑप्शन की है थाउजेंड और प्रीमियम है मेरा ट्वेंटी कॉल ऑप्शन का, तो अगर मार्केट में प्राइस वन थाउजेंड ट्वेंटी हो जाती है मैच्योरिटी पर तो मुझे प्रॉफिट या लॉस कुछ भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा सोचो, वन थाउजेंड ट्वेंटी मार्केट में प्राइस हो जाती है, स्ट्राइक प्राइस कितनी है, थाउजेंड, तो मैं क्या करूंगा, थाउजेंड में खरीद लूंगा, मार्केट में कितने में बेचूंगा, वन थाउजेंड ट्वेंटी में। टोटल गेन कितने का होगा, ट्वेंटी का। सर आपने तो बोला नो प्रॉफिट नो लॉस, रुको नेट गेन देखेंगे, ट्वेंटी का हुआ टोटल गेन, मैंने प्रीमियम कितना पे किया था, ट्वेंटी का, तो लेस प्रीमियम ट्वेंटी, कितना हुआ नेट गेन, जीरो। तो इस तरीके से मैंने आपको वेरीफाई करके भी बता दिया। तो break even market price at maturity आपसे पूछी जाए क्या होनी चाहिए ऑप्शन बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम। और पुट ऑप्शन में strike price minus premium, put में strike price minus premium, call में strike plus premium, call strike plus premium, put strike minus premium, ठीक है। चलिए आगे value of option at maturity का पूरा टॉपिक देख लिया है। अब next topic expected value of option at maturity. मैंने बोला तीन तरीके से वैल्यूएशन देखेंगे, मैच्योरिटी पे वैल्यूएशन, फिर जीरो टाइम पे हम देखेंगे मैच्योरिटी पे क्या वैल्यू हो सकती है ऑप्शन की, expected value of option at maturity, यानी एक्सपेक्टेड वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं, इसका मतलब सिंपल सी बात है हम मैच्योरिटी पे तो नहीं है, उससे पहले है। उससे पहले कब है, ज़्यादातर ये स्पॉट पे कैलकुलेट कर ली जाती है। जीरो टाइम पे हम ये पता लगाना चाह रहे हैं मैच्योरिटी पे क्या वैल्यू होगी ऑप्शन की, तो मैच्योरिटी पे क्या वैल्यू होगी जीरो टाइम में हम पता लगाना चाहें, कैसे पता लगाएंगे, कॉल ऑप्शन के केस में सोचो वैल्यू कैसे पता चलेगी। सिंपल सी बात है, हम वैल्यू तभी निकाल सकते हैं जब मैच्योरिटी पे मार्केट प्राइस क्या होगी उस अंडरलाइंग असेट की, वो पता चल जाए। अंडरलाइंग असेट की मार्केट प्राइस पे तो डिसीजन लिया जाएगा, वो पता चल जाए। तो जीरो टाइम पे हम मार्केट प्राइस का एस्टिमेशन लगाएंगे, तो मार्केट प्राइस का एस्टिमेशन लगाएंगे expected market price at maturity minus strike price, same वही है वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन जो हमने निकाली थी, देखो value of option at maturity में market price minus strike price, यही चीज़ करी थी। बस जब भी हम एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालते हैं ना, तो इसमें क्या करता है आईसीआई टोटल गेन या टोटल पे ऑफ ही निकालता है, इसमें net gain net pay off नहीं करता, यानी ऑप्शन प्रीमियम कहीं पे भी माइनस करके नहीं बताता, डायरेक्टली टोटल गेन बताता है, ठीक है। ये आपको याद रखना, टोटल गेन वाली कैलकुलेशन होती है इधर से। तो expected market price minus strike price, simple सा बस यही फॉर्मूला है। लेकिन सर ये तो वही हो गया, इसमें फिर अलग से पढ़ाने की क्या जरूरत थी। यहाँ पे आपके साथ दिक्कत क्या होगी ना, क्वेश्चन में एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस पाँच सात दे देगा। सिंपल सी बात है, आज मैं एक्सपेक्ट करूँ तीन महीने बाद मार्केट प्राइस क्या होगी, ग्यारह सौ रुपये भी हो सकती है, एक हज़ार पचास भी हो सकती है, नौ सौ भी हो सकती है। ऐसे तो नहीं केवल एक ही प्राइस एस्टिमेट लगाऊंगा, आठ दस प्राइस एस्टिमेट लगाऊंगा, एस्टिमेट लगाई जाती है। जितनी भी मार्केट प्राइस एट मैच्योरिटी होंगी उनके साथ उनकी प्रोबेबिलिटी भी दी रखी होगी कि भैया एक हज़ार पचास होने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट वन, ग्यारह सौ होने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री, ऐसे आपको प्रोबेबिलिटी दे रखी होंगी। तो आप सिंपल सा क्या करो, पहली मार्केट प्राइस एट मैच्योरिटी ले लो, उसमें से स्ट्राइक प्राइस माइनस करो, उस मार्केट प्राइस की प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दो, प्लस दूसरी market price minus strike price, उस उस मार्केट प्राइस की प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दो, ऐसे प्लस करके चलता जाएगा एंड नंबर तक। सेम पुट ऑप्शन में, पुट ऑप्शन में क्या होगा, strike price minus market price, same वही है और वही प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई होते जाएंगे। जितनी भी मार्केट प्राइस है उनसे आप करते जाओ, ऐड करते जाओ, सिंपल सा है बिल्कुल, कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं आएगी। इसके बाद लास्ट जो अपने को सीखना है, value of option at spot या value of option before maturity, या फिर इसे हम ऑप्शन प्रीमियम भी बोलते हैं। ये कैसे निकालेंगे, इसके तीन मेथड हैं, binomial model, risk neutral method और ब्लैक स्कोल्स मॉडल। सबसे पहले बाइनोमियल मॉडल देखेंगे। Value of option at spot कैसे आएगी, इसके पीछे एक लॉजिक समझो। मेरे को आज के दिन ऑप्शन की वैल्यू क्या होनी चाहिए ये पता करनी है, पर ऑप्शन की वैल्यू तो हमें मैच्योरिटी पे जाके पता चलती है। सिंपल सी बात है, वास्तव में इस ऑप्शन में फ़ायदा होगा नुकसान होगा, क्या वैल्यू होगी टोटल, वो तो मैच्योरिटी पे जाके ही पता चलती है।
तो हम क्या करें, आज के दिन वैल्यू पता करनी है तो सिंपल सा है, पहले हम expected value of option at maturity पता कर लें कि आज के दिन हम हमारी एक्सपेक्टेशन से देखें कि मैच्योरिटी पे क्या वैल्यू होगी और उसका पीवी कर लो, तो वही हो जाएगी value of option at spot. Simple सा है, बहुत कुछ भी नहीं है, बस बिल्कुल लॉजिकली समझो, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सबसे ज़्यादा दिक्कत इस पूरे चैप्टर में स्टूडेंट्स को इसी टॉपिक में आती है, value of option at spot निकालने में। मैं आज के दिन expected value of option at maturity निकाल लूँ और उसका पीवी कर लूँ तो value of option at spot होगी। बस यही तो है, यही आपको करना है, यही आपको सीखना है। पर ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन हो गया सर, पर हमें क्वेश्चन देखें बहुत टिपिकल होते हैं, तो क्वेश्चन ईजी मतलब कंसेप्ट ईजी है लेकिन क्वेश्चन को ईजी नहीं रखा जा सकता ना, क्वेश्चन को थोड़ा घुमाया जाता है। क्वेश्चन में क्या किया जाता है ना, आपको expected market price at maturity दे देगा लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी नहीं देगा। आपको expected market price at maturity दे देगा लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी नहीं देगा, और प्रोबेबिलिटी हमें चाहिए। आपको याद है ना, expected value of option at maturity निकालना है, सिंपल सी बात है, इसमें निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, एक्सपेक्टेड वैल्यू इस फॉर्मूला में डाला आ जाएगी। और इसका पीवी करना क्या है, divide by PV factor one plus R T कर दो, जो भी आप पीवी कंपाउंडिंग से कर रहे हो, सिंपल इंटरेस्ट से जैसे भी कर रहे हो वैसे कर दो। तो पीवी करने में तो कोई दिक्कत आती नहीं है, तो बहुत ईजी कैलकुलेशन हो जाए। पर क्या होगा ना, जो P one P two P N ये लिखे हैं मैंने, ये आपको क्वेश्चन में नहीं देता जब भी value of option at spot निकलवाता है। तो value of option at spot में सबसे पहला है बाइनोमियल मॉडल। बाइनोमियल मॉडल में सबसे पहले एक मेन अजम्पशन आप माइंड में फिट रख लेना, ये अजम्पशन ली जाती है कि जो एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस है जीरो टाइम पर हमारे पास वो सिर्फ दो हो सकती है। Expected market price at maturity सिर्फ दो होंगी आपके पास, ठीक है। आठ दस market price at maturity expected नहीं करी जाती, सिर्फ दो market price at maturity expect करी जाती है। फॉर एग्जाम्पल रिलायंस के शेयर की आज के दिन हज़ार रुपये प्राइस है, तो हम market price at maturity expect ऐसा कर सकते हैं, एक मुझे लग रहा है तेरह सौ रुपये हो सकती है, दूसरा मुझे लग रहा है आठ सौ रुपये हो सकती है। तो सिर्फ दो expected market price at maturity होंगी, ठीक है। तो एक expected market price at maturity और दूसरी expected market price at maturity, लेकिन दोनों की प्रोबेबिलिटी क्या है ये आपके पास अवेलेबल नहीं होगी। यानी एक आपके पास होगी प्राइस ज़्यादा वाली कि प्राइस ज़्यादा हो सकती है, और एक होगी प्राइस कम हो सकती है। ज़्यादा कितनी हो सकती है तेरह सौ, और कम कितनी हो सकती है आठ सौ, लेकिन दोनों की प्रोबेबिलिटी नहीं दे रखी। तो हमें क्या पता करनी है, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस डिक्रीज, दोनों प्राइस की प्रोबेबिलिटी कितनी है, दोनों प्राइस की प्रोबेबिलिटी, तभी तो हम एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाले पाएंगे। और एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल के उसका पीवी भी तो करना है value of option at spot निकालने के बाइनोमियल मॉडल में, ठीक है। तो दो प्राइस दे रखी होंगी, ये अजम्पशन है इस मॉडल की, एक ज़्यादा वाली प्राइस और एक कम वाली प्राइस, लेकिन प्रोबेबिलिटीज आपको गिवन नहीं होंगी, प्रोबेबिलिटीज आपको निकालनी पड़ेंगी। तो बाइनोमियल मॉडल में सबसे पहला स्टेप होगा प्रोबेबिलिटी पता करो। सबसे पहले हम पता करेंगे प्राइस इंक्रीज, प्राइस बढ़ने की, यानी हज़ार से आज हज़ार है, तीन महीने बाद मार्केट प्राइस तेरह सौ हो जाएगी, ये होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, यानी प्राइस इंक्रीज होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, वो कैसे निकलेगी, P इक्वल टू ई की power R T minus D divided by U minus D, या फिर one plus R T minus D divided by U minus D. Sir दो फॉर्मूला लिख दिए, अब इसमें कौन सा फॉर्मूला यूज में लें, क्या करें।
तो देखो सिंपल सा है, अभी आपको दोनों फॉर्मूला में डिफरेंस समझ में आ गया होगा, सिर्फ एक ही डिफरेंस है, एक जगह ई आर टी आ रहा है और दूसरे वाले में आ रहा है वन प्लस आर टी, तो सेम वही चीज़ है। क्वेश्चन में कंटिन्यूस कंपाउंडिंग दे रखा है, ई की पावर आर टी वाला फॉर्मूला लगाओ। क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला हुआ, कंटिन्यूस कंपाउंडिंग नहीं दिया हुआ, ना ही ई की वैल्यू दे रखी, वन प्लस आर टी वाला फॉर्मूला लगाओ। यहाँ पर नॉर्मल कंपाउंडिंग वाला फॉर्मूला नहीं लगता है, सिंपल इंटरेस्ट वाला ही लगता है, ठीक है। जितने भी आईसीआई के क्वेश्चन है उसमें आईसीआई यही अजम्पशन लेता है डायरेक्टली, ठीक है, या तो ई की पावर आर टी या वन प्लस आर टी, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको लगाना है। क्वेश्चन देके कंटिन्यूस कंपाउंडिंग का तो ई की पावर आर टी, इंटरेस्ट रेट मतलब कंटिन्यूस कंपाउंडिंग दे रखी है तो इंटरेस्ट रेट नॉर्मल कुछ भी नहीं बोला हुआ तो one plus R T simple interest मान के आपको सॉल्व कर देना है। अब फॉर्मूला में आ क्या रहा है डेटा, डी का मतलब क्या है कि आज के कंपैरिजन में, आज जो अंडरलाइंग असेट है उसकी प्राइस के कंपैरिजन में प्राइस नीचे कितना टाइम्स जाएगी, वोलेटिलिटी क्या है, प्राइस डिक्रीज होने की वोलेटिलिटी, और यू बताता है प्राइस इंक्रीज होने की वोलेटिलिटी। यू से अपर समझो, डी से डाउन समझो, अप डाउन, अप मतलब प्राइस बढ़ने की प्रोबेबिलिटी वोलेटिलिटी, डी का मतलब प्राइस गिरने की वोलेटिलिटी। डी कैसे निकालोगे आप, एक्सपेक्टेड प्राइस देखो आपको क्या लग रही है मैच्योरिटी पे, लोअर लेवल पर आठ सौ रुपये लग रही है, आज कितनी है हज़ार, तो eight hundred divide by thousand करो, ये आता है पॉइंट एट, यानी आज की प्राइस से पॉइंट एट टाइम्स प्राइस गिर सकती है, ठीक है। वॉलेटिलिटी कितना कितना टाइम्स गिर सकती है, और यू बताएगा कितना टाइम बढ़ सकती है। मान लो आपको लग रहा है तेरह सौ और आज है हज़ार, तेरह सौ भाग हज़ार कर दो, तेरह सौ डिवाइड बाई हज़ार, तो कितनी हो गई वन पॉइंट थ्री हो गई है, वन पॉइंट थ्री, यानी प्राइस वन पॉइंट थ्री टाइम्स बढ़ेगी, वन पॉइंट थ्री टाइम्स हो जाएगी वॉलेटिलिटी। तो इसको फॉर्मूला में रख दो, ई की power R T minus D divide by U minus D. R का मतलब है interest rate per annum, R क्या लोगे इंटरेस्ट रेट पर एनम, ठीक है। टी का मतलब है required time, that is time period of price change. इसका क्या मतलब है, आपको प्राइस दे रखी है तीन महीने बाद की, आपको तीन महीने की मैच्योरिटी और तीन महीने बाद की बोली है कि तीन महीने बाद प्राइस या तो तेरह सौ हो सकती है या आठ सौ, तो टी क्या है थ्री मंथ्स, आपको थ्री मंथ्स यूज में लेना है। लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है पर एनम में, तो आप क्या करोगे, for example rate of interest है टेन परसेंट, तो टेन परसेंट मल्टीप्लाई बाई टी कितना करोगे थ्री बाई ट्वेल्व, सिंपल सी बात है, rate of interest per annum है, ठीक है। ये फॉर्मूला है, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज आ जाएगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस डिक्रीज कैसे आएगा, दो प्राइस है सिर्फ, इंक्रीज की पता चल गई तो डिक्रीज की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, प्रोबेबिलिटी का सम हमेशा वन होता है, वन माइनस पी कर दोगे तो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस डिक्रीज आ जाएगी, यानी प्राइस इंक्रीज की प्रोबेबिलिटी वन में से माइनस कर दो प्राइस डिक्रीज की प्रोबेबिलिटी। अब हमें प्रोबेबिलिटी पता चल गई, अब तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन हो गया, expected value of option at maturity पता कर लो, उसका पीवी कर लो, तो अब directly value of option at spot आ जाएगी। तो expected value of option at maturity कैसे पता करेंगे, अभी हमने सीखा है, expected market price at maturity one minus strike price multiply by P one plus expected market price at maturity two minus strike price multiply by P two, सिर्फ दो ही प्राइस है, बस यहीं पे खत्म हो जाएगा। Expected value of option at maturity आ जाएगी, और इसका पीवी करेंगे तो डिवाइड में पीवी फैक्टर। पीवी कैसे किया जाता है, वही अगर कंटिन्यूस कंपाउंडिंग इंटरेस्ट रेट दे रखी है तो ई की पावर आर टी से पीवी होगा, और नॉर्म कुछ ही नहीं बोला हुआ तो हम सिंपल इंटरेस्ट मान के वन प्लस आर टी से पीवी करेंगे, तो पीवी में तो वही है, जैसा दे रखा होगा उसी मेथड से पीवी हो जाएगा, ठीक है, ऐसा आप कर लोगे। अब इस क्वेश्चन में देखो इस तरीके से क्वेश्चन करना है, पर एक चीज़ याद रखना, आईसीआई का एक क्वेश्चन ऐसा है जिसमें आपको वन पीरियड और सब पीरियड करके स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है। स्टडी मटेरियल में बाइनोमियल मॉडल पे एक क्वेश्चन है जिसमें वन पीरियड या सब पीरियड ऐसा दिया हुआ है, एक वन पीरियड और बीच में एक सब पीरियड दिया हुआ है। वन पीरियड को वन ईयर अज्यूम किया हुआ है और सब पीरियड को सिक्स मंथ अज्यूम किया है टू स्टेप बाइनोमियल मॉडल में, ठीक है। तो उस वाले क्वेश्चन में जब पी निकाला गया, जब प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज निकाली गई, तो फॉर्मूला जो यूज में लिया गया ना, उसमें क्या यूज में लिया गया, वन प्लस आर की पावर टी। हमने ई की पावर आर टी देखा और वन प्लस आर टी देखा। जनरली यही फॉर्मूला यूज में होंगे। सिर्फ एक ही क्वेश्चन ऐसा है जहाँ पे कंपाउंडिंग इंटरेस्ट वाला फॉर्मूला यूज में लिया, वन प्लस आर की पावर टी। वो गलती करी हुई है आईसीएआई ने। उस क्वेश्चन में पीवी करते टाइम तो आईसीएआई ने सिंपल इंटरेस्ट वाला फॉर्मूला लगा दिया वन प्लस आर टी, लेकिन प्राइस इंक्रीज की प्रोबेबिलिटी निकालते टाइम वन प्लस आर की पावर टी वाला फॉर्मूला लगाया। सिर्फ एक ही क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को आपको याद रखना पड़ेगा और सब पीरियड वाला आपको क्वेश्चन देखते समझ में आ जाएगा। तो वो उसमें आईसीएआई ने ये गलती कर रखी है। चलिए आगे, रिस्क न्यूट्रल मेथड कुछ भी फर्क नहीं है, जो बाइनोमियल मेथड से value of option at spot आएगी सेम वही रिस्क न्यूट्रल मेथड से आएगी, यानी दोनों एक जैसा ही आंसर देते हैं। फर्क क्या है, सेम प्रोसीजर भी वही है, सब कुछ वही है, फर्क सिर्फ, फर्क सिर्फ इतनी चीज़ का है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज जो हम निकाल रहे थे बाइनोमियल मॉडल में ये फॉर्मूला था, इसी फॉर्मूला को और डिराइव किया जाता है, एक्सपेंड करके और खोला जाता है, जब जाके बन जाता है रिस्क न्यूट्रल मेथड में प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज का फॉर्मूला। बस प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज का फॉर्मूला चेंज हो रहा है और कहीं पे भी कुछ भी चेंज नहीं है, फाइनल आंसर भी सेम ही आता है सब कुछ, बस प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज का फॉर्मूला चेंज हो जाता है, उसी फॉर्मूला को एक्सपेंड किया जाता है, बस डिराइव करा जाता है उसी फॉर्मूला से ही है। अब देखो फॉर्मूला क्या है, अपर लेवल पर प्राइस क्या हो सकती है, अपने एग्जांपल में हमने एक्सपेक्ट करी थी ना तेरह सौ हो सकती है या फिर आठ सौ हो सकती है, तो अपर लेवल पे क्या हो सकती है तेरह सौ मल्टीप्लाई बाय पी, पी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है probability of price increase, plus lower level पे क्या हो सकती है आठ सौ, eight hundred multiply by one minus P, यानी जो मार्केट प्राइस एक्सपेक्टेड है ना उसका हमने मल्टीप्लाई बाय पी प्लस उस हाँ दूसरी market price multiply by one minus P किया और उसको पीवी कर लिया, यानी expected market price at maturity, expected value of option at maturity नहीं, expected market price at maturity को पीवी कर ले। मैच्योरिटी पे जो मार्केट प्राइस होगी अगर उसको पीवी कर ले तो थियरिटिकली तो यही होगा ना कि वो स्पॉट प्राइस के बराबर आ जाए। थियरिटिकली मार्केट में कुछ भी हो वो अलग चीज़ है, थियरिटिकली तो सिंपल सी बात है कि जो फ्यूचर में जो प्राइस होगी रिलायंस के शेयर की, अगर उसको हम पीवी कर लें तो आज की प्राइस आ जानी चाहिए। तो वही चीज़ है, expected market price at maturity को हम पीवी करें, पीवी कैसे, वही सिंपल इंटरेस्ट या कंटिन्यूस कंपाउंडिंग। सिंपल इंटरेस्ट से करना है तो one plus R T equals to किसके बराबर आ जाएगा, स्पॉट प्राइस ऑफ शेयर। और अगर कंटिन्यूस कंपाउंडिंग वाला करें तो expected share price at upper level multiply by P plus expected share price at lower level multiply by one minus P divide by E की पावर आर टी, ई की पावर आर टी। कंटिन्यूस कंपाउंडिंग है तो पीवी कैसे होता है, ई की पावर आर टी से, और इसके सामने फिर क्या आ जाएगी स्पॉट प्राइस, ये किसके बराबर आ जाना चाहिए, स्पॉट प्राइस ऑफ शेयर, उस रिलायंस के शेयर की आज के दिन क्या प्राइस है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, expected market price of share at maturity, expected market price of share, value of option नहीं किया, price, probability of price increase में क्या किया, expected market price of share at maturity. इसमें डेटा रखेंगे, पी आपका निकल के आ जाएगा, पी आ गया तो one minus P price decrease की प्रोबेबिलिटी आ जाएगी, Value of option at spot निकालना है, प्रोबेबिलिटीज पता चल गई, सेम वही expected value of option at maturity निकाल लो और उसका पीवी कर दो। उसके बाद सबको सेम है, सिर्फ एक डिफरेंस आया रिस्क न्यूट्रल मेथड में, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज निकालने का बस, ठीक है। तो ये भी आपका कंप्लीट हो गया। अब लास्ट ब्लैक स्कोल्स मॉडल, जिसमें सबसे ज़्यादा डाउट रहते हैं स्टूडेंट्स को, सबसे ज़्यादा दिक्कत रहती है। यहाँ पे मैंने कुछ स्टेप्स लिखे हैं, उन स्टेप्स को फॉलो करना, कभी ये क्वेश्चन गलत होगा ही नहीं। बाकी इस पर कभी क्वेश्चन आएगा तो बहुत लेंदी क्वेश्चन बनता है, टाइम लगता है इसके क्वेश्चन को सॉल्व करने के। तो अभी तो बहुत पहले क्वेश्चन आए थे इस पर, कोई आठ दस साल पहले, अभी तक आईसीएआई ने इस पर क्वेश्चन पूछा नहीं है और चांसेस भी कम ही होते हैं इस पर क्वेश्चन पूछने के। कभी आईसीएआई को लगे क्या पेपर लेंदी बना दें, ऐसा बना दें कि बच्चे बस ऐसे करें पता नहीं क्या पेपर बना दिया, तब पूछा जाएगा इस पर क्वेश्चन, अदरवाइज नहीं पूछा जाएगा। फिर भी देखो क्या है Black Scholes model. Black Scholes model में सबसे पहले हम कॉल ऑप्शन की वैल्यू निकालना सीखते हैं। बाइनोमियल मॉडल और रिस्क न्यूट्रल मेथड, चाहे कॉल ऑप्शन की निकालो चाहे पुट ऑप्शन, सेम उसी तरीके से आ जाएगी, एक ही मेथड है। लेकिन ब्लैक स्कोल्स मॉडल में मेथड चेंज हो जाएगा। कॉल ऑप्शन की वैल्यू निकालना सीखते हैं कैसे निकलेगी। अब देखो कॉल ऑप्शन क्या है, मेरे पास राइट टू बाय है, मैं चाहूँ तो शेयर खरीद सकता हूँ। सिंपल सी बात है, मैं खरीदूंगा कब, जब मार्केट में प्राइस मैच्योरिटी पे ज़्यादा होगी और स्ट्राइक प्राइस कम होगी। ये बहुत बार हमने देख लिया, मार्केट प्राइस एट मैच्योरिटी ज़्यादा होगी, स्ट्राइक प्राइस कम होगी। लेकिन ब्लैक स्कोल्स मॉडल से जब भी आप वैल्यू फाइंड आउट करने की कोशिश करोगे तो मार्केट प्राइस एट मैच्योरिटी आपके पास अवेलेबल नहीं है, expected market price at maturity भी अवेलेबल नहीं है। मेरे को जीरो टाइम की वैल्यू निकालनी है ना, value of option at spot, तो ना ही मेरे पास मार्केट प्राइस एट मैच्योरिटी वो तो अवेलेबल हो ही नहीं सकती स्पॉट में, और ना ही expected value market price at maturity वो भी अवेलेबल नहीं है। एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस होती है तो सिंपल सा हो जाता है, एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस में से स्ट्राइक प्राइस माइनस कर देते। लेकिन ब्लैक स्कोल्स मॉडल में अजम्पशन क्या होती है, हमारे पास expected market price at maturity भी अवेलेबल नहीं है। तो ऐसे केस में क्या किया जाए, हम क्या करते हैं, अगर अवेलेबल होती तो सोचो क्या करते हैं, expected market price at maturity minus strike price, और यही हमारी वैल्यू ऑफ ऑप्शन आ जाती, यही आ जाती। लेकिन अब वो अवेलेबल नहीं है। अब हम क्या कर सकते हैं, एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस तो अवेलेबल नहीं है, पर स्पॉट प्राइस अवेलेबल है। स्पॉट प्राइस अवेलेबल है यानी स्पॉट प्राइस क्या होती है, लॉजिक थियरिटिकली, एक्चुअल में मत देखो, प्रैक्टिकल लाइफ थियरिटिकली सोचो, क्योंकि ये सारे फॉर्मूला थियरिटिकल फॉर्मूला है, थियरिटिकल वैल्यू ऑफ ऑप्शन बताते हैं। तो थियरिटिकली स्पॉट प्राइस क्या होती है अंडरलाइंग एसेट की, एक्सपेक्ट जो एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस है उसका पीवी, फ्यूचर की मार्केट प्राइस का पीवी, फ्यूचर में उस शेयर की मार्केट प्राइस कितनी होगी उसका पीवी, जो अभी अभी रिस्क न्यूट्रल मेथड में प्रोबेबिलिटी निकालते टाइम भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। फ्यूचर में उस शेयर की मार्केट प्राइस क्या होगी उसका पीवी क्या है, spot price of underlying asset, यही है। तो उसका पीवी है, मतलब जब हमने हम शेयर की वैल्यू वैल्यू ऑफ ऑप्शन कैसे निकालते हैं, market price at maturity minus strike price करके। तो हमने क्या किया, मार्केट प्राइस एट मैच्योरिटी तो है नहीं, तो उसका पीवी कर लिया, उसकी जगह हमने क्या ले लिया, spot price of underlying asset, ये तो अवेलेबल होगी। तो जब हमने इधर पीवी किया है तो स्ट्राइक रेट का भी, स्ट्राइक प्राइस का भी पीवी कर लो, तो हम क्या कर लेंगे, expected market price at maturity का पीवी माइनस स्ट्राइक प्राइस का भी पीवी, ये तो सिंपल है ना, ये तो हम कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस अवेलेबल नहीं है। एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस को पीवी को हम क्या बोल रहे हैं, spot price of underlying asset, ये तो अवेलेबल हो जाएगी डायरेक्टली। माइनस स्ट्राइक प्राइस का हम पीवी कर लेंगे, स्ट्राइक प्राइस का पीवी कैसे करेंगे, डिवाइड बाई ई की पावर आरटी। सर यहाँ पे भी दूसरा यूज में हो सकता है क्या, वन प्लस आरटी। एक चीज़ याद रखना, ब्लैक स्कोल्स मॉडल में एक अजम्पशन है कि यहाँ पे कंटिन्यूस कंपाउंडिंग ही होती है। ब्लैक स्कोल्स मॉडल की पहली अजम्पशन है कंटिन्यूस कंपाउंडिंग होती है, माइंड में फिट कर लो। यहाँ पे सिर्फ कंटिन्यूस कंपाउंडिंग होगी, कभी भी सिंपल इंटरेस्ट या कंटिन्यूस नॉर्मल कंपाउंडिंग नहीं होगी, सिर्फ कंटिन्यूस कंपाउंडिंग होगी। यानी ब्लैक स्कोल्स मॉडल के फॉर्मूला में हमेशा ई की पावर आरटी वाला फॉर्मूला यूज में होगा, ठीक है। तो स्ट्राइक प्राइस को भी हमने पीवी कर लिया, क्योंकि यार इधर मैं फॉर्मूला एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ थोड़ा सा, ताकि आपको इस रिवीजन लेक्चर में भी समराइज ये फॉर्मूला समझ में आए। अब फॉर्मूला में ये दो कंपोनेंट समझ में आ गए। अब फॉर्मूला में आप कंपोनेंट देखोगे, दो कंपोनेंट हो रहे हैं, एन डी वन और N D two. Spot price को मैंने एन डी वन से मल्टीप्लाई किया और स्ट्राइक प्राइस के पीवी को मैंने एन डी टू से मल्टीप्लाई किया। तो एन डी वन क्या है, एन डी वन बताता है कि प्राइस बढ़ने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, प्राइस बढ़ने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। सिंपल सी बात है, कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज करते हो, जब मार्केट में प्राइस ज़्यादा हो स्ट्राइक प्राइस कम हो। तो यहाँ पे हम प्रोबेबिलिटी भी किसकी देखेंगे, प्राइस बढ़ने की, तो एन डी वन ये बताता है। और एन डी टू क्या बताता है, ऑप्शन को एक्सरसाइज करने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। एन डी टू बताता है ऑप्शन को एक्सरसाइज करने की, तो एन डी टू को मल्टीप्लाई भी किसके साथ किया है, एक्सरसाइज प्राइस से। और एन डी वन को मल्टीप्लाई भी किसके साथ किया गया है, spot price of underlying asset से, ठीक है। ये फॉर्मूला है। तो फॉर्मूला अब आप याद रखो, थोड़ा सा मैंने लॉजिक एक्सप्लेन करने की भी, करने की भी कोशिश करी है ताकि आपको समझ में आए। फॉर्मूला क्या है, spot price of underlying asset multiply by N D one minus P V of strike price multiply by N D two, बस ये फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूला में स्पॉट प्राइस इजीली अवेलेबल हो जाएगी, स्ट्राइक प्राइस अवेलेबल हो जाएगी, ई की पावर आर टी की वैल्यू अवेलेबल हो जाएगी। दो चीज़ों में दिक्कत आएगी, एन डी वन और एन डी टू, बस यही हमें कैलकुलेट करना है। तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, वो फॉर्मूला है वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन निकालने का ब्लैक स्कोल्स मॉडल से, लेकिन उसके लिए स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। हमें क्या चाहिए, एन डी वन और N D two. N D one ये और एन डी टू निकालने के लिए सबसे पहले हमें डी वन और डी टू निकालने पड़ेंगे। तो कैलकुलेट करेंगे हम सबसे पहले value of D one. D one की वैल्यू के लिए एक फॉर्मूला है, इस फॉर्मूला को कुछ एक्सप्लेन नहीं करने वाला अभी मैं, सिर्फ फॉर्मूला याद कर लो क्योंकि एक्सप्लेन करना रिविजन लेक्चर में बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो क्या फॉर्मूला है, natural log of spot price divided by exercise price, natural log of spot price divided by exercise price plus R F plus variance divided by two multiply by T divide by standard deviation under root T. क्या, natural log of spot price plus exercise price plus R F plus variance divided by two multiply by time divided by standard deviation under root T. ये आपको फॉर्मूला याद में रख लेना है डी वन का। L N spot divide by exercise का क्या मतलब है, natural log of spot price divided by exercise price. R F का मतलब क्या है, risk free interest rate per annum. Standard deviation का साइन होता है ये, T equal to number of years. ये फॉर्मूला में रख दो, डी वन आपका कैलकुलेट होके आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। इस फॉर्मूला में रिस्क फ्री रेट और स्टैंडर्ड डेविएशन हो सकता है क्वेश्चन में आपको परसेंटेज में दे रखा हो, पर कभी भी फॉर्मूला में आपको परसेंटेज में डेटा नहीं डालना है, डेसिमल में डेटा यूज में लेना है। रिस्क फ्री रेट और स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस जिसका भी डेटा है सारा का सारा डेसिमल्स में यूज में लेना, परसेंटेज में डेटा यूज में मत लेना, अदरवाइज पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। आप सही भी करके आओगे सब कुछ, जीरो मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। किसमें डेटा यूज में लेना है, डेसिमल्स में डेटा यूज में लेना है।
दूसरा डी वन पता चल गया, डी टू पता करना है। डी टू पता करना है, एक तो वही तरीका है, बहुत बड़ा फॉर्मूला वही natural log of spot price divided by exercise price plus R F. यहाँ पे अब आर एफ के बाद प्लस आ रहा था डी वन में, यहाँ पे माइनस कर देंगे, minus variance divided by two multiply by T divided by standard deviation under root T. एक तो ये है, लेकिन ये फॉर्मूला कोई भी यूज में नहीं लेता। शॉर्टकट तरीका है डी टू निकालने का, आईसीआई भी शॉर्टकट यूज में लेता है। शॉर्टकट तरीका क्या है, D one minus standard deviation under root T. ये क्या है, जो डी वन में डिनोमिनेटर में जो चीज़ थी ना standard deviation under root T, उसको डी वन में से माइनस कर दिया तो डी टू आ जाएगा। बस यही फॉर्मूला यूज में लेना है। मैंने बॉक्स बना के टिक लगाया है, इसका मतलब क्या है, आपको ये यूज में लेना है एग्जाम में, बड़ा वाला फॉर्मूला यूज में नहीं लेना डी टू के लिए। डी वन डी टू आ गया, लेकिन हमें क्या चाहिए, एन डी वन और एन डी टू। तो एन डी वन और एन डी टू अब कैलकुलेट करते हैं। डी वन डी टू पता कर लिया तो N D one N D two भी आ जाएगा। N D one N D two क्या होता है, एन का मतलब है normal distribution table, D N D one का मतलब है cumulative area of D one in normal distribution table. ये इकोनॉमिक्स में अपने स्टेटिस्टिक्स में बहुत बार देखा होगा, क्यूमुलेटिव एरिया क्या होता है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल क्या होती है, इनको अभी अपन एक्सप्लेन कुछ भी नहीं करेंगे। N D, N D one cumulative area of D one in normal distribution table, N D two cumulative area of D two in normal distribution table. ठीक है, ये चीज़ हो गई, ये आप फाइंड आउट कर लोगे। इसके लिए आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल का कुछ डेटा दिया रहेगा, उससे आपको फाइंड आउट करना है। अब देखो, अगर आपका क्वेश्चन में डी वन डी टू आया, पॉजिटिव आया, डी वन और डी टू दोनों पॉजिटिव आए, तो आप उनकी वैल्यूज कहाँ ढूंढोगे, पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल के अंदर। पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल भी दो तरीके की, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो उनकी वैल्यूज कहाँ ढूंढोगे, पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में, और सभी क्वेश्चंस में आपको पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल ही मिलेगी। लेकिन अगर D one D two negative आया तो उनकी वैल्यूज कहाँ ढूंढोगे, नेगेटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में। तो क्वेश्चन में अगर नेगेटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दे रखी है तो डी वन डी टू अगर नेगेटिव है तो उसके अंदर आप वैल्यू ढूंढ लो। लेकिन डी वन डी टू आपके नेगेटिव आ गए और क्वेश्चन में आपको पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दे रखी है, तो अब क्या किया जाए, तो अब नॉर्मली डी वन डी टू को पॉजिटिव मानते हुए पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में से उनकी वैल्यूज फाइंड आउट कर लो, और जो वैल्यूज आई उनमें से उनको वन में से माइनस कर दो, जो वैल्यूज आए उनको वन में से माइनस कर दो तो N D one N D two आ जाएगा। दोबारा सुनो, N D one N D two क्या होता है, एन डी वन का मतलब है क्यूमुलेटिव एरिया डी वन का नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में ढूंढ लो। एन डी टू का मतलब है क्यूमुलेटिव एरिया डी टू जो भी आया आपका, डी टू डी वन के आएंगे डेसिमल में कुछ फिगर्स आएंगे, जैसे point five six seven, point six seven eight nine ऐसे कुछ आएंगे। तो cumulative area of D two in normal distribution table, इनको हमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में क्यूमुलेटिव एरिया ढूंढना है। अब D one D two positive आए, आपको ज़्यादातर क्वेश्चन में पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल मिलती है, डायरेक्टली ढूंढ लो, वही वैल्यू हो जाएगी N D one N D two की। ठीक है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल में उनका जो भी क्यूमुलेटिव एरिया दिया हुआ है। लेकिन क्वेश्चन में आपको D one D two negative आ गया, नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दे रखी है, तो directly D one D two की नेगेटिव डिस्ट्रीब्यूशन में वैल्यू देखी, क्यूमुलेटिव एरिया यूज में ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन D one D two negative आया और क्वेश्चन में आपको पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दे दी, तो अब आपके साथ दिक्कत हो गई, आपकी वैल्यूज तो नेगेटिव है, डिस्ट्रीब्यूशन टेबल भी नेगेटिव चाहिए, लेकिन आप क्या करना पड़ेगा, अब अपने को जुगाड़ लगाना पड़ेगा। जुगाड़ क्या है, डी वन डी टू को पॉजिटिव मानते हुए पॉजिटिव नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल से उनका क्यूमुलेटिव एरिया पता कर लो, जो भी आया उसको वन में से माइनस कर दो, ये हो जाएगी N D one N D two, जब अगर N D one D one D two negative हो। ठीक है, यही मैंने नोट में लिखा है। अब देखो क्यूमुलेटिव एरिया ये सब क्या होता है, एक बार फटाफट से एक्सप्लेन कर देता हूँ। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, एक लाइन है और उसके बाद कर्व बनाया जाता है। लाइन में डी वन डी टू जो आपकी वैल्यूज होती है, यानी ये वैल्यू होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, ये चीज़ होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। जो कर्व होता है ना, कर्व पे होती है प्रोबेबिलिटीज और लाइन पे होते हैं नंबर्स। ये चीज़ होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है वो आपको कर्व पे ढूंढनी है, वो आपको कर्व पे ढूंढनी होती है। तो डी वन की वैल्यू आप रखोगे नीचे लाइन में, अब आपको कर्व पे उसकी प्रोबेबिलिटी ढूंढनी है। अब क्यूमुलेटिव एरिया क्या होता है, जैसे पहला मैंने क्यूमुलेटिव एरिया का एक टेबल बनाई कि क्यूमुलेटिव एरिया क्या होता है, जो रेड में डिनोट किया ना, रेड मैंने लाइन बनाई है, ये क्यूमुलेटिव एरिया है। डी वन देखो, ये डी वन है तो इससे पहले का जितना भी है सारा क्यूमुलेटिव एरिया, और अगर डी वन इस वाली साइड में आए तो इससे पहले का क्यूमुलेटिव एरिया है सब। बीच में जो म्यू है वो होता है एवरेज पॉइंट, यानी इससे इधर भी पॉइंट फाइव जीरो की प्रोबेबिलिटी है और इससे इधर भी पॉइंट फाइव जीरो की प्रोबेबिलिटी है। इसके बाद है एरिया ऑफ लेफ्ट और राइट वन टेल। कई बार आपको क्वेश्चन में क्यूमुलेटिव एरिया दे दे तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन हो जाएगा, डायरेक्टली आप फाइंड आउट कर लोगे। लेकिन क्वेश्चन में आपको कई बार क्या बोल देता है, लेफ्ट टेल एरिया दिया हुआ है या फिर राइट टेल एरिया दिया हुआ है, यानी वन टेल एरिया बोलते हैं। यानी जो अब आप देखो डी वन, डी वन में ये तो क्यूमुलेटिव एरिया था, लेकिन इधर का जो एरिया है छोटा था, इधर का जो बच गया ये होता है राइट टेल एरिया। लेकिन अगर डी वन अगर मैं इस साइड में लिखूं तो इधर जो बच गया वो है left tail area. Left tail area right tail area हमेशा बराबर होते हैं। क्यों? मैंने क्या बोला, म्यू, जो म्यू वाली लाइन है इससे इधर का भी इक्वल है और इससे इधर का भी इक्वल है। ये पॉइंट फाइव जीरो है तो ये भी पॉइंट फाइव जीरो, यानी राइट टेल एरिया या लेफ्ट टेल एरिया बराबर होते हैं हमेशा। Right tail area of D one equal to left tail area of D one, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लेकिन हमें तो क्या चाहिए N D one N D two निकालने के लिए क्यूमुलेटिव एरिया। तो क्यूमुलेटिव एरिया कैसे निकाले, लॉजिकली सोचो प्रोबेबिलिटी का टोटल कितना होता है, इस पूरे कर्व का टोटल कितना होगा, वन होगा। हमें इतना सा पोर्शन दिया हुआ है और हमें इतना सारा पोर्शन निकालना है, ये बाकी का पोर्शन ही तो हमें चाहिए क्यूमुलेटिव एरिया। तो वन में से ये जो पोर्शन दिया हुआ है ये माइनस कर दो, तो वन में से वन टेल एरिया माइनस कर दो, क्यूमुलेटिव एरिया आ जाएगा, वही N D one N D two हो जाएगा। कई बार क्वेश्चन में area of left and right tail दिया होता है, यानी लेफ्ट और राइट दोनों का एरिया, इसे बोला जाता है two tail area, both area of both left and right. तो दोनों टेल का एरिया दे रखा है, डी वन डी वन दोनों साइड में कहीं मैं कहीं पे भी रखूं, एक साइड होती है प्राइस गिरने की, एक साइड होती है प्राइस बढ़ने की, ठीक है, प्राइस इंक्रीज और प्राइस डिक्रीज की प्रोबेबिलिटी दोनों point five zero point five zero लेके चला जाता है। तो डी वन दोनों साइड में रखूँ और दोनों साइड का जो छोटा छोटा वाला एरिया ना वो ले लूँ, तो ये है टू टेल एरिया। तो टू टेल एरिया को अगर मेरे को वन टेल एरिया में कन्वर्ट करना हो तो क्या करूँ, दोनों टेल बराबर होती है, मैंने बोला दोनों टेल बराबर होती है तो वन टेल में कन्वर्ट करना है तो टू टेल को डिवाइड बाई टू कर दूँ तो क्या आ जाएगा one tail area. One tail area से क्यूमुलेटिव एरिया कैसे निकालते हैं, one minus one tail area, तो मैंने वही किया है, one minus two tail area divided by two, ऐसे आएगा क्यूमुलेटिव एरिया, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी, आईसीआई के क्वेश्चन में किया हुआ है, बहुत सारे स्टूडेंट को इसमें डाउट रहता है, मैंने सारी चीज़ें करवाई हैं क्योंकि मैं क्लास में दोनों पॉइंट ऑफ व्यू लेके चलता हूँ, कंसेप्ट भी अपने क्लियर होने चाहिए और आईसीआई के अकॉर्डिंग सॉल्यूशंस भी एग्जैक्टली वैसे ही होने चाहिए, तो दोनों चीज़ आपके पर्पज सोल्व होंगे। अब अपने पास एन डी वन भी आ गया, एन डी टू भी आ गया, फॉर्मूला अपने पास था spot price of underlying asset multiply by N D one minus present value of strike price multiply by N D two. Spot price और स्ट्राइक प्राइस आपके पास होगी, उनका पीवी कर ही लोगे। N D one N D two आपने निकाल ही लिया, फॉर्मूला में डेटा डाल दो, वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन आ जाएगी। ये हो गया ब्लैक स्कोल्स मॉडल कंप्लीट। अब देखो इस पूरे चैप्टर से रिलेटेड कुछ नोट्स मैं आपके ट्रिक्स बता रहा हूँ जो आपके काम में आएंगी। एक तो आपको ई की पावर की वैल्यू कैलकुलेट करनी हो, value of e raise to power, e raise to power आपको दे रखी है, क्वेश्चन में वैल्यू दे रखी है, डायरेक्टली यूज में ले लो। कई बार क्या है, आईसीएआई क्वेश्चन में वैल्यू देना भूल जाता है, क्वेश्चन में बोल दिया कंटिन्यूस कंपाउंडिंग यूज में लो और ई की पावर देना भूल गया। अब आप क्या करो, अब आप बोलोगे सर टेबल नहीं है तो हम कैसे निकालें, आईसीएआई का क्वेश्चन गलत है। ठीक है, क्वेश्चन गलत है लेकिन हमें तो सही करके आना पड़ेगा, आईसीएआई तो अपने जिद पे अड़ा रहेगा, अगर सही करोगे तो मार्क्स दूंगा नहीं तो नहीं दूंगा। तो हम कैलकुलेटर पे शॉर्टकट तरीके से ई की पावर को सॉल्व कर लेंगे, मैक्सिमम दस सेकंड लगेंगे, आपको कोई दिमाग ही नहीं लगाना। आईसीएआई कुछ भी करें हमारी जिम्मेदारी नहीं है, हम तो फिर भी आंसर सही दे के आएंगे। ई की पावर को अगर कैलकुलेटर में निकालना है, सिंपल सा तरीका है, पावर में जो है उसको लिखो। सबसे पहले पावर में जो है उसको लिख लो point one zero, for example E की पावर जीरो पॉइंट वन जीरो है तो जीरो पॉइंट वन जीरो लिखो, divide by four thousand ninety six करो, divide by four zero nine six इस वर्ड को रट लो, फोर जीरो नाइन सिक्स इस नंबर को, divide by four thousand ninety six, divide by four thousand nine six, four zero nine six, four zero nine six, इसे रट लो। Divide by four thousand ninety six करने के बाद प्लस वन करो, प्लस वन करने के बाद multiply equals to twelve times करो, multiply equals to, multiply equals to, multiply equals to, ऐसे बारह बार करो, आपका आंसर आ जाएगा। जो आंसर आएगा वही होगी ई की पावर की वैल्यू। ई की पावर जीरो पॉइंट वन जीरो को इसको सॉल्व करके देख लो, आपका आंसर आ रहा होगा one point one zero five two, और टेबल में जाके देखोगे तो भी यही मिलेगा आपको। और जनरली सभी स्टूडेंट्स को ई की पावर पॉइंट वन जीरो की वैल्यू पता होती है one point one zero five two, यही आपका आंसर आ रहा होगा। बिल्कुल ईजी तरीका है और एक्यूरेट आंसर आएगा, कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। लेकिन किसी भी क्वेश्चन में अगर आईसीएआई ने डायरेक्टली वैल्यू दे रखी है ई की पावर की तो वही यूज में लेना, क्योंकि कई बार आईसीएआई क्या करता है ना, ई की पावर पॉइंट वन जीरो की हमें वैल्यू पता है वन पॉइंट वन zero five two है, लेकिन क्वेश्चन में आईसीएआई ने दे दिया ई की पावर पॉइंट वन जीरो की वैल्यू आपको यूज में लेनी है one point one zero four seven, तो आपको वही यूज में लेनी पड़ेगी। ठीक है, उस टाइम अपना एक्स्ट्रा दिमाग मत चलाना। ये आपको कब करना है, जब आपको वैल्यू ना दे रखी हो, आप इस तरीके से पता कर सकते हो, मिसिंग हो वैल्यू। इसके बाद नेचुरल लॉग की वैल्यू पता करना है। नेचुरल लॉग के लिए नेचुरल लॉग टेबल दी जाती है, उसमें वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ती है और बहुत मेहनत का काम होता है, स्टूडेंट्स को इसमें भी ज़्यादातर दिक्कत आती है। इसका बिल्कुल शॉर्टकट तरीका है, वही टेन सेकंड्स में आंसर आएगा। ये कैलकुलेशन करना भी बहुत गंदा काम लगता है नेचुरल लॉग पता करना, क्योंकि बहुत सारी आफत होती है इसके अंदर, तो इसको पता करना भी बिल्कुल ईजी होता है। देखो लॉग क्या बताता है पहले ये समझो। लॉग बताता है एक चीज़ है, इसका बेस नेचुरल लॉग में क्या होता है, बेस होता है ई, बेस होता है ई। किसी चीज़ का बेस ई था, उसकी कुछ पावर थी और कुछ पावर में सॉरी कुछ पावर में उसका आंसर आया one point one zero five two. मतलब लॉग बताता है कि एक चीज़ है जिसका बेस था ई, बेस और पावर तो समझते हो ना, बेस मान लो ten is to power two, इसमें बेस है टेन, पावर है टू। तो नेचुरल लॉग बताता है किसी चीज़ की बेस है ई, उसकी पावर कुछ थी जो मुझे नहीं पता, उससे फाइनल आंसर, उस पावर को जब सोल्व किया तो फाइनल आंसर आया one point one zero five two. तो आप पावर बताओ, तो लोग आपको किसी चीज़ की पावर कैलकुलेट करवाता है। और ई रेस टू पावर, अभी हमने जो ऊपर मेथड लिखा वो हमें क्या करवाता करवा रहा था, ई की पावर को सॉल्व करवा रहा था, ई की पावर को सॉल्व करवा के फाइनल आंसर दे रहा था। और नेचुरल लॉग क्या बताता है, ई की क्या पावर थी वो बताता है, ई की क्या पावर थी जिससे ये फाइनल आंसर आया वो बताता है। यानी नेचुरल लॉग क्या है, ई की पावर जो हम निकालते हैं उसका रिवर्स है, उसका उल्टा है। सिंपल सी बात आपको समझ में आया हो तो, नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, उसका उल्टा है। तो यानी ई की पावर में जो हमने कैलकुलेटर पे कैलकुलेशंस करी उसकी रिवर्स कैलकुलेशन कर दो सारी की सारी। सबसे पहले क्या करेंगे, जो फाइनल वैल्यू है क्या one point one zero five two, वही हम आंसर लेते हैं जिससे आपका क्रॉस वेरीफाई भी हो जाए। आपको दिया हुआ है नेचुरल लॉग 1.1052, इसकी क्या वैल्यू होगी, तो आप कैलकुलेटर पे रखो 1.1052। हमने फाइनल स्टेप क्या किया था, ई की पावर में मल्टीप्लाई इक्वल्स टू 12 टाइम्स। आप पहले करो under root 12 times, multiply equals to का रिवर्स उल्टा क्या होता है, अंडर रूट, अंडर रूट करो 12 times, under root under root under root 12 बार। इसके बाद हमने वहां पे क्या किया था, प्लस वन, यहाँ हम करेंगे माइनस वन। वहां पे हमने किया था डिवाइड बाई 4096, तो डिवाइड किया था, डिवाइड का दूसरा क्या होता है, रिवर्स मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई करेंगे 4096, आपका आंसर आ जाएगा 0.10। सॉल्व कर लो। और ई की पावर क्या थी, 0.10 थी, तभी तो आया था 1.1052। तो बहुत ईजी टेक्निक्स हैं, ये याद कर लेना, बहुत एग्जाम में हेल्प करेंगी, टाइम बचाएंगी आपका। अदरवाइज आप ढूंढते रह जाओगे। लॉग की वैल्यू के लिए तो बहुत स्पेशल, बहुत जगह ये काम में आता है, ये आपके बहुत जगह हेल्प करने वाला, कॉस्टिंग में भी शायद काम में आता है। नेचुरल लॉग आता है या एक दूसरा नॉर्मल लॉग भी होता है, तो जो भी काम में आता है, ये नेचुरल लॉग का तरीका है, ठीक है। नेचुरल लॉग को कैसे सॉल्व किया जाए कैलकुलेटर पे वो बताया है। सारे लॉग इससे सॉल्व नहीं होते, एक नॉर्मल जो लॉग होता है उसका बेस होता है 10, नेचुरल लॉग में बेस होता है ई, ठीक है। ये बात माइंड में फिट रख लेना, मैंने नेचुरल लॉग की कैलकुलेटर पर टेक्निक बताई है, कभी आप नॉर्मल लॉग जहाँ यूज में होता हो वहाँ पे देखो। तो नेचुरल लॉग ही हमारे काम में आने वाला है इधर फॉर्मूला में, तो मैंने नेचुरल लॉग की टेक्निक्स बता दी। चलिए आगे चलते हैं। ब्लैक स्कोल्स मॉडल में आपको क्वेश्चन में दिया हो सकता है अंडरलाइंग असेट से आपको इनकम मिल रही है, तो सर इसको अलग से क्यों लिखवाया, वहीं लिखवा देते। ब्लैक स्कोल्स मॉडल की एक अजम्पशन होती है कि कभी भी अंडरलाइंग असेट से इनकम नहीं मिलेगी, पर आईसीएआई हमारा इतना अच्छा इंसान है कि क्या बात करें। आईसीएआई के क्वेश्चन में आपको ब्लैक स्कोल्स मॉडल के क्वेश्चन में भी बता के रखेगा कि अंडरलाइंग असेट से 100 रुपये की डिविडेंड की इनकम है। आईसीएआई कुछ भी कर सकता है, आपको भी पता है आईसीएआई के क्वेश्चन में कुछ भी हो सकता है, तो हमें भी फिर कुछ भी पढ़ना पड़ेगा। तो ब्लैक स्कोल्स मॉडल में पहली बात तो अंडरलाइंग असेट से इनकम होती नहीं है, ये अजम्पशन होती है, लेकिन आईसीएआई के क्वेश्चन में ब्लैक स्कोल्स मॉडल के क्वेश्चन में भी आपको डिविडेंड की इनकम दे के रख, हाँ, दे के रख सकता है। तो उस केस में कैसे सॉल्व करेंगे, सिंपल सा है, जहाँ जहाँ आपकी spot price of underlying asset use में आ रही है, जहाँ जहाँ जो भी हमने फॉर्मूला यूज में लिए, सब जगह डिविडेंड की प्रेजेंट वैल्यू को माइनस कर दो, ठीक है। डिविडेंड क्या फ्यूचर में, मैंने क्या बोला, हमेशा आईसीएआई क्या अजम्पशन लेता है, डिविडेंड मैच्योरिटी पे मिलता है, ये अजम्पशन लेता है। और स्पॉट प्राइस में से क्या माइनस होगा, जीरो टाइम का, तो डिविडेंड को पहले पीवी किया जाता है। तो स्पॉट प्राइस हमारा फॉर्मूला क्या था, spot price of underlying asset, इसमें से माइनस करेंगे डिविडेंड का PV, dividend divide by E की पावर आरटी। मैंने बोला यहाँ पे ई की पावर आरटी चलता है सब कुछ, multiply by N D one minus strike price का PV multiply by N D two, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं होगी इसके अंदर। इसके बाद एक और जगह स्पॉट प्राइस काम में आती है, कहाँ आती है, डी वन की कैलकुलेशन में। याद करो डी वन की कैलकुलेशन में क्या होता था, natural log of spot price divided by exercise price. तो यहाँ पे भी हमें फॉर्मूला चेंज करना पड़ेगा उस केस में, natural log of spot price minus dividend के PV divide by exercise price, spot price minus dividend का पीवी, डिविडेंड का पीवी क्या होता है, डिविडेंड डिवाइड बाई ई की पावर आरटी, जिसे मैंने डिविडेंड ई की पावर माइनस आरटी लिख दिया, इसके पीछे लॉजिक भी बता दिया था, ठीक है। तो अगर डिविडेंड की इनकम दे रखी हो, जहाँ जहाँ स्पॉट प्राइस आ रही है वहाँ वहाँ डिविडेंड का पीवी लेस कर दो बस, ब्लैक स्कोल्स के मॉडल के क्वेश्चन में कर अगर आपको इनकम मिलती है तो कभी। ये हो गया ब्लैक स्कोल्स मॉडल से वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन निकालना। अब ब्लैक स्कोल्स मॉडल से वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन निकालना। देखो ब्लैक स्कोल्स मॉडल से वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन कैसे आती है, पुट ऑप्शन कब एक्सरसाइज किया जाता है? जब स्ट्राइक प्राइस ज़्यादा हो, मार्केट प्राइस कम हो, तो वही strike price minus market price. लेकिन मार्केट प्राइस हमारे पास अवेलेबल नहीं है, एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस, तो हम क्या करते हैं, उसका पीवी कर रहे हैं जिसको हम स्पॉट प्राइस बोल रहे हैं, तो हमने डायरेक्टली स्पॉट प्राइस लिख लिया, तो स्ट्राइक प्राइस का भी पीवी कर दिया। सेम वही फॉर्मूला है जो कॉल ऑप्शन का था, बस पहले स्ट्राइक प्राइस रख दिया। क्यों? क्योंकि ये एक्सरसाइज कब होता है? जब स्ट्राइक प्राइस ज़्यादा हो, तो पहले स्ट्राइक प्राइस वाला पोर्शन रखा, फिर स्पॉट प्राइस वाला। N D two N D one से मल्टीप्लाई करना है, स्ट्राइक प्राइस को किससे मल्टीप्लाई करते हैं? एन डी टू से, और स्पॉट प्राइस को किससे मल्टीप्लाई करते हैं? एन डी वन से। लेकिन बस पुट ऑप्शन की जब वैल्यू निकालनी है तो एक चीज़ चेंज होगी, N D two N D one जो थे उनकी जगह क्या आ जाएगा, one minus N D two one minus N D one. Strike price को स्ट्राइक प्राइस के पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? वन माइनस एन डी टू से। स्पॉट प्राइस को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? वन माइनस एन डी वन से। ठीक है, हाँ, समझ में आया इसके पीछे रीजन क्या है? एन डी वन आपको क्या बताता था कि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस इंक्रीज, लेकिन पुट ऑप्शन कब एक्सरसाइज होता है? जब मार्केट में प्राइस कम हो, तो यहाँ हमें क्या चाहिए? प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस डिक्रीज, इसलिए यहाँ पे N D two N D one दोनों में से वन को माइनस कर दिया जाता है। ठीक है, ये इसके पीछे लॉजिक है। अब इसको अगर आप एक्सट्रैक्ट करोगे, इस फॉर्मूला को आगे सॉल्व करोगे तो एक फाइनल फॉर्मूला बन के आएगा। वो कैसे बना वो आप यहाँ पे स्टेप्स में देख सकते हो, वो एक्सप्लेन नहीं कर रहा। आपके पास फाइनल क्या बन के आएगा, स्ट्राइक प्राइस का PV minus spot price of underlying asset plus value of call option Black Scholes model से जो आई थी। स्ट्राइक प्राइस का PV minus strike spot price of underlying asset plus value of call option. तो आपका फॉर्मूला क्या बन गया, स्ट्राइक प्राइस का PV minus spot price of underlying asset plus value of call option. Put option की वैल्यू अगर आपको ब्लैक स्कोल्स मॉडल से निकालनी है, क्या फॉर्मूला यूज में लोगे, स्ट्राइक प्राइस का PV minus spot price of underlying asset plus value of call option, जो ब्लैक स्कोल्स मॉडल से आएगी वो रख दो, आपकी वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन आ जाएगी ब्लैक स्कोल्स मॉडल से। ये फॉर्मूला बना कैसे, इसको आगे एक्सट्रैक्ट करो, जो मैंने डिटेल लेक्चर में समझा रखा है, अभी आप बस ये याद रख लो। इसके बाद एक थियरी होती है पुट कॉल पैरिटी थियरी। कुछ भी नहीं है, थियरी किससे बनी है, ब्लैक स्कोल्स मॉडल से जो हमने पुट ऑप्शन की वैल्यू निकाली थी ना, उसी फॉर्मूला को रख दो, उसी से एक इक्वेशन बनाई गई है और उस इक्वेशन को बोला गया पुट कॉल पैरिटी थियरी। इसके पीछे लॉजिक क्या है उसको समझने की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो लॉजिक क्योंकि कोई काम का नहीं है, थियरेटिकल एक टॉपिक होता है। तो put call parity parity theory में सबसे पहले हम फॉर्मूला रखते हैं वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन का ब्लैक स्कोल्स मॉडल से, जो कि क्या था, स्ट्राइक प्राइस का PV minus spot price of underlying asset plus value of call option. अब इसमें क्या करो, value of put option left hand side में आ रहा है, बाकी चीजें राइट हैंड साइड में। तो वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन के साथ इधर क्या था, राइट हैंड साइड में minus spot price of underlying asset था, इसे इस साइड में लाएंगे तो क्या हो जाएगा, plus spot price of underlying asset. बस यही है वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन और spot price of underlying asset का टोटल और स्ट्राइक प्राइस का पीवी और वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन का टोटल बराबर होता है। ये बोलती है पुट कॉल पैरिटी थ्योरम। इसके पीछे लॉजिक क्या है, क्या रीजन होता है, वो सब अभी एक्सप्लेन नहीं कर रहा, वो मेन लेक्चर्स की बात होती है, अभी आपको समझने की रिक्वायरमेंट भी नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद ऑप्शन ग्रीक्स, कुछ ऑप्शन ग्रीक्स होते हैं। ऑप्शन ग्रीक्स क्या है, पांच तरीके के ऑप्शन ग्रीक्स हैं। ये आपको कुछ डिसीजन लेने में हेल्प करते हैं, कुछ डिसीजन ये आपको देते हैं। फटाफट से देख लेते हैं एक बार, इन पे क्वेश्चन बनता नहीं है, डेल्टा पे फिर भी एक दो बार क्वेश्चन आया हुआ है, छोटा सा एक पॉइंट दे देते हैं, बाकी किसी पे आज तक क्वेश्चन आया नहीं और कभी बनेगा तो आप इजीली बता पाओगे क्या होता है। देखो delta gamma rho theta vega, ये ऑप्शन ग्रीक्स होते हैं। डेल्टा को ट्रायंगल के साइन से शो करते हैं, डेल्टा को हेज रेशियो भी बोला जाता है, डेल्टा को हेज रेशियो बोला जाता है। किसी क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए हेज रेशियो क्या है तो आपको इस तरीके से कैलकुलेट करना पड़ेगा। पहले समझो डेल्टा क्या है। डेल्टा बताता है कि जो अंडरलाइंग असेट है, देखो जो भी डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है उनकी वैल्यू किस पे डिपेंड करती है? अंडरलाइंग एसेट पे, उनकी खुद से कोई वैल्यू नहीं होती। सबसे पहले अपन इस चैप्टर में यही समझा था। तो डेल्टा आपको बताता है कि जो अंडरलाइंग एसेट है उसकी प्राइस में अगर एक रुपये का चेंज होता है, एक रुपये से प्राइस बढ़ती है या नीचे गिरती है, तो उसके ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज आएगा। ऑप्शन ग्रीक्स क्या है? ये ग्रीक्स ऑफ ऑप्शन है, ऑप्शन के ग्रीक्स हैं। तो ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज आएगा? अगर अंडरलाइंग एसेट की प्राइस एक रुपये से बढ़ती है या गिरती है तो ऑप्शन की वैल्यू में क्या चेंज आएगा, तो ये बताता है डेल्टा। अब हेज रेशियो या डेल्टा ये कैलकुलेट करने का क्या तरीका है, एक फॉर्मूला है आपके पास। Value of option at maturity at upper price, maturity पे ऑप्शन की वैल्यू अपर प्राइस पे क्या होगी। आज के दिन देखो आपको लग रहा है जो शेयर की प्राइस है आज के दिन हज़ार रुपये, मैच्योरिटी तीन महीने बाद है, उस दिन या तो प्राइस तेरह सौ हो सकती है या आठ सौ रुपये हो सकती है। तो तेरह सौ के केस में बताओ वैल्यू ऑफ ऑप्शन क्या होगी। आपको शायद ऑप्शन दिया गया है कि आप हज़ार में खरीद सकते हो, तो तेरह सौ के केस में आप हज़ार में खरीदोगे तो कितनी हुई प्राइस, तीन सौ। और आठ सौ अगर हो जाती है तो हज़ार में खरीदोगे क्या नहीं खरीदोगे, एक्सरसाइज ही नहीं करोगे, तो उस केस में वैल्यू ऑफ ऑप्शन क्या होगी, जीरो। तो तीन सौ minus zero, value of option at maturity at upper price minus value of option at maturity at lower price divided by upper price minus lower price, यानी तीन सौ minus zero divided by तेरह सौ माइनस आठ सौ। ये आ जाता है आपका हेज रेशियो। हेज रेशियो आपको क्या बताता है, फॉर एग्जांपल हेज रेशियो मैंने कैलकुलेट करा और ये आए टेन शेयर्स। इसका क्या मतलब है, आपको अगर टेन शेयर्स की हेजिंग करनी है, टेन शेयर्स आपके पास हैं, हेजिंग करनी है उनकी, तो आपको एक कॉल ऑप्शन लेना पड़ेगा, एक ऑप्शन बाय करना पड़ेगा। जो भी कॉल या पुट, जो भी आपका डिसीजन रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपको एक ऑप्शन लेना रहेगा। समझ में आया? अगर मेरा आंसर हेज रेशियो में आता है हंड्रेड शेयर्स, इसका मतलब क्या है, हंड्रेड शेयर्स की हेजिंग करनी है तो एक ऑप्शन लेना रहेगा। समझ में आया? ये इसका इंटरप्रिटेशन होता है। इसके बाद गामा, गामा को वाई इस तरीके से साइन से डिनोट किया जाता है। इसका क्या मतलब होता है, अगर जो अंडरलाइंग असेट ऑप्शन के अंदर उसकी प्राइस में एक रुपए का चेंज आता है तो उसे ऑप्शन डेल्टा कितना चेंज होगा। ऑप्शन डेल्टा क्या बताता था, एक रुपए चेंज आने से प्राइस में ऑप्शन की वैल्यू में क्या चेंज होगा। गामा बताता है ऑप्शन के डेल्टा में कितना चेंज होगा। तो ये इसका फॉर्मूला लिखना चाहो सिंपल सा बन जाएगा, difference in option delta divide by difference in price of underlying asset. Rho, इसको पी के साइन से डिनोट किया जाता है। ये क्या बताता है कि एक परसेंट इंटरेस्ट रेट, आपने देखा होगा ऑप्शन के जितने भी वैल्यूएशन थे सबके अंदर इंटरेस्ट रेट बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था। तो इंटरेस्ट रेट अगर एक परसेंट चेंज होती है तो उससे ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज आएगा। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, difference in option value divide by difference in interest rate. ये फॉर्मूला में कैसे यूज में लेना है, फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन ऐसा बन सकता है, आज तक बना नहीं, आपको दे दिया टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट पे ऑप्शन की वैल्यू और इलेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट पे ऑप्शन की वैल्यू या फिफ्टीन परसेंट इंटरेस्ट रेट पे ऑप्शन की वैल्यू, तो दोनों ऑप्शन वैल्यू का डिफरेंस डिवाइड बाय दोनों इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस, ये आ जाएगा। इसके बाद थीटा, ये बताता है कि ऑप्शन की जो मैच्योरिटी पीरियड है उसमें अगर वन डे चेंज कर दें, एक दिन का चेंज हो जाए, मैच्योरिटी पीरियड एक दिन आगे खिसका दें या एक दिन पीछे कर दे, तो ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज आएगा। तो difference in option value divide by difference in time. Vega क्या बताता है आपको कि जो स्टैंडर्ड डेविएशन है, ब्लैक स्कोल्स मॉडल को याद करो, ब्लैक स्कोल्स जो मेथड था आपका, इसके अंदर स्टैंडर्ड डेविएशन आपके काम में आ रहा था। तो उस स्टैंडर्ड डेविएशन में अगर एक परसेंट चेंज कर दिया जाए तो ऑप्शन की वैल्यू में कितना चेंज आएगा। तो ये सारे आपके ग्रीक्स हैं जो आपको एक बार देख लेने हैं। थियोरी क्वेश्चन इन पे बन सकता है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन आज तक इन पे बना नहीं है। हेज रेशियो फिर भी एक दो बार पूछ लिया गया है। Delta gamma rho theta vega याद कैसे कर सकते हो, देखो डेल्टा गामा नॉर्मल हो जाएंगे, डेल्टा आपको ऑप्शन वैल्यू में चेंज बताता है, प्राइस में कितना एक रुपये चेंज आने पर, ठीक है। डेल्टा गामा डेल्टा का चेंज बताता है। इसके बाद रो थीटा वीगा, इसको कैसे याद करो, रो में स्टार्टिंग वर्ड क्या है, स्टार्टिंग आपका लेटर है आर, आर यानी interest rate, rate, rate of interest. T, theta में क्या है, टी, टी का मतलब टाइम, ये टाइम से चेंज बताता है। वेगा में वी, वी किसको रिप्रेजेंट करता है, अगर अपन देखें तो वी का मतलब होता है वोलेटिलिटी, तो वोलेटिलिटी का चेंज, मतलब इस तरीके से आप याद कर सकते हो। R rate of interest, T time, V का में वीगा का वी वोलेटिलिटी। इस तरीके से आपको याद रहेगा कौन सा वाला ऑप्शन ग्रीक किस चीज़ को रिफ्लेक्ट करता है। तो इसी के साथ डेरिवेटिव चैप्टर का पूरा रिवीजन अपन ने कर लिया है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अपन ने सारे टॉपिक्स जितने भी बन सकते हैं इस चैप्टर में सब कवर करें। स्टडी मटेरियल में जितने भी टॉपिक्स थे अपने सारे इसमें अपन ने कवर हो गए हैं और आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बाकी चैप्टर्स का भी रिवीजन मैं जल्दी ही बना दूंगा रिवीजन लेक्चर्स। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.